इसमें कि अगर आप 4,000 मेंटिनेंस में दे रहे हैं तो देखिए अगर आपको अच्छा प्राइज मिलता है तो वह आप वहां से निकल के आप आई थिंक बोरिवली या उसके आसपास के इलाके क्योंकि अभी मेट्रो वगरा भी आ गए है और अगे अधही सर वगरा मेट्रो कनेक्टिविटी बढ़ने वाली है या मीरा रोड तक भी आप उसमें देख सकते हैं तो मुझे लगता है कि थोड़ा वहां से निकल के आप अगर इन एरियाद में ट्राइ करेंगी तो आपको आपका जो प्राइस का इस प्रिसीशन है वो भी जल्दी मिल जाएगा और अग मुंबई मेट्रोपलिटिन रीजन और उसके आसपास के इलाके हैं साइज वन बी एच के देख रहे हैं 35 से 50 लाग तक का बजट रखते हैं अंडर कंस्रुक्शन इनको चलेगा और मुंबई से कौन सा इलाका बहतर होगा यह दो तीन जो इनोंने इलाके बताएं पहले तो थोड़ा सा वहीं पे जीरो इन करना चाहते हैं तो असलम साब वन बी एच के चाहिए आई थिंक बजट इनोंने ठीक ही रखा है 35 से 50 लाग डुम्बी वली बदलापूर उल्वे यह देख रहे हैं बहुत क्लियर रही है कि निवेश करना चाहते हैं या खुद रहना चाहें अल्वे मेरे लिस्ट में रहेगा पहला आपका लेकिन अगर आपके बजट में वह इक चाहिए लेकिन 35 तु 50 लाग अच्छा बजट है वन भी एच्छे के लिए लेकिन अगर आप चाहें तो फिर आप अन्वेल में भी ट्राइ कर सकते हैं क्योंकि वह इंटरनेशनल एरप अर्टिविटी जो उसकी महा से अधर पार्टस अब दप मुंबई है या पूने की तरफ आप जाना चाहते हैं वो काफी अच्छी है क्योंकि काफी चीज़े प्लाइन हैं मेट्रो तो है इसाथ में ट्रांस हार्बर लिंक हो जाएगा आपका अभी वाटर टैक्सी वगएर प्रदीब जी के लिए और आई होब कि उसको इनसे मिलेगा काफी एक गैडलाइन रहेगी उनके लिए एक अच्छा सुझाव यहाँ पर बदलापूर नूम्बी योली उल्वे में से पूछना चाह रहे थे तो नवी मुंबई की तरफ जाने का सुझाव है और इसी के साथ असलम जी हम आपका शुक्रिया आदा करना चुआएंगे कि आपने वक्त लिकाला हमारे दर्श्कों के सवालों के जवाब दिये और रियल स्टेट का करेंट सेनारियो हमारे साथ डिस्क्स किया बहुत शुक्रिया शो पर आने के लिए तो चलिए एक छोड़ा सा ब्रेक ले ले लेते हैं यहाँ पर लेकिन ब्रेक के बाद कहीं मैं जाईगा है क्योंकि हम आपको लेकर चलेंगे दिली एंसियार के गुरू ग्राम अलाके में उस पर अकसर काफी सारे सवाल आते हैं तो हमने सोचा क्यों नहीं जड़र अलाके का पूरा प्रोफाइल आपको बताया जाए इस वक्त वहाँ क्या माहौल है प्रॉपर्टी का बाजार कैसा है तो गुरू गराम की पूरी तस्वीर इस ब्रेक के बाद Do you know मैं आज हम बातचीत करने वाले हैं कमानी इंजिनेरिंग कोपरेशन लिम्टेड के बारे में सुनने में आपको ओड लाए कि इस तरह कोई नाम किस कंपनी का है लेकिन अगर आप इसके शॉर्ट फॉर्म में जाएंगे तो बेसिकली के इस कंपनी को जानते हैं इस कंपनी की शुरुवात काफी पुरानी है 1945 से एक कंपनी काररत है और इसकी दो फैक्टरी जो थी एक फैक्टरी थी मुंबई में और दूसरी फैक्टरी जो थी वो कंपनी की लाहॉर में थी जो की पार्टीशन के बाद वहीं चलीके जिसके ओपर कई केसिस भी लड़े लेकिन वो company को वापस मिल नहीं पाई तो इस शुरुवात में एक company कामकाज करती थी Aluminium Utensils का यानि कि बरतनों के कामकाज में जब उस समय पर majorly ये business के तोर पे देखा जाता था जहाँ पर उन्होंने towers का setup किया था और ये tower के setup करने को लेकर company ने कई सार के उस समय पर import करना जरूरी होता था लेकिन company ने फिर भी कुछ पार्ट को import करके और कुछ पार्ट को खुद बनाके, assemble करके इस तरह के बड़े order को बिना experience के execute किया था तो अपने आप में एक बड़ा milestone company के लिए रहेगा इसके अलावा एक बड़ा interesting fact ये भी है कि कमानी engineering यानि कि KEC Limited ने flood gates तिल पारा डैम के लिए flood gates जो की bar के ते समय पर जिनको use किया रहता है वो gate supply किये थे और क्योंकि वो जो order दिया गया था वो order समय से पहले execute कर लिया गया था तो उस समय पर bar की स्थिती नहीं थी तो एक artificial bar create की गई थी मयोरक्षी प्लान के तहत पश्चिम मंगाल में जिसके बाद उन gates को test किया गया था क्या वो gate sufficient है और वो sufficient रहे भी ना केवल बलकि उन्होंने बढ़िया से उस bar को समाला भी तो इस तरह की artificial bar के तहत इस product को उस समय पर test भी किया गया था जो की KEC की तरफ से supply किया गया था इसके अलावा कुछ और interesting या engineering marvels जो की KEC की तरफ से provide किये गये हैं उसमें करीब करीब 1000 mil का telephone cable इस company ने और साथ साथ boiler चोला thermal power station और madura thermal power stations को provide किये हैं इसके अलावा wagon, engines, wheel sets, axle box ये सब कुछ railways को with time इस company ने supply किये हैं इसके अलावा transformer, mukchund, tungbhadra और कोरबा के लिए switch gear ये कुछ ऐसे product है जो की इस company की तरफ से supply किये गये हैं और साथी साथ कुछ interesting products में जो flood gates होते हैं वो भी मयोरक्षी और साथ साथ संगुलम ये दो ऐसे project हैं जिनके लिए supply किये गये हैं तो KEC International यानि कि कमानी Engineering Corporation Limited से related कुछ interesting fact आये कुछ और fact लेकर आते रहेंगे Do you know मैं आज हम बाचीत करने वाले हैं आईशर होट property destination एक बार फिर उभर कर आया है तो 2023 में property market वहाँ कैसा रहने वाला है अगर आप वहाँ घर खरीदने का सोच रहें तो या जान करें आपके लिए काफी अच्छी होगी तो चलिए एक नज़र डालते हैं ग्रूग्राम के real estate market पर बीते कुछ सालों में अगर भारत के real estate सेक्टर पर नज़र डालें तो इसने काफी उतार चड़ाओ देखे हैं साल 2020 में भारत में कुरोना आने से पहले ही real estate market में दिक्कतें शुरू हो गए थी पर साल 2022 real estate के लिए काफी अच्छा साबित हुआ इस साल न सिर्फ home loan पर ब्यासदर करीब 6% तक गिरा बलकि real estate developers ने खुब डिसकाउंट भी दिया इसी वज़े से मकानों की बिक्री बेहत उत्साह जनक रही इसका सीधा असर देखने को मिल रहा है भारत के सबसे भावी real estate location गुरू ग्राम पर गुरू ग्राम के उबरते इलाकों जैसे द्वार का एक्स्प्रेस वे सदन पेरिफिरल रोड के आसपास का इलाका पटोदी रोड या फिर NH8 ने बीते कुछ वार्षों में काफी प्रगति की है और धीरे धीरे अब ये और प्रगति के और अग्रसर है न्यू गुरू ग्राम के सेक्टर 92, सेक्टर 93 और सेक्टर 79P होम बायर्स के लिए प्राइम डेस्टिनेशन है और इन सेक्टर्स में ट्रेंड्स काफी बहतर देखने को मिले हैं चाहे वो अफॉर्डबल हाउजिंग हो या फिर लक्षरी हाउजिंग जो न्यू गुरू गुरू का एरिया है वो अपना घर चाने वालों के लिए परफेक्ट रिल स्टेज टेस्नेशन के रूप में उभर रहा है कोविट के बाद लोगों के अंदर अपना एक खुद का घर होने की एक इच्छा और साथ-साथ वो इंडिपेंडेंट हो इसकी इच्छा बढ़ गई है गुड़गाओं इंफ्राक्चर के लिहाज से बहुत ज्यादा तरकी कर रहा है और गुड़गाओं की जो सबसे बढ़िया बात है कि इंफ्राक्चर के अंदर गुड़गाओं में डिवल्प्मेंट का लेवल ये है कि लगातार बहुत स्पीड से इंफ्राक्चर बढ़ र और चोथी सबसे वड़ी Sona का जो Expressway अभी जो इंडिया का largest Expressway बना है और जिसका भी मोदी जी ने इन्योगरेशन भी किया है डेली मुंबई बरुदा Expressway इन सारे Expressways ने प्लस में इंफर्चर की इतनी स्पीड ने बुर्गाओं को एक perfect destination की तोर पे उभार के रख दिया है और उसका reflection आज price growth के angle में भी बहुत ज़्यादा नज़रा रहा है जहां तक मुझे estimate है कि पिछले दो साल में वहां पे करीवन 30 से 40% तक की pricing में नज़रा रही है दूसरी अगर मैं government की focus की बाद करूँ अभी recent जो budget आया उसके अंदर भी government ने अपने capex का deployment है यह capital expenditure का deployment है करीवन 33% से बढ़ा दिया है और इवन urban infrastructure के लिए भी उन्होंने इवन 10,000 crore रुपे का allocation अलगसे किया है और उस सब का ही जो impact आएगा वो जितने भी urban के अंदर इंफ्रा का development होगा उसका real estate के pricing पे बहुत ज़्यादा positive impact आना चाहिए और हम इस चीज़ को पिछले दो साल से witness भी कर रहे है गुरुग्राम में real estate के शेत्र में हुई तरक्की कश्रे यहां के उभरते developers को जाता है जिन्होंने गुरुग्राम के काया ही पलड़ दी उन्हीं में से एक नाम है Signature Global इस ग्रूप ने यहां रह रहे हैं लोगों के मानसिकता बदल दी जो सोचते थे कि गुरुग्राम में affordable गहर की कलपना नहीं की जा सकती है Signature Global ने द्वार का एक्सप्रेस यानि की Northern Periphery Road के अंदर अपनी प्रेजन्स बहुत स्ट्रॉंग्ली बनाई है अगर हम प्रजेक्ट की बात करें तो project sector 3070 में लेकर आए हैं उसके बाद sector 81 में लेकर आए हैं उसके बाद sector 92 के अंदर लेकर आए हैं और इनके जो भी हम phase 1 लेकर आए हैं वो सारे phase 1 अजिसे हैं अब उनके हमने phase 2 लांच के हुए हैं जिनका response बहुत जबरतश चल रहा है इसी करम में हमने एक प्रजेक्ट और सेक्टर 93 वो भी हम लोग दोरकेस्प्रेसिट पर लेकर आ रहे हैं उसके अंदर भी कंपनी ने अपनी strong presence मनाई यह और अलड़ी वहां कंपनी के 3 प्रजेक्ट काम कर रहे हैं उसी के करम में वहाँ पर हमने सेक्टर 88A के अंदर अभी शॉप को मौफिक कॉंप्लेक्स यानि कि SEO कम्प्रीनी लॉंच किये हुए और उसका रिस्पॉंस भी बहुत अच्छा जाल रहा है अगर हम तीसरा डेस्टिनेशन है Southern Periphery Road यानि कि SPR वहाँ पर भी Signature Global एक नया प्रोजेक्ट लॉंच लेके आ रहा है सेक्टर 79D तीसरा बड़ा इंफर्शेट डेवल्मेंट है Southern Periphery Road उसके अंदर भी Signature Global सेक्टर 79B के अंदर अपना एक नया प्रोजेक्ट जो इंडिपेंट सेक्टरे के अंदर बसा हुआ है बहुत ही शांदर लोकेशन है सिगनेचर ग्लोबल ने बीदे कुछ सादों में अपने कुछ सांदार पॉजेक्ट डिलिवर किये हैं जो हर वर को केटर करते हैं जितने भी की इंफ्रेक्ष्टर वाले सारे एडियाज हैं, उसके अंदर अपनी प्रेजिंस बनाई हुई है और हम वहाँ पे इंडिपेंड फ्लोर्स लाँच कर रहे हैं, इंडिपेंड लिविंग लाँच कर रहे हैं जो हम इंडिपेंड और सिगनिचर ग्लोबल सिटी लाइफ लाँच कर रहे हैं सिगनिचर ग्लोबल सिटी लाइफ का मतलब कि है, वहाँ पे हमने लाइफ के जितने भी एसपेक्ट हो सकते हैं परसन के, उस एसपेक्ट को हर जुगा कैटर करने का प्रयास करते हैं करीबन हर पजेक में करीबन 25 से 30 तक अमेनिटीज रहती हैं, उनकी मॉर्निंग से रेकर नाइट तक कि जितने भी चीजें हैं, चाहिए आपकी स्पोर्ट्स लाइफ, उसके अंदर जिम, स्विमिंग पूल, रीकरिशन सेंटर, आपके एंटेटेन्मेंट हब, आपके शॉपि प्लाजा, फुली एर कंडिशनेंट होम्स, वर्क फूम का कल्चर, टेरिस, गार्डन्स, इच और एवरीथिंग, जो भी लाइफ में हम बहतरीन से बहतरीन लाइफ को अपलिफ्ट करने के लिए, लोग की लाइफ को बहतर करने के लिए देने का प्रयास करते हैं, हम एंडर तो यह थी गुरुकराम की ताजा तस्वीर और वक्त वक्त पर ऐसे ही और इंपॉर्टन्ट मार्किट्स हिंदुस्तान के हम आपको बताते रहेंगे, जहां तक रेल स्टेट का तालुक है, तो अब वक्त होगए आपसे इजासत लेने का, लेकिन जाने से पहले हमेश्वा क होती है, वो हम आपसे फोन करकर ले लेते हैं, बहतर तरीके से आपकी प्रॉब्लम को समझ लेते हैं, और कोशिश ये रहती ही कि उसका जादा से जादा अच्छा या बहतर जवाब या सॉलूशन आपको दे पाएं, प्लीज, नमबर ज़रू डालिए, pj8manicontrol.com पर मेल कर पूरा डिटेल लिख दीजे, बाकी हम पे छोड़िये, ठीके जी, तो इस अपते इतना ही, अगले अपते आपसे फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अतने ध्यान रुखी, नमस्कार. जेसी, केसी और गुलाम मुहमद साब की तरसे शुरूआत की गए थी, तो इस कंपनी का नाम था महेंद्रा एंड मुहमद. शुरूआत में तो एक स्टील कंपनी के तौर पर इसकी शुरूआत हुए थी, लेकिन धीरे-धीरे जब पार्टीशन हुआ, तो गुलाम मुहमद साब इस कंपनी से बाहर गए, और वो पाकिस्तान के पहले वित्यमंत्री के तौर पर शुमार हुए, और फिर GCKC की तरफ स इस कंपनी को further carry forward किया गए, और इसका नाम भी वजल कर Mahindra and Mahindra किया गया, बहुत गौर्दलब बात ये भी है, कि सन 2000 में भारत को जब पहली SUV मिली थी, तो वो Mahindra and Mahindra की तरफ से ही आई थी, Scorpio उसका नाम था, और एक और बहुत ही interesting fact ये है, कि Mahindra and Mahindra अपना एक खुद क का म्यूजियम भी चलाता है, जिसको वो आम तोर पे, Museum of Living History के तोर पे जाना जाता है, वहाँ पर कई सारे पुराने आटो मोबील से रिलेटिड ये महिंदरा की हिस्ट्री से रिलेटिड इंटरस्टिंग चीज़े भी आपको आपे मिलेंगी, तो ऐसे कई सारे fact M&M से रिले मारूती के बारे में, कुछ इंटरस्टिंग facts के अगर बात की जाए, तो मारूती Suzuki जैसा की नाम से तो लगता है, लेकिन ये है नहीं सरकारी company, इसकी शुरुआत दरसल सरकारी company के तौर पे हुई थी, बाद में इसका हिस्सा जो था, वो इनकी विदेशी पार्टनर Suzuki को बे की जाए, तो पहली मारूती गाड़ी जो थी, वो डिलीवर की गई थी, ग्रीन पार्क के एक resident को, जिनका नाम था हरपाल सिंग साहब, और उस गाड़ी की कीमत थी महस 47,500 रुपे के आसपास, नहीं कि आज से ठीक 49 साल पहले जब ये गाड़ी पहली गाड़ी मारूती ने की थी, तो महस 47,000 रुपे के आसपास की थी, और वो भी ग्रीन पार्क एक citizen साब को, जिनको दी गई थी, और उन्हें आख़ती तक उस गाड़ी को अपने पास hold भी लिया, तो ये मारूती से जोड़े कुछ इंटरसिंग फैट, आगे कुछ और फैट लेकर आपके लिए आ आपका CNBC आवास पर आप देख रहे हैं कंजूमर अड़ा और आज कंजूमर अड़ा में हम बात करने जा रहे हैं, पॉल्यूशन की और पॉल्यूशन के स्किन कनिक्शन की, जी हाँ, क्योंकि भारत के कई शहरों में खास तोर पे दिल्ली और मॉंबई, दो ऐसे शहर जहा पॉल्यूशन की तगड़ी मारे, दिल्ली का नाम तो आप कई सालों से सुनते आ रहे हैं, लेकिन इसमें एक नया नाम जुड़ गया है, मॉंबई का, जहां पहले हो जाता था कई बार पॉल्यूशन, लेकिन इस बार नए रिकॉर्ड्स बन गए हैं, जहां कुछ दिनों के ज़ए हैं, जहां तक बात है पॉल्यूशन की, और ये तो हुई कि पॉल्यूशन, पॉल्यूशन से हम जानते हैं, समझते हैं कि भाई कि तना होगा, सास की प्राब्लम होगी, सास की बिमारिया होगी, लेकि नहीं जनाब ये बात आगे बढ़ गई है, और अब प्राइब तरीके की शुकायते लेकर आ रहे हैं जहां पर फाइनली ये पता लग रहा है कि आपको जो भी अलर्जी हो रही है जो भी तुचा की प्रॉब्लम हो रही है उसके पीछे कहीं न कहीं जिम्मेदार आपके शहर का पॉलूशन है दिल लिया और मुंबई दो बड़े शहरों के नाम लेकिन देश के कई और शहर है जहां पॉलूशन की मार चुपके चुपके पढ़ने लग गई है गुवाहाटी जैसा शहर जो की पहाडों में है वादियों में वहाँ पर भी पॉलूशन की मार बढ़ गई है और कई शहर गिनाए जा सकते हैं जहां पर साल के एक बड़े हिस्से में पॉलूशन चरम पर पहुंचता है तो ये सभी के लिए है ध्यान से सुनिए ध्यान से देखिए आज के इस कारेकरम में हमारे साथ शामिल हो रहे हैं कुछ खास महमान जिसमें एक डॉक्टर पैनल हमने बनाया है हमारे साथ जोड़ रहे हैं इंदरपस अपॉलो हॉस्पिटल के सीनियर कंसिल्टेंट डॉक्टर डी एम महाजन फोर्टिस हॉस्पिटल की कंसिल्टेंट डॉक्टर समरिती नास्वा सिंग और मदूकर रेंबो हॉस्पिटल के सीनियर कंसिल्टेंट पल्मनो जी डॉक्टर चंदर शेकर सिंगा तो आप सभी का ब जो skin के साथ connection निकला आई ये क्या सा है क्या pollution आपकी skin को भी उतना impact कर रहा है देखिए pollution एक ऐसी चीज बन गई है पिछले कुछ सालों से जिसका कोई अंत नजर ने आता और skin जो की अपनी body का सबसे first organ है जो pollution को झेलता है तो वो कैसे इससे बच जाएगा तो ऐसे में हमने देखा है कि लास्ट कुछ एर से बहुत सारे अर्टी केरिया या जिसे ऐलर्जी के cases आने शुरू होके सदली मौसम की तब्दिली हुई और बहुत सारा ये बना जितना भी आया fog कहलो इसको pollution कहलो उससे काफे सारी चीज़ें और हमारी OPD के attendance बढ़ गई और बहुत ही मुश्किल हो गया कई बारी तो इनका cause इसकी वजह से इरिटेशन हमारी स्किन में हमेशा इरिटेशन कुछ ना कुछ रहती है और साथ में कई डिसीजिस जो है वह बहुत सारी मात्रा में पैदा होने लगे जिसमें और बुरे होने लगे जिसमें की एक्जिमा बड़ा सोरियस बड़ी कामन है और एकने भी काफी गंदे गंदे शकलों में आने शुरू होगे तो पॉलूशन ने बिलकुल स्किन को काफी हद तक तब्दीली कर दी है जिसमें की नेगेटिव भी नेगेटिव होना शुरू होगे है स्किन के अंदर जॉक साब तो आप चाया दिया हमारे दरशकों के लिए भी थोड़ी नहीं जानकारी है क्योंकि अभी तक वो समझते थे कि पॉलूशन जैसा मैंने कहा मतलब सांस के लिए सारा लेकिन आपने बताया कि उसका इंपक्ट आपके स्किन के पे ऊपर भी आने लगा तो जाएगा या सीरियस कुछ डामेज भी करते हैं अब जो हमारा जनेटिक प्रिडिस्पोजिशन होता है वो कई तरह की अलर्जी की तरह मैनिफेस्ट करता है आम तोर पे सब लोगों को यही पता होता था कि भरी पॉलूशन बढ़ेगा तो अस्थमा बढ़ जाएगा पर जि स्कीन की आलर्जी का रिसक भी रहता है अब स्कीन की अलर्जी दो तरीकों से सामने आ सकती है एक अर्टिकरिया कहते है जिसे पित भी कहा जाता है मmmasher- constantly nectar horeês और दूसरा होता है एक्जीमा, एक्जीमा में इचिंग करकर के इंसान उसको खुरच देता है और उसकी पूरी की पूरी स्किन में बर्निंग सेंसेशन और इचिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, ये दोनों की दोनों कंडिशन्स जो हैं वो माइल्ड रहेंगी तो ठीक है लेक आपके जिनाइटल एरिया सूच सकते हैं और आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है जिसके लिए एडमिट करके इंजेक्शन स्टिरॉइट की जरूरत पढ़ सकती है एक्जीमा भी अगर बहुत ज्यादा एरिया में इन्वाल्ड हो जाए आपके स्किन का काफी एरिया इ कि नई वो भी एक सीरियस रूप धारण कर सकती है और पॉल्यूशन उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है इंफेक्ट कर रहा है डॉक्टर चंदर शेकर तो आपने हमारे दोनों स्किन एक्सपर्ट की बात सुनी और जैसे हमने का कि आमोमन हम यही समझते हैं जानते ह कि पॉल्यूशन मीन्स आपकी सांस के साथ ही इशू होने वाला आपके फेफड़ों पर इशू होने वाला है लेकिन क्या इस तरीके के केसिस में आऊंगा सांस की तो बात हमें करनी होगी लेकिन जो यह स्किन वाली चीज है क्या आपके पास भी केसिस आते हैं जब यू कम तो नो एक्सिडेंटली कि आपको तो स्किन में भी प्रॉब्लम आ गया बले आप लेके सांस की बात आये थे है मैं तो में काम करता हैं यह सब्लाइक जब राइश का बाकी प्रॉब्लम भी मुझे देखना पड़ता है और यह आप ही फिसेंबर से शुरू करके अपी बिसेंबर जनरी फेवृररी तो लांग का प्रॉब्लम के साथ साथ-सकिन काभी प्रॉब्लम हो रहा है तो पहले आपको नजरे जाता है, तो पहले आपको नजरे जाता है, तो आप तीनों ही डॉक्टर्स ने एक चीज कामन कही, वो है आईस को भी इंक्लूड किया, डॉक्स सब माजन साब, ये तो मैं परसनली भी मैं इस समय आप से मुंबई से बात कर रहा हूँ, और हम सब जानते कि मुंबई में भी ये साल पॉलूशन के लेवल काफी हाई गया, इंफेक्ट अभी तक वो एक्जिस्स कर रहे हैं, मुझे खुद को कई बार महसूस होता है, लंग या स्किन तक तो बात नहीं गई, लेकिन आईस जिसका आपने जिक्र किया कि एक जलन होती है, इरिटेशन होती है, समटाइम तो आई फील की विजन पर भी इंपाक्ट आता है, देखिए, आईस के अंदर जो है, मुकस मेंबरिन जो उसकी है, लाइनिंग है, वो डिरेक्टली एक्स्पोस्ट है, पॉल्यूटेंस से, तो कैसे बच जाएगी, वो भी स्किन का एक हिस्सा ही है, और डेफिनेटली जैसे आईस में इरिटेशन होगी, तो उसमें डेफि इसके विजन में काफी कंप्रमाइज होता है, रही बार दूसरी और कि हमारे जो सांसों के साथ भी अंदर जा रहा है, पॉल्यूशन, उसकी वज़े से जो है, ऑक्सिदेंस बहुत बन रहे हैं, और एंटी ऑक्सिदेंस की जो प्रिक्रिया है, वो काफी कम हो रही है, और ऑ काफी चंता का विशे है, और जिन शेहरों के नाम पहले नहीं आ रहे थे, अब उनकी भी गिंती इसमें होने लगी है, और अनफॉर्चुनेटली भारत के शेहरों की संख्या इस पॉलूशन की चीज में बढ़ती जा रही है, अब दिल्ली एकमात रकेला नाम नहीं रह गय डॉक्टर स्मिलिती, तो अगर क्योंकि आज हम थोड़ी बात फोकस करके स्किन की कर रहे हैं, क्या स्किन, आप मास लगा लेते हैं तो तो चलिए आप थोड़ा बहुत एर पॉलूशन से बच जाते हैं, जहां तक आपकी लंग्स की बात है, आपकी ब्रीधिंग की बात है, लेकिन स्किन के लिए आप क्या करेंगे, वो तो हमारा सबसे बड़ा औरगन है, और सबसे जादा एक्सपोस्ड औरगन है, क्या संस्क्रीन की तरह यहां पे कुछ चीजे रहती हैं, जो आपको बचा सकती हैं, इसका कोई उपाय नहीं है, जो एक्सपोस है, आपकी बात बि अन्मारमेंटल थपेडे खाता रहता है, उसके चक्कर में जो रियाक्टिव औक्सीजन स्पीशी हमारी बढ़ती है, जो जेनरल भाशा में कहते हैं, उसको रिवर्स करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, जो संस्क्रीन है और वो सन और यूवी रेस पोलुशन, यूवी रे तो अपने लिए क्या करेंगे कि हमें अपने लाइस्टाइल में अंटी ऑक्सीडेंट बढ़ाने की कोशिश करनी है, वह हम लोग कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले हम लोगों को 50% खाना अपना रॉख कर सकते हैं, क्योंकि फूट्स और वेजटेबल्स जो हम लोग रॉख खात अंटी ऑक्सीडेंट्स का जाता है, चाहे वो विटामिन A है, विटामिन C है, विटामिन E है, दूसरा जो फाइबर रिच डायेट होती है, चाहे वो मिलेट्स हैं, वो सब हम लोगों के पोल्यूटेंट डामेज को कम करते हैं, तीसरा मैं सब लोगों को ये, मेरे करती हूं कि वीकेंड्स पे जरूर कोशिश करें, अगर जैसे आप बॉम्बे में ही रहते हैं, तो हम काफी लगी है कि दिर घंटे के अंतर पे हमारे पास काफी फॉरेस्ट एरियाज हैं, चाहे वो शंजे गांदी नाशनल पार्क है, कुछ है आप वहां जाएं और उसमें कि आप जितना अपना अंटी ऑक्सिडेंट लोड बढ़ा सकते हैं, उतना आप बढ़ाईए, साइड बाई साइड टाइम पे स्लीप और प्रापर स्लीप करना भी बहुत जरूरी है, उससे क्या फायदा होता है, रात में जो हमारा रिपेर प्रॉसेस होता है, वो काफी हद अच्छे से इस चीज़ को समझाया कि क्या एंटी ऑक्सिडेंट और उनके फायदे हैं, और एक्चुली में हो क्या रहा है, और कैसे आप इससे निपट सकते हैं, कुछ और उपायों पे भी चर्चा करेंगे, टेकिन डॉक्टर महा जैने एक प्रशन और है, जो कुछ अगातार आपकी स्किन जो है, वो हाई लेवल पॉलुशन से एक्सपोस्ड है, देखे, देखा गया है कि जितने पॉलिटेंट साते हैं, उतने ही यूवी रेस जएदा आ जाती हैं, उनकी क्वांटिटी और स्किन के उपर जो है, ऑक्सिडेटिव जो डिस्रॉक्शन है, व पैंसर या दूसरे रूप में भी धारन कर लेती है, ऐसा चॉल सोरियासेज और बाकी जो एक्जीमा वगयार है, वो भी तो काफी विक्र रूप धारन कर लेते हैं, ऐसे में मैं अपने दोस्त, पल्मनॉलेटिस डॉक साब से पूछना चाहूंगा कि जैसे हमें पहले देख अभी इन दपॉलिटेंट एरियास अंसु जी, डॉक्टर चंदर शेकर आप से सवाल पूछे ने, डॉक्टर महाजन, क्या आप सुन पाए उनकी बात? अने बताई क्या कॉश्चिन था था थोरा साब अहिए पहले रेसिफ्रोकल रिलेशन्चिप थी बिट्वें दस्किन डिसीज़ और फल्मनरी डिसीज़ कि अगर स्किन कर डिसीज अगर अच्छा हो जाता है तो लंक ही आपकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है अगर दोनों ची क्या अभी भी पॉल्यूशन के अंदर भी यह चीज़ मौझूद है ऐसी रिलेशन्चिप मौझूद है कि स्किन की अगर इंप्रॉब्मेंट हो जाती है तो लंक ही कंडिशन बिगड़ जाएगी I am not aware of it, इसकलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ जी डॉक्टर चंद्शिकर आप सवाल सुन पाए अब क्लियर नहीं है क्वश्चिन तो डॉक्साब यह पूछ रहे हैं कि देर इस इंवर्स रिलेशन्चिप है आपका अगर मान लीजे स्किन इंप्रूफ हो रही है डू टू पॉल्यूशन तो होगा यह कि आपके लंग्स इंप्रेक्ट ज्यादा होने लग जाएंगे क्या यह चीज अभी भी एग्जिस्स करती है? इसके सब्सक्कि hypothesis प्रूछा भी एग्जिस्स आफलिख से लूग आपने लिफट mellan डोल्गम आपको अईएंगे मंध्य रही देर इस तär mats – खीजुक्तिष ज्याद में जाएंगे आप्ने घ्रम पॉट्टfik, झाल्गमरण ऑ्यकलोजनुचाundoं पैज़ा है होका होगा है प इन्वर्स रिलेशन्शिप में है दोनों चीजें और एक ठीक हो रही है तो दूसरी बढ़ जाएगी यानिकि आप एक जगे से तो निजात पा जाएगे लेकिन दूसरे को फिर आपको दूसरे डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा लंग ठीक हुआ तो इसके तो डॉक्साब च का मान लीजे कि आपने का स्किन था ठीक हो रहा है तो लंग पर एफेक्ट आएगा या लंग ठीक हो रहे तो उल्टा स्किन पर एफेक्ट आजाएगा अगर दोनों की जेनिटिक प्रोग्रामिंग ऐसी है जैसे की चाइल्डूड एक्जीमा हो गया है टॉपिक लेखेंगे बिकास दोनों ही एफेक्टेड़ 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 लेटेड़ जैसे पिछले कुछ एक दशक की बात करूं पॉलूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो आप लोगों में वी थोड़ी आवेरनेस आने लग गई कि इससे हमें बहुत ज़् होता है कुछ चीजें लोगों ने डूरिंग करोना भी समझी जब पॉलूशन के लेवल डाउन हो गए थे तो सबको लगा कि एर क्वालिटी काफी इंप्रूव हो गई है वो फिर बिगड़ते हुई दिख रही है तो महसूस हो रहा है लेकिन ये तो तह है कि पॉलूशन हम अटेंटिव रहना है एक चुटा ब्रेक ले रहें ब्रेक के बाद कुछ और डॉक साफ से टिप्स पूछेंगे कि अब हवा को रातो रात तो शायद नहीं बदल पाएंगे लेकिन हम अपने एंड पे क्या उपाए कर सकते हैं कि वो डामेज कम से कम हो चाय सकिन का हो चाय ल डू यू नो में आज हम बाचीत करने वाले हैं स्पाइस जेट के बारे में दरसल स्पाइस जेट के बारे में बहुत सार इंटरस्टिंग फैक्ट्स है सबसे पहला तो कमपनी की जो इनीशल शुरुवात हुई थी वो दरसल मोधी लुफ्त के नाम से हुई थी जो की एक S. के मोधी ग्रूप और लुफ्तांसा की वीच का टायब था बाद में इस कंपनी का जो AOC सर्टिफिकेट है ने की Air Operator सर्टिफिकेट है वो सर्टिफिकेट मिला अजय सिंग सहाब को और इस कंपनी की शुरुवात की स्पाइस जेट के नाम से स्पाइस जेट के सारे प्लेंस नहीं नहीं दिखाई पड़ेंगे एक और इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि अजय सिंग सहाब वो आदमी है जिनका बहुत इंपॉर्टेंट कोंट्रिबूशन था डी डी स्पोर्स के लाँच में और डी टी सी बसे दिल्ली में जो चलती है उन्सके लॉसे को कट डाउ जो यहां बाचीत करने वाले हैं देश की सबसे बड़ी आईटी कंपणी और देश की दूसरी सबसे बड़ी कंपणी टी सेस के बारे में जिसका सौफ्ट्वेर 1994 से जो वो सौफ़ेर इस्तमाल कर रहा है इसको आप हर रोज इस्तमाल करते हैं वो टी सेस ने प्रोवाइड क की थी और वो पांच महीने के अंदर ही तैयार कर दिया था जो की वर्ल्ड रिकॉर्ड था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो की देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक है उसकी जितनी भी ब्रांचिस हैं वो आज भी टी सेस का सौफ़वेर यूज करते हैं तो इस तरह का स्केल आप अंदाजा लगा सकते हैं 2004 में टी सेस के लिस्टिंग हुई थी और वो करीब करीब साड़े साथ गुना उस समय पर आईप्यो लिस्ट हुआ था और कंपनी बतौर तीसरी सबसे बड़ी कंपनी के तौर पर लिस्ट हुई थी और 2004 में आया आईप्यो उस समय किसी भी न रमचारियों का रफली साथ परसेंट हिस्सा अकेला टी सेस देता है तो इस तरह के कुछ इंटरसिंग फैक्ट टी सेस रिलेटिड आए कुछ और फैक्ट लेकर भी आते रहेंगे सीन बीसी आवास है बजट का असली टेस्टिनेशन सीन बीसी आवास की बजट मेगा कवरिज का यूट्यूब पर दबदबा बजट के दिन यूट्यूब पर मिले अपने कॉम्पेटिटर से 179 परसंट ज्यादा बीजट के दौनान मिले आपके पेशुमार प्यार और विश्वास के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिखते रहें सीन बिसी आवास आपके मुनाफिक पार Do You Know मैं आज हम माचीत करने वाले हैं टाटा समू की एक कमपनी टाइटन के बारे में दरसल टाइटन जो है इसको इसका वैसे तो कोई अपचारिक फूल फॉल फॉर्म नहीं है लेकिन यह मान सकते हैं टाटा इंडस्ट्रीज और क्योंकि टिड़को जो की तमिल नाडू इंडस्ट्रिल डेवलप्मेंट कोपरेशन का एक विजेवी है तो इसलिए आप इसे टाइटन टाटा इंडस्ट्रीज और तमिल नाडू के नाम से बिलाकर टाइटन बना सकते हैं टिड़को जो है वो इस कंपनी का लार्जेस्ट प्रमोटर शेयर होल्डर है लेकिन फिर भी टाटा समुवी कंपनी है टिड़को की करीब करीब 28% की सिदारी है जिसकी वर्थ वैल्यू करीब 65,000 करोड रुपे के आसपास की इसके अलावा टाटा सेकेंड लार्जेस्ट प्रमोटर शेयर होल्डर के तौर पर शुमार होते हैं टिड़को को करीब वालकूम बैक, आज हम बात कररें पाल्यूशन के स्किन कनेक्शन की क्योंकि कई हॉस्पिटल से अब ये रिपोर्ट होना शुरू हो गया है दिल्ली हो, मुंबई हो, इवन दूसरे शहरों में भी के वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो हॉस्पिटल पहुंच रहे हैं और अचानक से स्किन एलर्जीज में, स्किन इंट्रक्शन्स में, स्किन डिसॉर्डर्स में बहुत बड़ी तीजी आ गई है एंड डॉक्टर्स कंसिडर कि ये सारा पॉलूशन की वज़े से हो रहा है ब्रेक्स से पहले हमने काफी डीपली डिसक्स किया हो सकता है कि कुछ दर्शकों को, कुछ बातें उसमें समझ में ना भी आई हो लेकिन और सरहले इसको बनाने की कोशिश करते हैं और रात तो रात तो नहीं ठीक है, लॉंग टर्म में इसाद वो चीज़े चेंज भी हो जाएं लेकिन अभी तो फिलाल वो सिनारियो नहीं दिखता क्या और हम कर सकते हैं, किस तरह के एतियाद बरस सकते हैं कि कम से कम डामेज हो तो हमें इसमें तीन-चार चीजें याद रखनी हैं जो मैं सिरफ प्राटिकल पॉइंट्स बताती हूं अज परसन हम लोग इंडिविज्वल तोर पर क्या-क्या कर पाएंगे सबसे पहली बात हमें यह समझनी है कि जो हमारे दो प्रॉब्लम्स हैं अर्टिकरिया या पित्तकी और दूसरा है एक्जीमा अटॉपिक डर्माटाइटिस और इवन जो अस्थमा होता है तो इसको हम लोग एक गट हेल्थ और स्किन अक्सिस की बात करते हैं जितना हम लोग अपना गट हेल्थ को स्ट्रॉंग करते जाएंगे उतना हमार को पॉल्यूशन के थपेडों को जहलना असान हो जाएगा तो जो ऑक्सिडेटिव डामेज हो रहा है इन पॉल्यूटेंट से तो हम लोगों को आंटी ऑक्सिडेट्स अपने डायेट में बढ़ाने हैं मैं कॉमन्ली लोगों को याद रखने के लिए बोलती हूं रेन्बू रेन्बू में साथ कलर होते हैं हमें हर रोज के साथ ठल और सबजी मिलाकर खा लेने चाहिए जाहे वो दो से तीन फल है और चाहे चार से पाथ सबजियां है इनके इन साथ कलर्स में हमें सफिशेंट अमाउंट आफ विटामिन्स, मिनरल्स, ट्रेस ऐलमेंट्स, एंटी ऑक्सिडेंट्स मिल जाएंगे जो हमें इस ऑक्सिडेटिव डामेज से बचने में और उसको रिप फाइबर से फीड होता है, फाइबर उसे खाता है और गट बैटेरिया रिप्लिनिश होता है, फाइबर होता है रेशा, रेशा हमारे फालोर सबजियों में तो होता ही है, हमने जूस निकाल के देखा हुआ उसमें कैसे रेशे होता है उसके साथ साथ मिलिट्स, इस साल या किसी को एकने प्रोन स्किन है या सोरियासिस है उन लोगों को पॉल्यूशन के थपेड़े ज्यादा पड़ेंगे जिनकी स्किन वैसे भी ड्राइज है वैसे भी सेंसिटिव है तो अगर आप एक मॉस्चराइजर की रूटीन बना ले अपने जैसे हम लोग दिन में दो बा करें हम उस्चराइजर लगाएं और यह हम लोग जब हम लोग ऑफिस से वापस आ रहे हैं या बच्ची स्कूल से वापस आ रहे हैं तो वो ड्रेस को बदलके और गीली स्किन पर नबाशार लगाएंगे तो लेकिन क्या आप ने जो तीनों चीज़े बतानी थी वो शायद पूरी हो गई राइट क्योंकि मेरा समय बिल्कुल समापत हो गया लेकिन हाँ टॉपिक क्योंकि इतना गहरा और इंटरिस्टेड है कि शायद हमने पहले आप में ज़्यादा बड़ी बात की तो इस समय नहीं बचा लेकिन आई थिंक जितना जरूरी था आपने यह बता दिया और यह बहुत इंपॉर्टन चीज़े हैं खान पान आपका और थ इनों ही मेमानों का है और आई होप कि यह जो एक नया खत्रा है कि अब आपके सकिन भी पॉल्यूशन के करन डामेज हो रही है बड़े पहमाने पे हो रही है उसका ध्यान अभी से रखना शुरू कीजे जरूरी बाते आज हमने आपको बता दी थैंक्यू वेरी मच्छ नमस दू ये नों में आज हम बाचीत करेंगे कोलगेट के बारे में दरसल ये रोज बरोज स्क्वाल होने वाला कोलगेट एक्च्वल में एक मल्टी नाशनल पोड़क्त है ये इंडिन कंपटी नहीं है और इसकी शुरुवात 200 साल पहले विलियम कोलगेट साहब ने की थी दरस बेचने और बनाने के कामकाज के अंदर ये काफी एग्रिसिवली कामकाज करता था इसके अलावा कुछ और इंटरसिंग फैक्ट में कोलगेट शुरुवाती कारोबार में जो अपना टूथपेस्ट है वो कुछ जार्स के जरीए बेचता था लेकिन वहां से लेके आज तक सफर ऐसा है कि आज कोलगेट दुनिया भर में 40% मार्केट शेयर ओन करता है निकि दुनिया की आधी अबाधी करीब करीब कोलगेट के पूर्ट को इसके अलावा कुछ और इंटरसिंग फैक्ट में एक फैक्ट ये भी है कोलगेट का कामकास तो करीब 200 देशों में है लेकि में एक है यूएस और दूसरा है भारत तो कुछ ऐसे इंटरसिंग फैक्ट आपके लिए कोलगेट के लिए साथी साथ कुछ और फैक्ट लेकर आगे भी आम आते रहे हैं Do You Know में आज हम बातचीत करने वाले हैं अमारा राजा बैटरीज के बारे में दरसल इस कंपनी से रिलेटिज बहुत सारा इंटरसिंग फैक्ट है लेकिन सबसे इंटरसिंग फैक्ट तो इस कंपनी के नाम के साथ ही शुरू हुआ था दरसल स्कंपनी का जो नाम है आमारा राजा वो एक्शुल में जो एक्जिस्टिंग प्रमोटर हैं उनके ग्राइन्ट पेरेंट्स के नाम पर लिया गया था जहांपर कंपनी के जो जैदेव गाला साहब है उनके ग्राइन्टेश में उनकी माता जी का नाम था अम्रावती और साथ साथ राजगोपाल नाइडू इन दोनों को मिलाखे कंपणी के नाम अमरा राज़ा बना है। बहुत सारा रोचक तत्थ्यों में से एक इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि देश की हर तीसरी गाड़ी की बैटरी जो है वो अमरा राजा बैटरी बनाती है। साथ साथ सिंगापूर की हर दूसरी गाड़ी जो है वो पावर्ड बाए अमरा राज़ा बैटरी है। इसके अलावा कुछ और इंटरस्टिंग फैक्ट में एक देश का सबसे मजबूत और सबसे बढ़िया टैंक अरजुन टैंक इसकी भी बैटरी अमरा राज़ा की तरफ से ही प्रोवाइड किया जै और अमरा राज़ा बैटरी का ना केवल आटो मुबील में काम काज है बलक इसका हर तीसरा टेलीकॉम टावर जिसको जिससे आप मुबाइल की पाते हैं उन टेलीकॉम टावर की बैटरी इसको भी आमरा राजा बैटरी ही बैटरी प्रोवाइड कराता है साथी साथ आमरा राजा बैटरी ना केवल गाडियों के लिए आटो मुबील के लिए इसके अलावा ना केवल इतना बलकि President House को भी हमाराजा बैटरी की तरफ से ही बैटरी प्रोवाइड की जाती है और पावर बैकप्स तो ये एक और रोचक्तत है जाने कि अलग अलग सेक्टरस के साथ कई सारी historic और बड़ी बैटरी प्रोवाइड की जाते हैं और साथी साथ एक और इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि एक अपनी बैटरी जाते हैं हेलो और बल्कम आप देख रहें सीन बीसी आवाज मैं हूँ हर्षता सावंत और ये है आपका पसंदीदा स्टार्ट अप शो आवाज आंत्रुप्रेनिया जा हम बात करते हैं भारतिय स्टार्ट अप इको सिस्टम के बड़े आईडियास ट्रेंड्स और साथी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक पैशनिट यंग आंत्रुप्रेनिया की कहानी जिसने रतन टाटा को इंप्रेस किया है महज 16 साल की उम्र में जेनरिक आधार कंपनी की शुरुआत करने वाले अरजुन देशपांडे ने देश के फार्मा सेक्टर की दिशाही बदल ही है 15,000 से शुरू किया ये बिजनिस आज 500 करोड की वैलिवेशन कमांड करता है क्या है इस फास्ट ग्रोइंग फार्मा स्टार्ट अप की सक्सेस का राज ये बता रही है मेरी सहयोगी कलपता पारकर दवाई की दुकानों की तो कमी नहीं है देश में लेकिन गरीब के बुरे वक्त में यहां इंसान या ढूंडना भगवान ढूंडने से कम नहीं होता है एक बुजुर्ग इंसान को अपनी पतनी के लिए दवाईया खरीते वक्त पैसों की कमी के चलते बेबस होते देख 16 साल के अरजुन देश पांडे को जग जोर कर रख गया Heart, Neurological या Cancer जैसी बड़ी बिमारियों में दवाईयों का खर्ष हर महीने 15 से 20 हजार तक हो जाता है तो एक मध्यमवर्ग्य परिवार कैसे अपना इलाज करवाए? कै सच में दवाईया इतनी महंकी है? अगर है तो क्यों है? ऐसे कितने लोग होंगे जो पैसों की कमी के चलते अपनी जान कवा देते होंगे क्या इस दिक्कत के कुछ समाधान निकल सकता है? क्या इस शेत्र में इनोवेशन लाया जा सकता है? इन सवालों से परिशान अर्जुन को इसका जवाब मिला जेंद्रिक मेडिसिन के रूप में इस प्रावलम जो है कि ये जो प्रावलं है वह केवल वह एक रोड25 जी का नहीं होगे वह करोद naar तो सिर्फ एक मतलब विचार था एक विजन था कि चीज़ करनी है तो फिर मैंने क्या किया है चोटे चोटे मेडिकल स्टोर्स होते हैं हमारे अजुबाजु एरिया मैं उनको अग्रिगेट करना शुरू कि बहुत लोग ने कहा कि आप तो सोला साल के आप हमारी क्या ही मदद क कर देंगे तो बहुत लोगों ने इग्णोर किया मतलब उनने सीरियसली नहीं लिए बट जब मेरे 100 150 स्टोर पे विजिट वा फ्रैंचेसी देने की लिए तब उसके बाद में जाके मेरा फॉर्स फ्रैंचेस स्टोर चलबा तो सबसे पहले समझते हैं जेंडरिक मेडिसिन क क्या अंतर है रिसर्ट से बनाई मेडिसिन के पेटेंट होते हैं और पेटेंट के एकस्पाइरी के बाद उस फॉर्मिले से कोई भी मैनुफैक्शरर दवाया बना सकता है जेंडरिक दवा वो दवा है जो बिना किसी पेटेंट के बनाई और डिस्रिब्यूट की जाती है ब आदमी के पहुँच में लाना है फामसी एग्रिगेटर मॉडल पर अरजुन ने जेंडरिक आधार फार्मा स्टार्ट अप की शुरुवात की और महस्तीन सालों में देर सो शेहरों में दो हजार से जाधा फ्रैंचाइजी स्टोर्स शुरू कर दिये सस्ते और सबसेडियोर इसे में अबादी की जरूरत के मुकाबले काफी कम थी ऐसे में अर्जुन ने ना सिर्फ जेंडरिक मेडिकल स्टोर शुरू किये बल्कि इस कारोबार के लिए जरूरी एकोसिस्टम बनाने पर भी फोकस किया कर दो अज तक अप देखेंगे तो छोटा दुकान दर्चु होता था तो डेवे वे वे वरकिग वन पेन पेपर फॉर दे इंवेंटरी मैंजमेंट पर्चेस बिल से लेके से बिल से लेके लेके उनके पास में होता है वो मैंच करते हैं हम लोग ने इनोवेशिन ला दिया हम अज पूरा टेक डिवन मना दिया है वी हाव इन हांस आफ्वेर हेल्पिंग थे मैंज दे इन्वेंटरी मैंज दे बिलिंग्स मैंज दे सौफवेर मतलब अभी उनका एक्सपार पी स्टॉक्ट है क्यों हमारा सौफवेर इस्मार्ट है तो वन वन क्लिक में आज तक उनको 20-30 लोगों से प्रोक्यूर्मेंट करने की जरुवत पड़ी थी आज सिरो अंडर वन प्लाटफॉर्म अंडर वन रूफ जेनरिक आधार के उनको थाउजंस ओफ प्रडक्स अंडर वन रूफ मिल जाते हैं सो हम लोग ने उनका उस्प्रेस्था वो हम लोग ने पूरा कम कर दिया तो बैट इस रीजन तुड़े रिटेलर्स हैंपी तु जय कनेक्ट जनरिक आधार के स्टोर्स में लुक और डिजाइन से ज्यादा दवायों की अवेलेबिलिटी पर ध्यान दिया साथ ही फ्रेंचा कि प्रेंचेसी किसी कंपनी को ते लेनी तो 30 लाग 25 लाग 40 लाग देना पड़ते हैं मैंने सिर्फ नाम के लिए वो फ्रेंचेसी मॉडल है है हमारा ओन बोर्डिंग अग्रिकेशन मॉडल इसकी कारण ऐसा हम लोग जनरिकादर के मादियम से दिना चार्ज हेफ्टी फ्रें हम लोग इसमें क्या करते हैं we directly give the francis to the retailers who are existing और people who want to take the new francis of jindicadar wherein उसमें क्या होते है 180 लाग 15 मैं हम लोग पूरा उनको marketing support हो गया, main display board हो गया everything under one roof, software से लिके सब कुछ so that is then impact and ecosystem what we are conducting to the farm on this जैंडरी काधर की फ्रेंचाइजीस को इन्वेंटरी की कभी कमी नहीं खलती क्योंकि कम्पनी दवायों की मैनुफाक्टिरिंग अपने ब्रैंक के तहत करवा लेती है हमारे पास में वन अफ दो बिगेस्ट पोट्फोलियो उफ मेडिसिन हमारे पास है मतलब थाउजन से पी जादा प्रोड़क्स जन्डी काधर के माध्यान फ्रमी लोगों तक पुचा रे के इंटीर तक बनाई है इस तर्रार गुरोथ के भी छे फाउंडर की मेहनत जेंडरिक मेडिसिन की जरूरत और उपलबताता का अंदाजा लगाया जा सकता है शुरू होने के बाद जेनरिक आधार का स्केल और गानिक ग्रोष से ही हुआ है क्योंकि आज को अगरूफ के लोगों से बात करेंगे ग्राउंड पर जाते हैं कि जन्रिक मेडिसिन क्या हो कि अज सभी को जन्रिक मेडिसिन पता है मतलब जो अवेर्नेस है ठीक है चेंज वो एक समय के बाद होता है, बट शुरुवात करनी चाहिए, हम लोगे वो शुरुवात की है, आज मतलब मैं कहूंगा कि हमारा जो स्टूर है, कुलावा जैसे एरिया में मुंबई के उतना ही अच्छा चलता है, जितना भीर के चोटे से गाव में चलता है, इसके कारण ऐसा ह कुलावे जैसे शेयर में वहाँ पर लोगों के एजुकेशन है, और भीर के चोटे से गाव में लोगों को जरुवत है, तो educated people, if you ask any educated people what are generic medicines, you will take generic with the molecule name or particular brand name, अच्छे चे गाड़ी उसे लोग हमारे स्टोर उपे रुपके आते, इसके पर चारण है कि उनको पता है कि दवा से ही जेते हैं हमको, चो मुझे लग एक चेंज हो रहा है इन्वेस्टर का साथ मिला और उसके साथ में और तेजी से expansion चुरूआ और अभी तो मैं गर्व से कहूंगा, मतलब हमारी company में जपान के सबसे बड़े venture capitalist, beyond next ventures ने भी invest किया बड़ी amount अरजन के इस venture को राज्य सरकारों का भी बड़िया support मिल रहा है हाल ही में उत्तरपतिश सरकार ने 700 stores के लिए company के साथ M.O.U. sign कर चुकी है और आने वाले दो सालों में देश के 400 शहरों में 5000 फ्रेंचाइजी शुरू करने का company का लक्ष है साथ ही cancer medicine को generic category में लाकर cancer फिडितों को इलाज में financial राहत पहुचाने पर काम जारी है इतना ही नहीं भारत की जनता के लिए किफायती दवाईया पहुचाने के mission के साथ साथ अर्जुन जेनरिक आधार के तल्स पर veterinary जेनरिक medical store की change शुरू करने की और आगे बढ़ रहे है healthcare और pharma सेक्टर में बदलाव ला रहे है इस young, innovative और passionate entrepreneur को हमारी धेर सारी शुक्ताम नाए कल्पिता पारकर नुमबई तो इस story को देखकर साफ है कि आंतुप्रेन्य बनने के लिए किसी खास degree की कोई एहमियत नहीं है बस आपको problem identify करनी है और उसका solution समय पर ढूणना है चलिए इसी के साथ वक्त हो रहा एक break का लेकिन इस inspirational startup story के बाद हम बात करेंगे InsureTech platform insurance देखो की company ने एक बड़े पैमाने पर series around race किया है आगे के plans क्या है जुड़ेंगे हमारे साथ co-founder अंकित अगरवाल Do you know में आजम बाचीत करने वाले हैं DLF की Delhi Land and Finance ये इस company का full form है और ये सबसे पुरानी real estate company में शुमार है 1946 में इस company की शुरुवात हुई थी और चौदरी रगवेंदर सिंग साभ ने इसकी शुरुवात की थी कुछ interesting fact ये भी है कि दिल्ली में जो बहुती prominent areas हैं जैसे की Greater Kalash, Horse, South Tech, Shivaji Park ये कुछ ऐसे areas हैं जिनको DLF नहीं develop किया था और कुछ और interesting facts में company का IPO आया था 2007 में और उस नमेकर सबसे बड़ा IPO के तोर पे शुमार था जो company के मालिक हैं कुछल पाल सिंग साभ वो एक समाने में इस company को 27 लाख रुपे में बेचने को बिल्कुल तयार ही हुए थे लेकिन फिर उनने वो फैसला वापिस ले लिया और आज ये company करीब करीब 1 लाख करोड रुपे की वर्थ रखती है जनल एलेक्टरिक पहली सबसे बड़ी global company थी जो कि इस company के lease office space DLF City में आने वाली थे और उसके बाद धीरे-धीरे कई नाम जैसे British Airways, American Express, Nestle, IBM ये कुछ ऐसी नाम थे जो कि बाद में आते हुए दिखाई पड़ा तो ये कुछ interesting fact DLF से related आगे भी कुछ और fact लेकर आते हु CNBC आवाज है बजट का असली destination CNBC आवाज की बजट मेगा कवरिज का YouTube पर दब दबाद बजट के दिन YouTube पर मिले अपने competitors से 179% ज्यादा बीज़ बजट के दोनान मिले आपके देशमार प्यार और विश्वास के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिखते रहिए CNBC आवाज आपके मुनाफिय की बार Do you know में आज हम बातचीत करने वाले है होटल अशोका के बारे में दरसल यह ITDC managed होटल जिसके बारे में आपने कई बारी चर्चाह सुनी होगी खास वास्वास के वेनिवेश को लेकर या monetization को लेकर लेकिन कुछ interesting fact के अगर बात की जाए तो दरसल इस होटल का नाम जो है अशोका दा ग्रेट के नाम पर रखा गया था इसलिए अशोका पहले इसका नाम बाद में अशोक कर दिया गया दरसल कई साल पहले जब UNESCO की event में पंडे जवाल नाल नहरू साब गए थे तब उनको लगा था कि इंडिया को भी एक मार्क पनाना चाहिए और उसी के ही अगले UNESCO मीटिंग से पहले उनोंने सुचा कि भारत को भी बढ़िया फाइफ स्टार वो जरूर वहाँ पर जहांपर मीटिंग हो पाई इस तरह के एक जगा बना कर देंगे तब उनोंने इस तरह के डिसीजन लिया और उसके साथ ही अशोका होटल की स्थापना के ऊपर कामकाज करना शुरू हुए लेकिन उस समय पर तो इतनी एमेनिटी नहीं थी लेकिन विट टाइम इसको डेवलप किया गया और अगली उनिसको की बैठक से पहले इसको रेडी भी कर दिया गया साथी साथ ये पहला फाइफ स्टार और कन्विंशन हॉल था जो की इस इवेंट के लिए तयार किया गया था पहले अशोका होटल और फिर बाद में अशोक होटल के नाम से ये जाना जाने लग गया कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट में ये दिल्ली का लार्जेस्ट पिलर लेस यानि कि बिना खंबो के सबसे बड़ा कन्विंशन हॉल वाला कोई अगर होटल है दिल्ली में तो वो अशोका होटल है और एक बड़े स्प्रेड एरियाज में ये 11 एकर की जमीन में ये होटल बन पर जो स्क्वार फिट के आसपास के बैंक्विट्स हैं इसके अलावा आठ रेस्ट्रों हैं जो करीब करी 25,000 स्क्वार फिट्स के हैं तो इस तरह का एक मासिव एरिया जो की 11 एकर के अंदर बनाय गया है और इस तरह की एमेनिटीज वहाँ पर पोवाइड की गई है कुछ पर जैम और पिकल जैसी चीजे जो आप अगर होटल में यूज करेंगे तो उसी पेड के आमों से बना कर आपके सामने पेश की जाती है इसके अलावा कुछ और इंटरस्टिंग फैक्ट में इसमें कई सारे बड़े नाम बड़ी हिस्टोरिकल हस्तिया जो हैं वो भी कि जो दिल्ली का पहला नाइट क्लब था वो भी अशोका होटल में ही खुला था और यह जो शुरौत हुई थी 1970s में हुई थी उस जमाने में इस नाइट क्लब के अंदर उशा उत्तुप समेत या फिर शैरन प्रभाकर जैसे कई फेमस सिंगर्स ने परफॉर्म भी किया है और उतना ही नहीं इस जो मशूर अभी नेतरी हैं जैसे मिनाक्षी शिशादरी हुई या फिर हिमा माननी हुई उन्होंने भी आटो मोबील आग्रिगेटर कार देखो को हम सब जानते हैं इनका एक और इंशॉरेंस का बिजनिस है जो है इंशॉरेंस देखो इन्होंने हाल ही में करीब 150 मिलियन डॉलर की सीरीज ए फ़ंड राउंड जुटाया है इस राउंड में एक्विटी और डेट दोनों का ही मिक्स है और शायद किसी भारतिय इंशॉर्ट टेक कमपनी के सबसा बड़ा दरसल ये राउंड इन्होंने रेस किया है इसमें करीब करीब Goldman Sachs, Asset Management Company, TVS Capital Funds ने एक्विटी राउंड में हिस्सा लिया है और कुछ और निवेशक भी साथ में जुड़े हैं अब इस फंडिंग के बाद इस रकम का इस्तमाल कैसे करेंगे इन्शॉरंस टेक में इस समय किस तरह के मौके हैं बिजनिस कैसे बढ़ रहा है और यहा अब तक की इन्शॉरंस टेक्नोलजी कंपनियों का सबसे बड़ा राउंड होगा मुझे बताईए एक अंदाजा दीजे इस फंड को आप किस तरह से इस्तमाल करने वाले हैं क्या ओगानिक ग्रोथ पर जादा फोकस है या फिर कुछ इन ओगानिक ऑपरचुनिटीज भी आ अपने आइडेंटिफाई की हैं पर तो आपका शुक्रिया आपने मुझे शो पर इन्वाइट किया आपके सारे देखने वालों को मेरे तरफ से नवस्ते इन पैसों का जो हमारे पास आया है इनका उप्योग हम तीन या चार पार्ट्स में ब्रेक करते हैं एक हमारा कोर फो बहुत ही कम है वहां लोगों को इंशॉरेंस की समझ नहीं है इंशॉरेंस पर विश्वास नहीं है हम रियल भारत में जाना चाहते हैं भारत में 6 लाग गाहों है हम कैसे अगले दो साल में 3 लाग गाहों को कवर कर सकते हैं यह हमारे एक कोर फोकस है दूसरा हमारे यह मानना कि जो आने वाला दशक है, उस दशक में टेक्नलोजी में बहुत विकास हो का और टेक्नलोजी के दरिये आप डिस्ट्रिबूशन को बहुत तेजी से बढ़ा सकते हैं, तो हम टेक्नलोजी पर बहुत इंवेस्ट करेंगे, तीसरा कुछ मर्जर और अक्विजिशन की अपर्च क्या आपने कहा कि कुछ M&A पर आपकी नज़रे रहेंगी, क्या आपने आइडेंटिफाइ कर लिए हूँ आइसेट्स और लाजली इस बिजनिस को अब स्केल करने के लिए किन एरियास में आपको इन आक्विजिशिशन के जरिये और पकड़ मिलेगी? कुछ एसेट्स हमने आइडेंटिफाइ कर लिए मैं और कुछ एसेट्स को मैं आइडेंटिफाइ कर रहे हैं भी, we are in the process of talking to investment bankers to find out more assets, हमारे ये मानने कि कोई भी acquisition आप करते हो, तो या तो आपको एक नए जोग्रोफी में आप जा सको, एक नए इलाके में आप जा सको, या आपको कोई ऐसा skill set मिले जो आपको बनाने में बहुत समय मिलेगा, तो इन दो areas में acquisition देख रहे हैं, और हमने जो भी asset identify किया है या जो भी company identify किया है, वो इनी spaces में आपने मेरे पहले सवाल के जवाब में कहा था कि primarily आप भारत को दो भागों में देखते हैं इंडिया और भारत और आपका मकसद यही है कि भारत का हर कोई शक्स in short रहे, उनको ये coverage मिले, ये मुझे बताईए, जब से आप लोगों की शुरुआत हुई है, तब से लेकर हमारे 80% जो commission आता है या जो premium आता है हमारा वो beyond tier 2 cities आता है, तो 80% of our consumer base is beyond tier 2 cities, हमारे पास आज के दिन 80,000 partner है, जिसमें about 85% of our partner, between 80 to 85% of our partners are beyond tier 2 cities, that is from real भारत, हमारे 22% partners है, वो महिलाए हैं, तो हमने सिर्फ और सिर्फ भारत के अंदर हम नहीं गये हैं, बट हमने महिलाओ को वो opportunity दिये कि हमारे platform से जुड़े और हमारे platform के जरीए वो अपनी आमदनी को बढ़ा सके हैं, और actual growth कहां से देखने को मिल रही है, क्या या आपकी वो महिला clients है, जहां से growth देखने को मिल रही है, या फिर जो आपने कहा tier 2 में ज़्यादा pick-up देखने को मिल रही है, वेर आ अपने को मिल रही है, और अपने को मिल रही है, और अगर उस अंतर को अच्छे तरीके से लेके आएंगे, तो हमारा बिजनस आपकी बढ़ेगा, वो इसका by-product होगा, तो हम इसको सिर्फ profit या revenue के तरीके से नहीं देखते हैं, इसको इसे भी देखते हैं कैसे लोगों के जिंदगी में difference create कर सकते हैं, वो तो of course एक बड़ा mission होता है कि आप जादा impact create करना चाहते हैं, जादा लोगों को दरसल insurance वाले bracket में लाना चाहते हैं, लेकिन किस तरह के products आपको सबसे जादा कमाय करके देते हैं या फिर profitability लेकर आते हैं, जहां पर maximum traction है, हमने जब start किया तो हमारा focus मोटर पे था, क्योंकि वो एक mandatory product है, penetration असानी से हो जाए है, लोगों को भी असानी से product बेचना और थीदना आता है, फिर हमने realize कि जब COVID आया, कि health insurance भारत देश में बहुत ही बड़ा problem है, तो हमने health insurance पे focus किया, that business for us is growing about 300% year on year, we've also started life insurance, life insurance मुझे लगता है कि बहुत ही important product है, जो हमको भारत देश में बेचना चाहिए, और life में खासकर term insurance, तो उस पे हम बहुत strongly focus कर रहे है, Lastly, मेरा मानना है कि भारत का जो लगूद योग है, जो हमारे SMEs है, जो हमारे देश का backbone है, इनको insurance नहीं मिल पाता, क्योंकि इनको insurance खरीदना बहुत ही tiresome लगता है, या बहुत ही मुश्किल लगता है, तो इस problem को भी हम solve कर रहे है, तो SME insurance is a new vertical which we started off and which we are focusing on very very strongly. अचा, insurance as a space, of course, क्योंकि यहाँ पर एक बड़ी पहुँच बनाने की बड़ी opportunity है, इसलिए आप शायद इस business में उतरे, लेकिन profitability का रास्ता कैसा दिख रहा है, क्योंकि आप से बड़ी company और कई listed company अभी भी कभी struggle करती है, and it's not seen the rosiest picture, मुझे बताईए आपके लिए business कैसा है और profitability को अचीव करने के लिए आप लोग किस तरह से कमर कस रहे हैं, फिर क्या actual positioning रख रहे हैं अपनी, all I can say is की profitability पे कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका नजर हटे, क्योंकि business has to create an impact in people's life, and business has to generate profit, a business's role is to generate profit, we've always focused on profitability, this quarter we should break even, and on a next full year financial basis also, we will break even, तो हम बहुत ही clear हैं कि हमको एक अच्छा business बनाना है, जो कई-कई सौ सालों तक रहे, और वो business profitably run हो, यह दो चीज़ों पर हमारा core focus है, हम एक insurance company को analyze करते हैं, हम annual premium earned देखते हैं, value of new business देखते हैं, जब आप लोग अपने numbers देख करते हैं, so are you primarily looking at कि आपने कितनी policies बे देखते हैं क्योंकि हम एक B2B company है, तो हम यह देखते हैं हमने कितने agent भाई और पहनों को अपने साथ जोड़ा है, हर महने के महने, हम यह देखते हैं कि हमने कितना premium किया है, कितने नए consumer से premium किया है, फिर बहुत ही important metric हम देखते हैं, lifetime value of a consumer, एक consumer हमारे साथ कितनी बार आके insurance खरीद है, कितने प्रकार का insurance खरीद है, लास्ली, जैसे कोई भी business को आप देखते हो, आप business को देखते हो कि आपका gross margin level पे, मतलब जितना आपके पास रुपया आया, आपने कितने रुपया थंच किया, उसके बाद कितना profit बचा है, और फिर उसके आपने उसमें salary, real estate देने या फिर लोग जादा effort नहीं लेते उस particular document को पढ़ने के लिए, तो miss selling बड़ी आसानी से हो जाती है, और ये largely agents के through होता है, कभी-कभी अंदेखें से, कभी-कभी intentionally, और हम सब जानते LIC के कई सारे products जो हमारे पास शायद होंगे, अब लगता है कि, you know, why do I even get into it, miss selling को रोकने क के लिए, आपका platform exactly किस तरह के कदम उठाता है? अगर कस्टमर ओके नहीं करता है, हमारे यह से बाकेंड से फोन जाता है, तीसरा, there is something which we call a know your policy, तो हम खाली policy का document नहीं भीचते, हार document के साथ हम एक know your policy का document भीचते, जिसमें बहुत ही सिंपल तरीके से हमने पूरे policy के coverage को चार पार्ट में बाटा हुआ है, लास्ली जो सेल क अगर प्रोसेस है, तो हमारे हां, जो भी हमारे एजेट भाई आते हैं, बहने आते हैं, या हमारे हां जो खुद के सेल्स टीम के employees है, उनका हम क्वालिटी स्कोर पे बहुत स्टॉंग फोकस रखते हैं, और इनी क्वालिटी स्कोर पे बहुत स्टॉर फोकस रखते हैं, और Clearly, the customer is the main focus area और उसी को service करने के लिए आप यहाँ पर कई सारे कदम उठा रहे हैं अंकित, बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे लिए समय निकालने के लिए इस भीन प्लेजर स्पीकिंग टियू and all the very best Thank you so much, thank you चले इसी के साथ आवाज आंतुप्रेनिया में हम लेंगे आप सभी से इजाज़त आपको हमारा शो कैसा लगा इसका feedback आप हमारे साथ जरूर शेर करें अगले हफ़ते फिर मुलाकात होगी, goodbye, take care Do you know में आजम बाचीत करने वाले हैं DLF की Delhi Land and Finance ये इस कंपनी का फुल फॉर्म है और ये सबसे पुरानी रियल स्टेट कंपनियों में शुमार है 1946 में इस कंपनी की शुरुवात हुई थी और चौदरी रगवेंदर सिंग साहाब ने इसकी शुरुवात की थी कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि दिल्ली में जो बहुती प्रॉमिनेंट एरियाज हैं जैसे कि ग्रेटर केलाश, हौस, खास, साउथ टेक्स, शिवाजी पार्क ये कुछ ऐसे एरियाज है जिनको डिल्फ नहीं डेवलप किया था और कुछ और इंटरस्टिंग फैक्ट में कमपनी का आई प्यो आय था दो हजार साथ में और उस समय को सबसे बड़ा आई प्यो के तौर पे शुमार था जनरल एलेक्टरिक पहली सबसे बड़ी ग्लोबल कमपनी थी जो कि इस कमपनी के लीज ओफिस पेस डीलेफ सिटी में आने वाली थे और उसके बाद धीरे-धीरे कई नाम जैसे British Airways, American Express, Nestle, IBM ये कुछ ऐसी नाम थे जो कि बाद में आते हुए दिखाई पड़ा है तो ये कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट टीलेफ से रिलेटेड आगे भी कुछ और पैक्ट लेकर आते है Do You Know में आज हम बाचीत करेंगे एक मेगा फुटवेर कमपनी के बारे में यानि की बाटा के बारे में बहुती इंट्रस्टिंग फैक्ट ये है कि जातर तर लोगे बाद जानते है कि बाटा शायद इंडियन बाटा लेकिर एक्च्वल में वो इंडियन बाटा नहीं है वो एक चेको सलवाकिया बेस्ट कमपनी है जिसकी इंडियन सब्सिडरी इंडिया में लिस्टेड भी है बाटा से लेटेड कुछ और इंपॉर्टन फैक्ट ये टॉमस बाटा ने शुरू की थी 130 साल पुरानी कमपनी है जिसकी existence इंडिया में आप देख रहे हैं दरसल इस कमपनी की शुरुवात हुई थी जब एक बारी टॉमस बाटा साब इंडिया में आये थे अपना raw material सोर्स करने के लिए जिसमें rubber लेदर जैसी कुछ चीज़े थी जिसको सोर्स करने के लिए इंड इंडिया में देखा था तो उनको एक idea आया कि यहां पर भी बड़ी market capture की जा सकती है जो कि उन्होंने capture की भी और आज देश की दूसरी सबसे बड़ी company के तौर पर बाटा शुमार भी है तो बाटा से related कुछ facts आपके सामने आगे भी कुछ और facts आपके लिए अपने कर आते ह Do You Know में आजम बाचीत करने वाले हैं दुनिया की सबसे बड़ी companyों में शुमार एपल की दरसल एपल जो की हर घर में जाना हुआ नाम है उससरे कुछ interesting facts आपके सामने रखते हैं आपल जो की दुनिया की सबसे बड़ी companyों में शुमार है एक समय पर यानि करीब-करीब 26 साल पहले आपल bankruptcy की कगार पर पहुँच गई थी जहां पर Microsoft ने जो की इनके बड़े rival के तौर पर शुमार होते थे उन्होंने इस company के अंदर investment किया था करीब-करीब 15 करोर डॉलर का और उस investment के बाद से एपल की जो स्टोरी है वहाँ पर revival आता हुआ दिखाई पड़ा इसके अलावा एक और interesting fact कि एपल की आज की market cap है करीब-करीब सवा 2 लाख करोर डॉलर जितनी Indian GDP या जिसके आसपास Indian GDP का हमकाज करी है तो किस तरह से एपल ने एक bankruptcy के level से अपने आपको revive किया और आज इस तरह का size बनाया वो आप खुदी अंदादा लगा सकते हैं कि एपल की market cap Indian GDP के आसपास है तो इस तरह के revival यानि की बुरा दौर कभी भी बदल सकता है और अ आज Do You Know में हम बाचीत करेंगे देश के सबसे बड़े milk producer यानि की Amool के बारे में दरसल Amool जो है वो एक dominant player है milk space में ये वैसे तो एक short form है अगर इसके full form की बात किया है तो आनंद milk union limited के नाम से इसका एक full form बनता है Amool जो के करीब करी 85% market share रखता है butter space में और करीब करीब 60-50% market share रखता है cheese space में इस company से related कुछ interesting facts में पहले तो Amool गर्ल जो की इनका एक advertisement icon है 57 साल उसकी उम्र है और करीब-करीब 1966 से नमस्कार स्वादत है आपका आवाज अड्डा में और आज आवाज अड्डा एक बहुत ही vicious विशय पे है और जिसकी चर्चा आप सुनते रहते हैं गाहे बगाहे तो हमने सोचा उसको और डीप समझने की कोशिस करते हैं तो हमने अपने शो का नाम इसलिए दया कि इस तरक कि को क्या नाम दू क्योंकि हमारी एकॉनमी में हमारे देश में जो तरक्की हो रही है उसको लोग अलग-अलग नाम से पोगारते कोई कहता कि बड़ी अनिवेन है फिर फिर फॉर पॉलिस लेंग्वेंज में लिंगों में बोलता है के शेप रिकवरी होने की तरफ बढ़ यह बहुत सारे पेरामीटर्स इसमें लगाया जाते हैं लेकिन कुछ उधारनों के दौरा हम लोग समझने कोशिस करते हैं कि यह चर्चा क्यों इतनी महात्पूर हो गई है हाल फिलाल में आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि एर ट्रेवल बहुत महंगा हुआ है होटल के टैरिफ बहुत उपर गये हैं टूरिजम में अगर आप जाएंगे तो बहुत ज़्यादा महंगाई देखने को मिली जब आप एक्सपीरियंस करते होंगे तो यह किस बात का जैसे अगर आप एयर फेर्स को देखें या होटेल्स को देखें या एयर लोड को देखें तो इतनी ज्यादा है कि मतलब जन्वरी 2022 के सामने जन्वरी 2023 में घरेलू जो एयर ट्रेफिक है उसमें 95% की ग्रोथ देखने को मिल रही है इसी के पैरलल जब आप होटेल के समेट हो रही है कई energy समेट हो रही है g20 हो रहा है state investment समीट हो रही है फिर अभी IPL भी आने वाला है उसकी वज़े से होटल के किराए भी बहुत बढ़ गये हैं तो क्या होटल के किराए बढ़ गया है एयर ट्रेवल महेंगा हो गया है या luxury cars जड़ा उसका भी एक नजारा जो भी खतम हुआ है, वो 21 में 11,000 हुए थे, इस बार 15,800 है, इतनी महंगी कार है, उसके बाउजूद इतनी महंगी जाड़ी बिक रही है, ओडी में पिछली बार 33,000 है, निए 2021 में 32,93 भी की थी, 2022 में 41,87 बिक रही है, BMW को देखिए, 8,236 के सामने 11,268, और महंगी गारी यह देख लिए, 474 पोर्ष भी की थी, इस बार 779, लगभग 800 गारिया, लंबार की नहीं, और महंगी कार में आप जाईए, तो 69 के सामने 92 कारे लिखे है, यह क्या दिखाता है, कि यह किस टाइप की रिकवरी है, यह किस टा तो उसका भी एक नमबर देखिए आप, जन्वरी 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 चुकि मन्थान मन्थ सेल्स आते हैं, जन्वरी 2000 पिछले साल सेगर हम कंपेर करें, तो पैसेंजर वेहिकल की ग्रोथ जो है, 22% बढ़ी है, आल इंक्लूजव, मतलब उसमें 5 लाग रुक वाली कार्स ल जाता है, क्योंकि जब आप 26,000 रुपए डेली वाले होटल में रुकते हैं, तो उसमें आपके सर्विसेस के लिए बहुत सारे लोग जोले होते हैं, क्लिनिंग का स्टाफ होता है, मनेजमेंट स्टाफ होता है, फूड होता है, फिर आप जब कमरे से बाहर स्टिप निकालत जो कि एक कंजूमर एकॉनमी पर ज्यादा हम लोग चर्चा कहते हैं, बहुत बड़े बड़े नंबर हमनेगी जीडीपी और फिसकल डेफ्सेर और ये सब नहीं, कामन सेंस वाली बात, कामन आदमी की समझने वाली बात, इसलिए हमने बुलाया है, जिसका छोटा नाम है प् समझने के लिए, जॉब मार्केट के तस्वीर एक डिफरेंट कहानी करी है, तो ग्लोबल हंट के मडी सुनील गोयल जी माय साथ है, जॉब मार्केट मों कि अभी छोटे इस तर पर देखिए तो बहुत जगहों पर ले आफ्स हुए है, छटनी हुए है, कुछ जगहों पर, लेकिन उसके कंपरिजन में आपके लिखना चाहिए कि कोड़ें में भारती कितने हुए थे, वो भी एक नंबर कॉंटेक्स में डालना चाहिए, तो गोयल साथ समझेंगे, एकॉनमिस विजए सरदाना जी माय साथ होंगे, और साथ ही एर इंडिया के पूर्व एडी जितें जो खुद एर लाइन्स इंडिस्ट्री को में हम सबसे बहतर समझते हैं कि ये इतने टैरिफ क्यों बढ़े हुए हैं और क्या रीजन से, साथ ही पाइपर सेरिका के फाउंडर, अभै जी हमाँ साथ है स्टूडियो में, और अभै जी बहुत घूमते रहतें देश विदेश चैनल चेकिन के बास रहता है कि ग्राउंड से और उपर से मार्केट क्यों खुश हो जाता नमबर उस पर कनेक पठाएंगे, सौगत सर आप सब लोगों का, राजे शुगला जी मैं तो बिल्कुल बेसिक सवाल आप से पूशा रहता है, यह जो ग्रोथ हो रही है, जो समझने के कोशिस कर रहे हैं, एक ही चीज हम इसमें कहेंगे कि पोस्ट कोविड एक नया, कंजूमर एको सिस्टम इंडिया को दिया है, इंडिया वो ऐसे वी बड़ी ही कम्प्लेक्स एक मार्केट है और इसको एक किसी चीज से डिस्क्राइब करना बड़ा ही, दिस बहुत म एक दो चीजे हम कह रहें कि जैसे उस समय हुआ था कि जो हमारे हिसाब सोता है इंडियन कंजुमर एकनॉमी में कि अगर जीटीप ग्रोथ हो रही है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि ग्रोथ के जो फैक्टर है हाव इट इस कंट्रिबूटिंग तु अग्शार में ज़ातेส secrets में अगर कोविट के बाद इस एकनॉमी में देखते है तो घ्रोथ हम कहते हैं जो एकjsे ब씨 निगेटिब ग्रोथ जिसे हम कहें लेकिन वो negative growth हर एक जगह नहीं थी हर एक लोगों में नहीं थी तो आपके bottom 40-50% में income growth negative थी लेकिन जो टाप में अगर आप देखेंगे कि middle class जिसको हम कहते हैं 5 से लेकर के 30 लाख annual household income में वहां growth दिखाई दी थी और ये लोग कौन लोग हैं कहां पे हैं तो ये जो growth engine जिसको ह इसे describe करें ये growth actually जो हो रही है ये top के अभी भी जैसे top के अगर हम कहें 40% लेके चले 34-35% वहां पे जो कि एक इसम से metro phenomenon है are the developed ruler जो हमेशा एक चीज कहते है ruler को एक तरह से मत देखिए बलकि ruler का पड़ी developed ruler की income expenditure life style जो आपके second tier city है उससे in terms of expenditure and life style से purchasing power में ज़्यादा है तो हमें कह रहे हैं दो चीज इसमें नीरज हम कहाना चाहें कि एक तो growth जो हो रही है उसको किसी नाम से देने की वैसे जरूत नहीं तो हमें जरूत हो रही है हो रही है और growth का distribution समझना हमारे हिसाब से बहुत जरूरी है और उस हिसाब से हम देखते हैं जो middle class or rich है जो 30-34 percent है और grow कर रहे हैं काफी fast और जो bottom आपके देखेंगे 60 percent है जो जिसको हम aspirer कर रहे है और recover कर रहे है recover क्या कहना चाहिए कि जैसे during that period they are the people during the pandemic they are the most suffered people अब वो क्या कि एक उधार लेकर के कुछ खाये है उधार करके रखे हुए तो क्या करें जो income उनकी भी बढ़ रही है लेकिन उससे अपने आपको recover कर रहे है तो हम जो आपके एक दो example लेते फिर आप जब आप कहेंगे हम आपको बताएंगे तो यह जो अभी बूम दिखाई दे रहा है particularly जो आपने कहा चाहिए hotel industry में लोग जा रहे है इसलिए कि इस सब obvious है कि लोग घर में बैटे थे हम निकल रहे है बाहर demand जैसे है घर में सारे तो अभी एक रहता हो बाहर निकल रहे है दूसरा चीज car का 50-60% जो है टाप 10% लोगों के पास है दिखाई दे रहा है ओ जो बाटम में हो रहा थो रुका हुआ है थोड़ा से चले पीपोल रिकोवरिंग फ्रॉंद जो पैंडमिक सॉक्स था उसके नाते यह जो डाइनमिक डाइनमिक मार्केटिंग जो एक उथा उथोड़ा से चेंज हुआ है और यह नया कॉंजूमर है इंडिया का है इंडिया के एक नया कंजूमर जो आया है डिमांड इस देर, पर्चेजिंग पावर इस देर, बट नीड तो बी क्लियरली अंडरिस्टैंड वेर आवर मार्केट इस अंडरिस्टैंड थे कंजुमर जी तो राजे जी तीन बातें आपकी महत्मुर्ण संजी इसको मौर एक्स्पेन कराएंगे आपसे एक आपने कहा कि जो 30-35% मिडल क्लास है वो बहुत तेजी सिक्रो कर रहा है और दूसरा आपने कहा जो एस्पारिंग क्लास है वो रिकवर कर रहा है वो स्टैटिक नहीं है और तीसी बहुत महत्मुर्ण बात के जो हमको लगता है जनरली गेज करने में दिक्कत होती है कि नया क्लास एक जो क्रियेट हो रहा है वो डिमांड जनरेट कर रहा है तो इस पर और थोड़ी चर्चा करेंगे लेकिन एक जो बिलकुल अव्यस दिखता है भारगो साब आपका इलाका है यह एयर टिकेट इतने महेंगे हुए है एकॉनमी क्लास एक्सक्यूटिव क्लास बिजनेस क्लास जबरदस्त है यह क्या डिमांड लेट है या मैं एकनम ब्लेंटली कहूँ कि कोई ने बड़ा नुक्सा उठाया तो प्राफिट बना रहे है यह एक्शुली रियल डिमांड है इस वज़े से इतने ज़्यादा बड़ रहे है लेकिए डिमांड तो रियल है प्रसेंजर्स किराया देके टावल कर रहा है लेकिन अगर इसको समझ दे कि यह चीज है कि हमारी मार्किट ऐसी थी पहले इसको होशा प्राइस सेंस्टे मार्किट कहते रहे हैं कि अगर एरलाइन पांच प्रतिशत फेर बढ़ाती थी तो एक डो प्रतिशत ग्रोथ रिडक्शन हो जाता था इसके कारण एरलाइन कभी मुनाफ़ा नहीं बना पाती थी बहुत सारी एरलाइन मार्किट में बंद हो गई लेकिन यह तो पिछले तीन-चार महीने हम देख रहे हैं यह एक नया ट्रेंड दिखा रहा है एक तो एरलाइन्स के अंदर में डिस्सिप्लेन आ गया है वो अपने फैर्स को ड्रॉप नहीं कर रहे हैं और यह बात इन्होंने गलत साबित कर दी है कि जब फैर्स बढ़ते हैं तो नंबर आप एसेंजर्स गो डाउन वो नहीं हुआ है जब यह मैं डिस्सिप्लेन के बात कर रहा हूं यह है कि एरलाइन्स अपने नंबर आप फैर्स को मॉनिटर कर रही हैं मॉडरेट कर रही है कि जिसका सीधा का सीधा फायदा यह हो रहा है एरलाइन्स को कि लोट फैक्टर जो है है 85 प्लास 90 परसन प्लस के ऊपर चल रहे हैं जब लोट फैक्टर जादा होते हैं तो सभावी के मुनाफ़ा जादा होता है इंडिगो लिस्टिट कंपनी है उसने अपने अक्टोबर डिसमबर के रिजल्ट बताएं कि 15 क्रोड का प्रोफेट पर डे का बनाया इंडिगो ने जबकि एपरिल जून कॉर्टर के अंदर में दोजर माइस के में 11 क्रोड का नुकसान किया पर डे का तो अब देखिये कितनी वाइल्ट स्विंग है यह कि 11 क्रोड पाती दिन नुकसान से 15 क्रोड मुनाफ़ा हो तो मैं शुक्रा जी से पूरी तरा से सहमत हूँ कि हमारी जो पेंच अब डिमांड है तो लोग विद वेंजेंस ट्रावल कर रहे हैं यह तुम डिमेस्टिक सेक्टर की बात कर रहे हैं जनवरी 2020 में हैं जोकि मैक्सिमम फ्री कोविड की फिगर थी चार लाग बारा हजार प्रसेंजर पर डे अब तो हम चार लाग 35 के ओपर पहुंच ग कराएंगे क्योंकि जनवरी 2020 में 3080 फ्लाइट प्रति दिन एवरेज डिपार्चर जुआ करते थे अभी तक हम उस संख्या पर नहीं पहुंचे हैं जबकि हम 25,000 पेसिंजर एक्स्ट्रा परडिट ट्रावल कर रहे हैं तो जब जनवरी मार्च के रिजल्ट्स आएंगे लोगों को ट्रावल करना अब पिंट-अफ फीलिंग के बार में तो मैं बताओंगा लेकिन ये बात सही है कि कुछ हैं जो लोग कर रहे हैं सीरिया सेटिसन हैं वो ट्रावल कर रहे हैं कॉर्टेट ट्रावल बढ़ गया है मैं ये भी कहना चाओंगा कि जब ये भारत जोड करेक्ट और नहीं सर आपने मिल्कुल सही का मेरे सामने बैलेंस शीट और की दिसंबर कॉर्टर में पंदरा सो क्रोड का प्रॉफित है और दिसंबर कीस में मातर एक सुटाइस क्रोड था पंदरा गुना बढ़ाया प्रॉफित और यह जेन्वेन डिमांड है आपने बाद जो पहले ही लखनों में यूपी इंवेस्टर में समिट हुई तो यह जो नई है यह कोई पेंटब निसे जन्वेन मेरे साल से आदमी कोई पेंटब डिमांड नहीं तो जाना पड़ता है तो इसलिए जा रहा हूं डिमांड जनरेट होई रही है बारगो जी एक चीज तो पक्क पर देखा गया है कि बहुत सारे विदेश से चाहे बारती हों चाहे वो भी आते हैं और जब वो इंडिया में आते हैं तो एक दो तीन डिमस्टिक अवश्य लेते हैं चाहिए शादियां अटेंड करने के लिए बिक वाट वेडिंग जिसको हम बोलते हैं वो भी अभी तो यह मेरे खार बहुत सारे फैक्टर से जो कॉंट्रिब्यूट कर रहे हैं मैं तो एज एरलाइन परसे वेल कमेट कि बहुत लंबे दौर से हम लोग एरलाइन डिफिकल दौर से गई हैं बंद हो रही हैं मुनाफ़न यह बना पा रही हैं लेकिन पिछले कुछ महीनों में गुद लोड फैक्टर्स गुद फैर्स सुभावे कैप प्रॉफित होगा तो अगर कोई वल्लिम रिल्टी आती है बाद में जैसे पैंडिमिक हुआ था बहुत सारे नुकसान हुआ वो शायद एरलाइन सेहन कर पाएगी जी अवे जी आप बहुत घुमते रहते हैं जब भी फोन करो तो आप पतला घुम ही रहें कहीं पे तो जो भी राजे शुकला जी ने कहा कि जो 60% आबादी है जिसको एस्पाइरिंग क्लास कहना में जादा पसंद करता हूं वहां पे रिकवरी है मेडिल क्लास तो खैर बढ आदनी के पास नहीं है क्या ग्राउन पर भी ऐसा है क्या थोड़ी तो रिकवरी है अनीवन वह दिख रहा है क्योंकि काफी सारी चीजें हैं जैसे आप देखें डेटा तो जो सस्ते वाले मोबाइल फोन हैं उनकी सेल कम थी पिछले तीन महीने में और ऐसा कि सेल क्यों गिरी मोबाइल फोन की और जबकि सबके पार रोजगार है लोगों को काम करने के लिए आदमी नहीं मिल रहे हैं एक मेरे को लगता है एक कम कंजंप्शन का इस तबके का एक रीजन मेरे को लगता है यह है कि आर बी आई ने फिंटेक कंपनी को काफी टाइट र देखेंगे और अभी भी जो आ रहे हैं वो सारे इस लाइन पे हैं कि बैंक्स को डिरेक्शन है कि आप डिरेक्ली लेंड करिए जो फिंटेक कंपनी हैं उनसे पोर्टफोलियो मत खरी दिये फिनांश जो एग्रीगेटर्स हैं उनको टाइट किया है कलेक्शन सिस्टम को बह मुझे लगता है एक उसका टाइमिंग का इश्यू है कि वो जो पैसा पहले मिल जाता था बी एन पील जिसको हम कहते हैं वो बी एन पील में काफी स्लोडाउन है अगर आप उसका डेटा देखेंगे क्योंकि आर बिया का बड़ा क्लियर डिरेक्शन है कि अब उन्होंने कहा है आर बिया की एक फिंटेख लेंडर की वाए हमीट बनांगे तो जो उस वाइट लिस्ट में हैं वही सिस्टम में एक्नेगे तो यह अवेलेबिलिती ऑफ ईज़ी क्रेडिड जो था एक तो व हो बहुत काम हो गया मतलब और को लेंडिंग भी अच्छे बहुत पर होती थी, 40-60% की इल्ड पर होती थी, वो भी नहीं मिल रहा है पैसा इसली, तो एक मुझे लगता है, एक ये रीजन है, कंजम्शन थोड़ा काम है, और दूसरा, जो लोवर लेवल पर है, अभी भी ये है कि जितना, एक इन्सेक्यूरिटी अभी भी है, कि चलिए अभी कुछ पैसे आने शुरू हुए है, तो ज़्यादा, बचाओ, थोड़ा बचा लो, क्योंकि अभी खर्चे भी आने वाले हैं, और ये लोग क्या, इन्फलेशन भी इन्होंने देखा, अभी थोड़ा काम हो गया, पर प्राइस इन्फलेशन बहुत था, और उसमें एक चीज़ हमने निरा जी नोटिस करी, जो महेंगी प्रोड़क्ट्स हैं, महेंगा साबुन, महेंगे चिप्स, महेंगे कोल ड्रिंक्स, वो लोगों ने डाउंट्रेड करके सस्ते वाले में चले गए, क्योंकि ये एक कमोडिटी प्रोड़क्ट है, आप ब्रैंड बोल सकते हैं, पर साबुन तो साबुन है, मैं नेसले का मैगी नहीं लूँगा मैं दूसरा जो मेरा लोकल ब्रैंड है सस्ता वाला वो ले लूँगा तो वो भी एक डाउन ट्रेडिंग भी हुई है काफी वाल्यूम में तो फिर इसका मतलब यह वागया का डाउन ट्रेडिंग हुई है तो वो जो गरीब आदमी पहले 15 पहला नहीं खरीट पाता था वो दस रुपाला खरीद रहा तो इसका मतलब कंजम्शन वहां तक गया और ब्रैंड के नंबर को इसलिए दिखता क्यों डाउन ट्रेडिंग करी तो वाल्यूम मैं यह काऊंगा कि वाल्यूम है मतलब जितना टन नूडल्स भीक रहे थे उतने यह टन जाएदा बिक रहे हैं पर वो उन कंपनीज को नहीं जा रहे हैं जो लिस्टेड है हर प्रोड़क का आप देखेंगे एक लोकल ब्रैंड है जिस गाउं में शहर में चला जाओं में एक लोकल ब्रैंड है यह नो डाइमंड में डाइमंड चिप्स करके आप गुजरा को थोड़ा पैसे बचा लें वॉल्यूम उतना ही कंज्यूम करें और यह दूसरा एक बड़ा फणी मैं आपको बताऊंगा हमें एक इनर्वियर इंडस्ट्री देखते रहते हैं तो डॉलर लक्स उसका इंडेक्स भी है उससे लोग अंदाजा लगाते हैं कि इकार्णी कैस इसलिए इसलिए तो लोगों ने उधर भी डाउंट्रीड ले लेंगे वाई क्यों हमको यह नो बड़े सेलेबिरिटी और एंटेट ब्रैंड लेने है तो मुझे लगता है वो जो एक तबका है वो एक थोड़ा समझदार भी है एक थोड़ा जब किल्लत होती है तो अपना ह कि आपको ऐसे दिखता है कि वहां पर लोगों के सामने बिल्कुल काम नहीं है टैक्सियां खड़ी है कोई बैठने वाला नहीं है रेस्टों खाली पड़े है खाना नी बन रहा है शेफ इदर घूम रहा है ऐसा सिनर्यों मैं जाना चाहूंगा ऐसे शेहर में क्योंकि जिस शेहर में मैंने यह मैंने नहीं देखा इसलिए मैं कि वाल्यूम कंजम्शन में कोई प्रेशर नहीं है तोड़ी डाउंट्रेडिंग हुई है जैसे राजे जी ने का जो लोवर 30% के लोग है उन्होंने उपर वालों ने तो भी नहीं करी है मतलब वो तो खुले आम तो उस तरह के और जो एक्सपेंसिव फोन से अभी वन प्लस ने लॉंच किया अब सोल्ड आउट है तो उस तब के कि तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और मुझे नहीं लगता कि किसी को किल्लत है काम के किल्लत नहीं और समान भी क्राय लेकिन इसको समझने के लिए थोड़ा और एक बार चलते हैं सर्दाना जी के पास सर्दाना जी थोड़ा यह बताईए कि सब अमीरों की ग्रोथ हो रही है क्या तेतालिस पैतालिस करोड़ों वाले फ्लैट डिल्ली अंसियार में कंपनी ने बेचे हैं और नाइट महेंगे मकान मैं तो हीरन दानी जी सेक्शर शों करता है कि टू, थ्री, फॉर, फाइब बेचे के ना सिर्फ बिग रहें में तो दाम भी बढ़ा रहा हूं उनके और इस सारे बिल्डर वेसा करें तो यह जो यह एक आलोशना है इसमें कितना दम है क्या वाकई एक ऐसी एकॉनमी हम लोग बनते जा रहे हैं जहां पर सिर्फ भारत बदल गया है कि हर लेवल पर बदल वाया है लोगों के बदल में बदल वाया है काम करने के तरीके अज एक्स अब फॉस लाइव एक्जांपल देता ह। आप अपने कॉले टाम को याद करिए की आप जब कॉले जाते थे से अध्य省 नागिज हाथ चुटियों में घर जो engineering कर रहे हैं, medical कर रहे हैं, IIT कर रहे हैं, IM में पढ़ रहे हैं या किसी भी professional college में हैं, कितने बच्चे आपको दिखे होंगे जो दिल्ली से चिन्णाई भाही train गए हों या दिल्ली से बॉंबे भाही train गए होंगे होंगे ट्रेन का डिस्टेंस अब मैक्सिमम ओवरनाइट हो गया, इसके आगे अगर होता है, तो लोग कहते हैं, यार भाई, यह सले जाओ, क्यों टाइम वेस्ट करना है, क्योंकि डिफरेंस क्या है, लोग आज कंपेर वो करने लगे, अगर मैं ट्रेन बुकिंग भी करता हूं, तो स्पेंडिंग पावर, हर एंगल को रिएसेस किया है, यह हमें समझना होगा, यह सरफ हिस्टोरिकल, त्योरिटिकल चीजें नहीं रही है, दूसरा, हिंदुस्तान एक सो चालिस करोड का देश है, और इसमें आप कंजूमर्स को दो कैटेगरी में आसानी से बाट सकते हैं, एक है शो आफ कैटेगरी, जिसको गाड़ी नहीं चाहिए, उसको डिखाने के लिए गाड़ी चाहिए, आप समझे इस बात, एक आदमी जो अपनी लाइफ में सक्सेस्फुल है समाज में, आपके कलीग, आपके रिष्टेदार, आपके फ्रेंड, आपके गाउवाले, आप सक्सेस्फुल है, आप कम जाते हैं, जब आप किसी हाई-end एड्रेस पी लेते हैं, चाहिए उसमें 90% लोन हो, सवाल ये है कि एक एस्पिरेशनल वेल्यू है, शो आपके, दूसरी तरफ है वेल्यू बेस्ट कस्टमर, जिसको आप वेल्यू ओर्येंटिड कस्टमर बोल सकते चिप्स खाना है ना, बच्चे का बढ़ डे पाटी है, बटा चिप्स आजाएगी, लेकिन क्या ब्रैंडिड चिप्स आएंगे, जो ब्रिठ नहीं है, मेरे महले में जो हलवाई है, मेरे खियाल से वो ब्रैंडेड चिप्स से अच्छा ताजा चिप्स देता है, इसमें तो एक मारा उनको लगता है कि मैं ब्रैंड इड लूँ या लोकल लूँ जब आपको डिस्प्लेई करना है तो कौन से थैली के साथ आप डिस्प्लेई करते हैं तो महले वाले से बोलो यार चार पैकेट दे दो 2200 ग्राम के जितने में 100 ग्राम आता है ब्रेंड़िट कहने का मतलब जाए समाज assess कर रहा है लोग intelligent हो रहे हैं एक तरफ जिनके पास पैसा है वो चाहते हैं कि समाज उनको accept करें कि they are successful उसके लिए they have to display their wealth in various manners दूसरी तरफ वो consumer base है जिसकी need है जो अच्छा खाना चाहता है अच्छा सब कुछ करना चाहता है लेकिन शोफ नहीं करना चाहता जरूरते पूरी करना चाहता ब्रैंड पर पैस्टा वेस्ट नहीं करना चाहता वह अपने experience लोगों से समझ के social media के reference से friends से पूछ के अपने decision बदल रहें सबसे अच्छी बात क्या है जो आप MSME की बात कर रहें सब्सक्राइब अग्जामपल दिया अंडर गार्मेंट से एक समय था जब ब्रैंडेड और अन ब्रैंडेड की quality में बहुत ज्यादा डिफरेंस आज हकीकत यह है कि बड़े बड़े ब्रैंडेड भी तो वहीं से बनवाते हैं जहां से अन ब्रैंडेड बनवाते हैं फिर स्टीकर का फरक है कंश्यूमर शुरू में डरतावा लेता है लेकिन जब वो क्वालिटी देखता है मैं आपको अपना एक्जामपल देता हूं कि मैं 500 रुपए के सौक्स लाता था आज आप ऑन-लाइन चले जाए 59 रुपए में सौक्स मिलता और डाइसो से जाना अच्छा है यह आप एक्स् कर दिए कि आज कंश्यूमर के पास क्लारिटी है कंश्यूमर के पास रेटिंग है इक्समें करता जी सब्सक्राइब कर देता क्या फिर यह जो के शेप रिकवरी है इसकी आलोचना नाजाइज है नहीं करनी चाहिए क्योंकि एक्स्पीरिंस अलग है और हमको देखने के तरी सब्सक्राइब करें जिस दिन मेरी इंकम 15,000 हो गई उस दिन मैं अपना बिहेवियर को बहुत ड्रास्टिकली बदलूगा तो जो आप खेशेप रिकवरी की बात कर रहे हैं वो लोग है जो लोग साइड ग्राफ जा रहा है जिनकी इंकम थ्रेशोल से नीचे है तो वो तो डा सब्सक्राइब करें जो हमें देखना पड़ेगा कि थ्रेशोल्ड बदलते वे समाज में क्या दूसरी बात बहुत सारे अर्बन सेंटर्स में आप देखोगे सेविंग वर्सिस स्वेंडिंग यूथ बिहेवियर इस नॉट सेविंग औरियेंटेट तो यह आपको देखना पड़ेगा डियर प्रेशर का रोल है ई-कॉमर्स का रोल है बाकी एस्पिरेशनल वैल्यू है एक तरफ और दूसरी तरफ सर्वाइवल की बात है और 140 करोड में आप समझ लीजिए कि के शेप में अगर आप 30% लोग भी मानते हैं सर्वाइवल के लिए तो सब 50 करोड हो जा लोग सुनते स्टार्टम में खासता और पर बहुत ले आउफ हुए आई-टी कंपनियों में हुए क्या यह कॉंटेक्स में देखना चाहिए यह एपसलीट में बाई इन्होंने 2000 निकाल दिये 4000 निकाल दिये विपर वाले कि 46% का पेकट लोगे तो जोइनिंग कराएंगे कि संदर में को देखना चाहिए देखे क्या है कि अगर मैं आपको थोड़ा सा कॉंटेक्स तूं इंडस्टी के परस्पेक्टिव से तो आज से कोबिट से पहले तक अगर आप देखे तो यह जितने प्रोफेशनल वॉर्ड या और्गनाइजेशन थी यह सारे के सारे रिस्ट सबसे ज़्यादा ग्रोफ हुई है यह टेक्नोजी कंप्रीज के और स्टाटप के हुए हैं सबसे ज़्यादा ग्रोफ हुए हैं भर-भर के कंप्रीज ने पैसा लगाया है घ्लोबल फर्णिंग आई है हमारे और इनोबेशन हुए हैं यूनिकॉंस बने हैं और लोगों को स अगर आप ओवराल मारकेट में देखें तो जब जैसी कोबीड हिट किया हर इकॉनोमी में इंडिया हो यूस हो जितने भी डबल आउट मारकेट है सबने मनी इंफ्यूज किया एकॉनोमी के अंदर में पैसा डाला उनोंने और उसकी वज़े से इंफलेशन बढ़ा बड़ लोगों की जो फॉस्ट वान यह दो झाफी हुई उसमें काफीर यॉसमें क्यूंट नहीं था ट्रैबल नहीं था आउसाइड कोस्त रह से काम कर रहे थे के बात में कर रहा हूं और उसके बाद जैसे जैसे मार्केट होता गया वह जो सेविंग था वह इंवेस्मेंट में कनवर्ट होने लग गया चाहिए इन फॉर्म आप कंजूमर डूरेबल से कार है है रियल स्टेट है ट्रैबल है हॉलिडेज है लोग स्टेप आउट कर रहे हैं वहां कनवर्ट होना सुरू हो गया आज की डेट में यह जितनी बड़ी-बड़ी कंपनी आज की डेट में भी हाइवरीड है रिमोट है अब यह चटनी तो यह है कि एक 2022 में एक ऐसी सिच्वेश सब्सक्राइब करने से कुछ होगा नहीं कर लो पता नहीं लाइप में क्या होगा नहीं होगा यह तो एक माइंसेट चेंज है अलावा जो अर्णिंग हुई लोगों की प्रटिविटी बढ़ी बढ़ी ट्रैबल पर टाइम रिडियुस हुआ रिडियुस हुआ प्रेशर थोड़ा रेडियुस हुआ मेट्रो से टू ट्री सिटी के तरह लोग गए तो बहां पर जो स्प्रेड हुआ इससे ओवर ओल एक ग्रोथ मिली है मार्केट को अब मैं अगर मैं आ जाओ कि करेंट मार्केट सिनेडियों में जो ले ओफ चल रहे हैं लेकिए यह ले मार्केट को सर्विसेज प्रोवाइट करती है आज की डेट में यूएस की एकॉनोमी स्लोडाउन हो गई है काफी ज़्यादा वहां पर हाइरिंग से थोड़ा रेडियूस हुआ है ओव्यसे बहुत नैचुरल है कि डारेक्ट इंपक्ट होगा इंडिया के मार्केट पे इन सारे सिनेरियों को अगर आप देखे हैं तो कंजूमर बिहेवियर मार्केट के डिमांड के परस्पेक्टिव से बढ़ा क्योंकि लोगों की डेर गुना-दोगुना हो गई और उसको इंक्रीज ले रहे थे उसी कॉंटेक्स ने ले लेके जा रहे थे बिल्कुल हॉस्पिट पांच परसेंट लोगों को ले आफ कर दिया एक दों इंटरनेशनल हेडलाइन बन गई लेकिन उसके अंदर जाकि कोई यह नहीं बताता कि कोईट दोरह साथ लाग लोगों की हैरिंग की थी उन्होंने तब आपने क्यों नहीं बताया था कि अपनी छमता के दूना इन्हों हाइर कर लिया है अब उसमें से 20,000 निकाल लिये तो हम हेडलाइन बना रहते हैं यह बहुत लोग निकाले हैं यह मैं भी लेटस तीन दिन पहले मैंने डेटा बला तो बहुत सर्प्राइजिंग लगा कि कि इतनी गलत कॉंटेक्स में आप चीजों को रखते हैं जैसे राज राजे जी एक सवाल और समझाएए फिर आप हमें क्या यह जो इस तरह की रिकवरी जो इस समें ज्यादा एबरेशन के साथ हमें दिख रहे हैं इसको आलोशना करने कोशिस कर रहे होती रहती है यह क्या हमेशा नहीं थी पहले नहीं होती थी कि पहले हमेशा मर्सडीज का र आरकी उसको कोई चलाता भी तो पी उसके रिपैरिन भी करता है उसके गेराज की सर्विसेस भी कोई देता है उसके गजराज की सही हो रही है तो जो क्या यह प्रिटल डान हों कि नीचे नहीं जा रहा का इंप्लॉइमेंट में कि नीचे वाले लोग एक बार कार ख़ड़ी तो कभी हवाई नहीं भराएंगे उसमें तो वह नीचे जॉब में क्यों नहीं कर दिखता हम लोग देखिए इसको अगर हमें कहेंगे तो बड़ा ही केवल बाटम 20 परसंट लिजिए टाप 20 परसंट लिजिए केवल हमें तीन आकड़े हम देते हैं जो की फैक्चुली सर्वे और रेजल्ट से आया है यह कोई जैसे इसमें कोई ऐसा नहीं खाय पोथिकेशन है आपका कोवीड से पहले बाटम 20 परसंट के पास 7 परसंट इंक हुआ जैसे कह रहे हैं कि यह नीचे पहुच रहा है कि ट्रिकल डाउन हो रहा है काफी हद तक हो रहा है आपका जब कोवीड आया तो समय बाटम में यही 7 परसंट घट करके 3 परसंट हुआ और आपके टाप वालों के 45 से बढ़ करके आपका जाय करके 54 परसंट हो गया मनें रिच जैसे इंकम की बाद के 100 रूपया इंकम है तो कोवीड के समय 54 रूपी जो है टाप 20 परसंट के पास थी केवल तीन रूपया आपके पास बाटम करें रिकवरी 2023 में जो अभी हम लोगों के डेटा आया है यह 3 परसंट फिर बढ़ करके 5 परसंट पर पहुची है अभी अभी माने जो पहले जो जितना था कोवीड से पहले अभी उसमें भी अभी 2 परसंट का डिफरेंस जा रहा है और जो आपके टाप वाले हैं उनमें कमी आ रही तो माने मिडिल लेवल पर इसका डिस्टिबूशन जादा हो रहा है और इसका बड़ा सिंपल सा एक्चुली ल इस इस मॉल्टिपल फैक्टर लोग घर में बैठे हुए थे चाहिए वो सर्विस में थे चाहिए घर में बैठे हुए थे ट्रैवल थे असारत सब कुछ यह चीजे लोग घर से सब कुछ मैनज हो रहा थी वन आफिस भी ट्रैवल कोवीड कनाते बंद था अब क्या होगे तरफ खुल गया तो आपके हाउसोल वाले जिसका भी देखिए एक्जामपल दे यह अभी आपका गवर्मेंट सर्वेंट के लिए लटी सी का देखिए इनको मार्च तक खतम करना है लटी सी जिनका अगर मार्च में खतम हो रहा है सब लटी सी पे जाएंगे कौन दे रहा ह आपको दूसरा जो चीज है कि अगर आप इसमें देखें कि जो पहले आनलाइन मीटिंग होती थी सब इतने दिनों से बैठे हुए तो कम सकम आप यह अपार्चुंटी है सबके लिए कि एक बार मिलो सबको जानो बहुत सारे अपॉइंटमेंट उस समय ऐसे हुए हैं प्रा सब्सक्राइब करें दूसरा जो आप कार कार को अगर हम करते हैं मेजारिटी जो है मेडिल क्लास और रिच के पास 80 परसंट जो 80 80 90 परसंट इवन सेकंड हैं कार के ओल नीचे है यार छोटी वाली कार अब इसमें देखें कोविट कनाते लोगों ने पोस्पोन कर दिया था इसलिए पीपल आर ट्रेवलिंग जब इधर उधर नहीं जा रहा है तो गारी खरीत के क्या करें घर पर रखने के लिए कोई खरीते कर नहीं रिच करीत क्या करें जब घर बैठे हुए अब क्या हुआ इच पॉस्पोन हुए थी यह जो अभी डिमांड आ रही पर्टिकुल लोग नहीं खरीते हैं इसके कई फैक्टर है लोग डिमांड है तो आपका जब किसी कर दस साल पंदरा साल हो गया है अगर दिल्लीम जैसे तो क्या करेंगो उसको चेंज करेंगे जो भी कार उसे अपग्रेड करेंगे तो तीसरा चीज क्या है जो यह स्लगिस मार्केट बना सब कंपनी का कंपनी आल्स सप्लाही और सप्लाइ आलसो कम अवे दिलाट एमलाट अफ रिलीप आसभी कुंछ उन्हों नहीं जोंक दिया है कि यह का कुछ लोग इस पर कमी है इस पर कर दो सेकुन ह brain remember कुल मिला के गाड़ी चल पड़ी है और उसके ना जी एक ही चीज आपको मैं बताना चाह रहा हूं आपका जो बाटमाफ पिरामिड है आपको बताएं बाटमाफ पिरामिड जो उस समय किया गया था उनका सबसे बड़ा जरूरी क्या था कि डियूरिंग डाट पीरियेड यह म बाटमाफ पिरामिड में मोसली अगर देखें कि चालीस परसंट में यह आपके पेटी टेडर थे चोटे-मोटे ब्यापारी थे एसंद लोग थे और जैसे एक रहता है कि छोटे-मोटे जैसे दुकान वाले हैं या आपके इसमाल और मार्जिनल फार्मर हैं यह सब लोग ज सब कुछ उसके नाते क्या हुए इनके जो रिसोर्स थे अर्निंग के इवन लोग बेश दिये थे अभी क्या रिकवरिम कर रहे हैं जितना खाने से उनका बच रहा है आईधर दे आर पेंग वाट थे हैव अलड़ी अच्छली कंजूम्ट सेकंड तिंग इस उनको एक मैंट सब्सक्राइब करेंगे इस उनका पुराना कमफर्ट जोन नहीं आएगा वह आपको एक स्पेंडीचर में एक स्पेंटार वालों से अग्जैक्ली उन्होंने में यही बताया कि रूरल इलाकों में लोगों के पास या छोटे शेहरों में पैसा आ रहा है लेकिन वह अभी से सब्सक्राइब करेंगे तो इसा नहीं उनके पास पैसे आही नहीं रहे है वह एकदम डेस्परेट सिचुएशन वह नहीं है एक्जैक्ली यही बात आप भी कहा रहे हैं कि वह जिसने अपनी दिक्कते दिखी वह कंफर्ट जोर में और फिर एक सब्सक्राइब को एक और सब्सक्राइब करेंगे बहुत इंट्रेस्टिंग मोड पर आये कि यह यह कैसे समझा जाए इस पूरी सिचुएशन को बहुत छोड़ेस ब्रेक बाद तुर्ण आता हूं वापस Do You Know में आज हम बातचीत करने वाले हैं पेंट स्पेस की मेगा कंपनी बर्जर पेंट्स के बारे में दरसल बर्जर पेंट्स से जुड़े हुए कई सारे इंट्रेस्टिंग फैक्ट हैं लेकिन सबसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट पहले तो इस कंपनी के नाम के साथ ही शुरुआत करते हैं पर इस company का जो नाम है वो company के actual owner Lewis Berzer के नाम पर लखा गया था 262 साल पहले इस company की शुरुवात हुई थी और ये company जर्मनी से शुरू हुई थी और धीरे धीरे multiple acquisitions और mergers के थू होते होते यहां तक की स्थिती भी पहुँची है इसके अलावा कुछ interesting fact में ये भी है कि ये दुनिया की चौदवी सबसे बड़ी paint company है एशिया की चौदवी सबसे बड़ी paint company है और भारत की दूसरी सबसे बड़ी paint company के तौर पर शुमार है और करीब-करीब 15 से लेके 20% के आसपास का market share अपने space के अंदर command करती है हला कि जो leader है उसका half market share लेकिन फिर भी company का एक strong market share अभी भी command करती है बड़ीर paint इंडिया में करीब-करीब 99 साल पहले से काम काज कर रही है और एक interesting part ये भी है कि 99 साल पहले इसका नाम था Headfield India जिसके साथ इसने शुरुआत की थी Kolkata में और वहां से धीरे धीरे फेर बदर होना शुरू हुआ Hero Moto Cop, Royal Enfield, Ashok Leland, Tata Motors, TVS, Yamaha, साथी साथ Hero Group, Honda Group, Bajaj Group इस सब वो groups है जो की बर्जर पेंट का पेंट यूज करते हैं और अलग अलग vehicles जो हैं कंपनी के वो इन प्रोड़क्ट जना बर्जर की प्रोड़क्स के जरीए आप market में देख भी पा रहे हैं साथी साथ एक interesting fact ये भी है कि एक समय पर बर्जर पेंट को शुरी विजय मालिया ओन करते थे जबकि उनके father विठल मालिया ने multiple acquisitions के थूँ इस company को भी acquire कर लिया था और लेटर और विजय मालिया साब ने इस company को एक अच्छे handsome profit के साथ करीब करीब 66 million dollar के profit के साथ इस company को existing promoters को बेचा तो ऐसे multiple acquisitions and takeovers पिछले 99 साल की history में बर्जर पेंट के अंदर आपने देखे हैं साथी साथ तो बर्जर पेंट के साथ कुछ और interesting तथियों में से ये बांगलादेश की सबसे पुरानी और साथ सबसे बड़ी paint company के तौर पर शुमार है और करीब करीब 50% से जादा का market share ये paint space में बांगलादेश के अंदर कमांड करती है एक interesting fact ये भी है कि Nigerian stock exchange पर पहली paint company अगर कोई list हुई थी तो वो थी बर्जर paints और ये करीब करीब 50 साल पहले Nigerian stock exchange पर list होने वाली आप से रोचकता थे कि ये दूट है कि स्वागत एक बार फिर से आपका आवाज अट्डा में और आज हम बातचीत कर रहे हैं के शेप recovery की एक तरह बहुत जबरदास growth दिखती दूसरी तब नहीं दिखती तो उसकी लोग अलोशना करते हैं हम इसको समझने कोशिस कर रहे हैं बारगों जी मुझे आप से एक दिम छुट-छुट जवाब चाहिए सीजा सवाल क्या यह जो growth हमको दिखी है कि लोग ज़ादा travel करते रहेंगे और growth की उपर कोई शंका की बात नहीं है क्योंकि अगर हम देख रहे हैं कि इस high fares के उपर में इतना load factors और number of passengers travel करता है तो खली एक मिनिट लिए analyze करें हम कहें कि अगर fares 10% drop करते हैं तो कितने और passengers जो कि इस समय effort नहीं कर पा रहे हैं और travel नहीं कर रहे हैं या defer कर लें वो भी travel करेंगे तो क्योंकि हम लोग year 2000 pre-covid की बात कर रहे हैं उसके comparison में कह रहे हैं कि यहां भी 5% समय ज्यादा passenger travel कर रहे हैं उस भी 2020 के मुकाबले में लेकिन यह जो पिछले दो सान थे इसके भी तो growth है लोगों ने जैसे कि अन्य पैनलिस्स ने बताया कि even during covid there were people who were saving money investing money अब उसके बाद में ट्रावल कर रहे हैं और यह पूरा का पूरा होता है को ट्रिगर होता है ट्रावल करने के यह और यह ट्रिगर अवेलिबल है और लोग ट्रावल करेंगे मेरे को पूरा विश्वास है कि जैसे Indigo fleet expansion कर रहा है Air India करने वाला जो रोके तो इन सब का सीधा analysis किया है market research किया है professionalism है उसके अंदर में जी तो let's take it for granted the growth in aviation industry is here to stay बिल्कुल अब अब जैसे Tata Group ने इतना बड़ा order दिया है और भी company सुना जा रहा है तो अगर roughly मान लेंके अगले 10-15 सालों के लिए 1000 विमान आएंगे तो 15-12-15 लाग करोड के हैं तो कमसे हम 25-30 साल की विजुल्टी तो आप देखेंगे तो तब ही तो आएंगे इस सारी सि जो domestic investors हैं हमारे वो चिंतित नहीं है जो बलकि मैं देख रहा हूं जिस तरह से investors का confidence है बहुत belief है इंडिया की economic growth पे अगले 5-10 साल के लिए और वो ऐसे investors हैं जो अपना खुद business करते हैं तो उनको confidence है business का खुद का देख रहे हैं दूसरे का देख रहे हैं I think थोड़ा जो selling आ जाता है यह जो technical factors है थोड़ा market को ऊपर नीचे करते रहते हैं पर long term story जो है इंडिया की वो तो कोई doubt नहीं करेगा कि जिस तरह से चल रहा है economic growth और हर segment का growth चल रहा है तो उसमें कोई slowdown होगा तो जो investors का पैसा market में आएगा capital market तो बहुत important है economic growth के लिए, vibrant capital market बहुत जरूरी ह और मुझे लगता है जो regulators ने उन्होंने काफी काम किया से भी RBI ने मिलके कि इनको हम और vibrant करें लोगों को आने दें हर एक को participation का मौका मिले तो उसका impact देर सभीर आएगा पर मैं ज्यादा चिंता नहीं करता मुझे लगता है कि अच्छा है market अगर नहीं चल रहा आपको एक opportunity अगर आप fund manager को है तो optimism के बिना इंडिया पर bullish नहीं है आप तो फिर कैसे पिसा बनाएगा बिलकुल और वो तो दिख रहा है हमारे आसपास और सारे panelists है सब experts हैं मैं जितना सुना मुझे तो एक ही तरफ से निकल रहे है कि यह consumption अच्छी हो रही है हर तपके से हो रही है तो अगर इतनी robust, vibrant economy है और नई initiatives है, ONDC अभी आएगा, UPI है तो क्या problem है? मुझे नहीं समझ में आता है कि क्या किसी को doubt होना चाहिए या डरना चाहिए? सदाना जी मैंने, मतलब मैं almost हर हफ्ते कम से हम पाँच कंपनियों के management से बात करता हूँ, मतलब रेरली मुझे कोई FMCG को छोड़ दें, तो किसी ने ये complaint नहीं कि कि उनकी volume growth में थोड़ी बहुत दिक्का दिकरें, जो कि राजे जी ने बहुत ही अच्छे से explain किया है, लेकि अपने assessment हैं, let me share with you, अभी थोड़ी दर पहले हम बात कर रहा थे start-ups की, देखिए आप dot com के time पे चले जाएए, मैं बहुत सारे start-ups से deal करता हूँ, मेरे पास 40 laboratories हैं, हर तरह के scientist हो से deal करता हूँ, majority of start-ups क्या है, और ये देखिए कि start-ups में, अगर आपको start-ups का success rate लेट देख पाइल होते हैं, मतलब नए idea जो start-ups लेके आया है, वो 26,000 है, suppose we take it as a 10%, बाकी 20% और जोड़ लीजिए, जो efficiency improvement करेंगे, patent नहीं है उनके पास, अगले पास 10,000 और जोड़ लीजिए, जो location specific होंगे, utility specific होंगे, वो हो जाएगा, majority of start-ups, अगर आप बहुत critical और honestly उसका assessment करेंग they were only looking at valuation game, लेकिन जिस तरह से IPOs और start-ups burst हो रहे हैं stock market में, उससे बहुत कुछ बदला है, और ज्यादा तर start-ups पिछले दो साल में ऐसे मिले हैं, जिनकी working capital खतम हो रही है, शिर्फ आप बना के start-up नहीं चला सकते, कितने start-up हैं हिंदुस्तान में, जो material science पे काम कर रहे हैं, कोई मतलब glass industry में काम कर रहा हो, या metal industry में काम कर रहा हो, या textile में काम कर रहा हो, आपको बहुत कम मिले लिए, अगर वो start-up है तो वो survive करेंगे, क्योंकि वो material handling दर रहे हैं, जो सिर्फ साइबर स्पेस में operate कर रहे हैं, एक बात ध्यान रखिएगा, IT technology in one way मैं पिछले 20 साल से कर रहा हो, इसे self-defeating technology, आपने एक समय पूरी skill सीखी थी, website बनाने की, Facebook आया, वो पूरा sector खतम हो गया, कहने का मतलब क्या है, कि जैसे ही नई technology आती है, पुराना एक डम outdated हो जाता है, उसमें माली जीए, 2-4-5 लाख लोग लगे होते हैं, उनमें से 10-20% छोड़ दीजिए, पाकियों की नौकरी पे खत्रा हा जाता है, अगर वो अपने आपको re-skilling नहीं करते हैं, और नई technologies need less people, self-learning concept है technology का, इस बात को भी हमें ध्यान रखना होगा, तो हम अगर start-up को ये समझ रहे हैं, कि वो सारी problem का solve करेगा, तो आपको बहुत careful होना चाहिए, क्योंकि मैं अपनी जेब का किसी का पैसा नहीं, इन्वेस्टर का पैसा है, तो फेल रहे हैं उसमें, तो ये situation बहुत critical है, हमें logical होना पड़ेगा, ये सदान सर्व मैं आपको रोक रहा हूं यहां पे, माफी के साथ, लेकिन ये बहुत महत्मूर विशा है, मैं भी इस पे थोड़ा critical हू और valuation में था, किसी ने ये नहीं सोचा कि आप एक already research चीज का use case इस्तेमाल कर रहे थे, और एक जटके में आप disruption में खतम हो जाएंगे, जो कि हुआ है, इस पे सर में अलग से पूरा चर्चा करूँगा, जो कि बहुत जरूरी है क्योंकि start-up culture हमारा जो है, जिसको हम सेलिमेने कर रहे हैं, उसमें बहुत serious questions खड़े हो रहे हैं, लेकिन बहुत समय हमाय काम है, गोल साब मुझे बहुत बंसंचे में बताइए कि जो जॉब मार्केट के तस्वीर 2023 में कैसे रहने वाली है, लेकिए 2023 में जॉब मार्केट हमारी country में बहुत ज़्यादा negative impacted नहीं होगा, दो या one third की cost पे work करने वाली organization है, चाहे export of services है, product है, technology के लोग है, analytics के लोग है, IT, ITS है, यह बहुत बड़ा segment है, number two में जो local connections है, e-commerce के त्रू में, आज गाउं गाउं तक आज के date में delivery system, logistic system के त्रू परड़क पहुँच रहे हैं, तो end consumer तक लोग जा रहे हैं, तो market में यह है कि बहुत जादा जो, जो एक employee को, एक individual को 5 offer मिल रहेते हैं, वो definitely नहीं होने वाला है, 2023 में, हाँ, लोगों को लेकिन job जरूर मिलेगी, लोग job change कर पाएंगे, जो बच्चे college और engineering और management colleges से आएंगे, या ITI से आएंगे, उनको भी job मिलेगी, सिर्फ individuals को अपनी expectations align करके रखनी कि उनकी salary expectation क्या है, देखिए आज की date में एक बहुत mismatch होता है, educational institute से बच्चे से आज की date में, आर दस, पंद्रह से बीच लाग रुपे तक ले लेते हैं, उसको दो साल का या तीन साल का, चार साल का professional course कराने के लिए, कम से कम दो लाग ले लेते हैं, तीन लाग ले लेते है अब उस बच्चे की और family के expectation बढ़ जाती है, कि हमने इतने पढ़ाई में खर्च किया, तो आगे कम से कम इतना और इस से ज्यादा तो पैसा मिले, market उस चीज़ को support नहीं करता है, क्यूंकि आज की date में जो बच्चा trained होता है, वो industry के हिसाब से train नहीं होता है, तो overall देखे, में हम लोग देखते हैं, जो companies हमारे पास आती है, उनको पूरी दुनिया में, बड़े बड़े देश, छोटे देश, हर साइज के देश में, जिस technology के लोग, जिन functions के लोग नहीं मिलते हैं, वो लोग हमारी country में मिल जाते हैं, चाहे हो हमारे यहां trained होए है, या बहार ट्रे जो आपका हाइरिंग वाला सेग्मेंट हैना सर, employment वाला, इसमें भी बज़ेदार बाते हो रही हैं, जो कि एक लिंदी discussion मांगती हैं, एक तो आपने का skill set और demand का mismatch, दूसरा कि जो लोग आ रहे हैं, उनकी quality कितनी employable है, क्योंकि अब बहुत ज़दा machine learning और AI की तरफ लोग ब बात होनी चाहिए, ये भी एक अपने आप में बड़ी समस्या, बंद कीजारी, इसलिए साथ हो सकता, भी पुरुन काओ कि 60% कट लो तो जोइन करो, तो खेर ये ये इशू हैं, आज हमने जो चर्चा की कि जो growth हमको दिख रही है, वो उसमें कितनी reality है और कितनी case shape और aspiring class के बीच में division हो रहा है, और क्या इससे बहुत बड़ी एक चिंता convert हो रही है, ये क्या, ये समझने कि हमने इस शो में कोशिस की, जिसमें राजेश जी ने बहुत ही scientific तरीके से हमें ही समझाया, और अपने अपने experience है, सारे लोग अपने अपने शेतर के विद्वान लोग है, तो हमने समझने की कोशिस की कि ये देश इस वक्त किस तरीके से हो रहा है, और अब आप जो इस शो का नाम है कि इस तरक्की को क्या नाम दो, मुझे लगता है समझने के वादा, आप लोग खुद अपने अपने इस तरक्की को नाम दे सकते हैं, बहुत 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 शुक दू यू नो में आज हम आचीत करने वाले हैं देश की ना केवल बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी टू वीलर कंपनी हीरो मोटो कॉप के बारे में दरसर इस कंपनी की शुरुवात तो आज से 50 रादर 66 साल पहले शुरू हुई थी और जब यह शुरुवात हुई थी तब यह कंपनी साइकिल के कारोबार में काम काज करती थी और एक समय में देश की सबसे बड़ी साइकिल मेनफैक्चर के तौर पर भी इसका नाम शुवार ह हुता था तो वहां से जर्नी शुरू हुई और धीरे धीरे करके हीरो मोटो कॉप ने बाइसिकल से आप मोटर साइकल की तरफ फोरे करते हुए दिखाई पड़े को इंटरस्टिंग फोर अगर आखडों की बात की जाए तो हीरो मोटो कॉप दुनिया की सबसे बड़ी मोट साइकल मैनुफाक्चरर है और करीब करीब 40 से ज्यादा देशों में इस कंपनी का कामकाज है एक इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि दुनिया भर में जितनी भी टूवीलर मोटर साइकल साब देख रहे हैं उसमें से आधी की जिम्मेदार हीरो मोटो कॉप है तो इस तरह का लार्ज स्केल इनके एक्सपोर्ट को लेकर यानके प्रोडक्शन को लेकर आप देख रहे हैं साथी साथ एक बड़ा इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कई साल पहले जब हीरो और हॉंडा का एक जेवी हुआ था तो दरसल हीरो ग्रूप ये जेवी करना चाहता था टू dwaakर ग्रूप के साथ उसी साल हॉंडा ग्रूप ने एक टाइवप और किया वो टायप 타 screw ru को लेकर और वो टाइवप हुआ था किल एक लॉआस्कर ग्रूप के साथ जिसके बाद देश को एक किलोस्कर की काइनिटिक हॉंडा के नाम से एक स्कूटर भी मिली ते एक इंट्रस से पहले एक hero motocop ने cd90 भी लाँज की थी और एक समय पे hero group के जो chairman थे उन्होंने ये भी bet किया था कि वो 100 km पर लीटर के एक engine के उपर भी काम काज कर रहा हाला कि धीरे-धीरे settlement होते होते कहीं उन्होंने सतर से असी किलोमेटर पर लीटर के आसपास तक का एक एवरेज वाला engine बनाने का भी एक काम का शुरू कर दिया तो इस तरह का Mars Research and Development Company विट टाइम करती हुए आई है अच्छा इसके अलावा कुछ और interesting facts के अगर बात की जाए तो hero motocop करीब करीब 9500 two wheeler प्रती दिन बनाती है और साती साथ हर करीब मिनट के तौर पर हर प्रती मिनट में रफली साथ motorcycle hero motocop की production line से गुजरते वे आपको दिखाई पड़ेंगी तो जब हम बाचीत कर रहे हैं तो इस बाचीत बाचीत के दौरान ही करीब करीब 21 hero motocop की जो bikes है वह आपको production line से उतरते में दिखाई पड़ेंगी इतना ही नहीं hero motocop का IPO करीब 37 साल पहले आया था और एक interesting part ये भी है कि वेलेंटाइन्स डे के दिन company का जो IPO है वो खुला था साथी साथ पिछले दो दशक में यानि कि आखरी जो company का bonus और stock split था वो 21 साल पहले दिया था और 21 साल में पिछले 21 साल में यानि कि आज 2022 तो 2001 से लेकर अब तक company ने कोई भी bonus और stock split नहीं दिया है तो ये कुछ interesting fact आप सुन रहे थे देश की ना केवल बलकि दुनिया की सबसे बड़ी two wheeler manufacturer के बारे में आगे कुछ और fact लेकर भी आते में do you know मैं आज हम बाचीत करने वाले हैं आईशर मोटर्स की दरसल कभी अगर आप ताज को लाबा या आम तोर पे मौल में घूम रहे होंगे तो आपने एक shop देखा होगा या एक outlet देखा होगा good earth के नाम से ये good earth जो है ये usually आपको दिखाई पड़ेगा gift item के लिए या western इंडो western clothing के लिए दरसल आईशर मोटर की शुरुवात जब हुई थी तब इस company का नाम था good earth और वहां से company धीरे धीरे आगे बढ़ना शुरू हुई आज जो company के chairman है चिदात लाल उनकी मदर का जो project है उसका न आपको शर्द good earth के नाम से product बिखते वह दिखाई पड़े हैं अब लोटते है आईशर मोटर के ओपर दरसल आईशर मोटर की शुरुवात 1948 में हुई थी और तब जब ये good earth होती थी तब इसका जो कामकाज होता था वो imported tractors को import करना उनके parts को import करना उसे assemble करना और उस assemble करने क के बाद उसको बीचने का काम ये उस समय पर good earth का होता था दीरे दीरे वो good earth से आईशर बनी और आईशर से होते वाज आईशर मोटर साब के सामने है majorly royal infield जहातर product आप उसके देखेंगे लेकिन और interesting fact में एक fact ये भी है कि 1959 में इस company ने एक tractor division जो की German tractor company थी आईशर tractor उसको merge करने के बाद बनाया और उसके बाद से ट्रक्टर कारोबार के अंदर prominently इंडिया में expand करते हो दिखाई पड़े एक और interesting fact ये भी है कि एक समय पर एक company के पंदरा अलग-अलग business होते थे जिसके अंदर trucks, motorcycles, components, footwear और साथ-साथ garment जैसे कुछ unrelated business भी थे और जिसकी वज़ा से काफी massive losses में थी, royal infield जो इस company का सबसे ज़ादा बिकने वाला product है, वो एक समय पर loss में था और करीब करीब 20 क्रोड रुपे के आसपास का loss आया था, और एक interesting fact ये भी है कि सन 2000 में एक ऐसा भी समय आया था जब company के board ने decide किया था, कि वो royal infield division को बंद कर देंगे, और उस समय प और दूसरा था Volvo Aisha trucks जिनको आप देखते हैं, इन दोनों पर focus करा और massively इस company के अंदर turnaround किया, in fact अब उस समय से लेकर करीब आज तक stock ने एक जोरदार performance भी दिया और एक massive turnaround story बनकर इस सामने भी आया था, साती साथ 2015 में जो royal infield की बिक्री है, वो एक ऐसा भी समय देखा है company न लेकिन 15 साल के अंदर company ने तनी massive sale करी कि ये globally Harley Davidson से जादा गाड़ियां बेचते वे दिखाई पड़ी है, तो इस तरह की massive turnaround story आपने royal infield के अंदर देखी, महस 15 साल के अंदर, तो ये कुछ interesting fact, Aisha Motors या फिर Good Earth से related, आया कुछ और fact लेकर भी आते रहेगा आप सबी के साथ जूड़कर मुझे बहुत खुशी हो रही है सेंचुरी के तरफ बढ़ते इस सफर में मन की बात को आप सभी ने जन भागिदारी के अभिवेक्ति का अध्धुत प्लेट्फरम बना दिया है हर महिने लाखो संदिशों में कितने ही लोगों के मन की बात मुझे तक पहुंसती है आप अपने मन की शक्ति तो जानते ही है वैसे ही समाज की शक्ति से कैसे देश की शक्ति बढ़ती है यह हमने मन की बात के अलग-अलग एपिसोड में देखा है समझा है और मैंने अनुभव किया है स्विकार भी किया है मुझे वो दिन याद है जब हमने मन की बात में भारत के पारमपारी खेलों को प्रोसान की बात की थी तूरंत उस समय देश में एक लहर सी उड़ गई भारतिय खेलों के जूडने की इन में रमने की इने सीखने की मन की बात में जब भारतिय खेलोनों की बात हुई तो देश के लोगों ने इसे भी हातो हात बढ़ावा दे दिया अब तो भारती खिलोना का इतना क्रेज हो गया है कि विदेशों में भी इनकी डिवान बहुत बढ़ रही है जब मन की बात में हमने स्टोरी टेलिंग की भारती विधाओं पर बात की तो इनकी प्रसिद्धी भी दूर दूर तक पहुँच गई लोग जादा से जादा भारतीय स्टोरी टेलिंग की विधाओं की तरफ आकरशित होने लगे साथियों आपको याद होगा सरदार पटेल की जेंती यानि एकता दिवस के अवसर पर मन की बात में हमने तीन कॉम्पेटिशन की बात गी थी ये प्रतियोगी ताएं देश भक्ति पर गीत लोरी और रंगोली इससे जुड़ी थी मुझे ये बताते हुए एक खुशी है देश भर के साथ सो से अधिक जीलों के पाँच लाग से अधिक लोगों ने बढ़ चड़कर के इसमें हिस्सा लिया है बच्चे बड़े बुजूर सभी ने इसमें बढ़ चड़कर भागी दारी की और बिश्चे अधिक भाशाओं में अपनी एंट्रिस बेजी है इन कॉम्पेटिशन्स में भाग लेने वाले सभी पतिभाग्यों को मेरी और से बहुत बहुत बढ़ाई है आप पैसे हर कोई अपने आप में एक चेंपियन है कला साधक है आप सभी ने यह दिखाया है कि अपने देश की विविदता और संस्कृति के लिए आपके रदे में कितना प्रेम है साथियों आज इस मोके पर मुझे लता मंगेश कर जी लता दिदी की याद आना भहुत स्वाभाविक है क्योंकि जब यह प्रतियोगी ता प्रारम हुई थी उद्दन लतादीदी ने ट्वीट करके देश वाज़ियों से आगरह किया था कि बेश परधा में जुरूर जुड़े साथियों लोरी राइटिंग कमपडिशन में पहला पुरसकार करनाटका के चामराज नगर जीने के बी एम मंजुनाजी ने जीता है इन्हें ये पुरसकार कंड़ में लिखी उनकी लोरी मलगू कंदा के लिए मिला है इसे लिखने की प्रेणा इन्हें अपनी मा और दादी के लगाए लोरी गितों से मिली आप इसे सुनेंगे तो आपको भी आनंद आएगा मलगू कंदा मलगू कूसे मलगू ननन जान मरिये हगलू कलेदू इरूलू नेरेदू निदिर देवे बरु वड़या तारे गड़ तोट दिन्दा कनस कोई दू तरू वड़या मलगू कंदा मलगू कूसे जो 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 असम में कामरूप जिल्डे के रहने वाले दिनेश गोवाला जी ने इस प्रतियोगीता में सेकंड प्राइज जीता है इन्होंने जो लोरी लिखी है उसमें स्थानियक मिट्टी और मेटल के बरतन बनाने वाले कारीगरों के पॉपिलर क्राप की छाप है कोहार कोकाए मुनाती आनीसे मुनाती पासे नूखी खुली साई देखीलू कोहार और मुनाती मुनाते आसे बान बाती अमारे मोहिनाई कोहारो खुधी साई कीनुई बान बाती गीतों और लोरी की तरही रंगोली कॉंपुटिशन भी काफी लोग प्रिय रहा इसमाई हिस्सा लेने वालोंने एक से बढ़कर एक सुन्दर रंगोली बना कर भेजी इसमें बिनिंग एंट्री पंजाब के कमल कुमार जी की रही इन्होंने नेता जी सुभासेंदर बोस और अमर शहीद वीर भगत सीं की बहुती सुन्दर रंगोली बनाई महराश्ट्र के सांगली के सचिन नरेंदर अवसारी जी ने अपनी रंगोली में जलियावाला बाग उसका नरसमवार और शहीद उधमसी की बहादूरी को प्रदर्शित किया गोवा के रहने वाले गुर्दत वांटेकर जी ने गांधी जी के रंगोली बढ़ाई जबकि पुड़ुचेरी के मालाती सेलवर्म जी ने भी आजहादी के कई महां सेनानियों पर अपना फोकस रखा देशभक्ती गीत प्रतियों गीता कि विजेता टी विजय दुर्गाजी आंध्रप्रदेश की है उन्होंने ते लूगों में अपनी एंट्री भेजी थी विए अपने एक शेत्र के प्रसिद्ध स्वतनत्र दा सेनानी नर्सिमा रेडी गारुजी से काफी प्रेरित रही है आप भी सुनिये विजय दुर्गाजी की एंट्री का यहिस्सा ते लूगों के बाद अब मैं आपको मैथिली में एक क्लिप सुनाता हूं इसे दिपक वत्स जी ने भेजा है उन्होंने भी इस प्रतियोगीता में पुरस्का जीता है भारत दुनिया कुशान चैयो भाईया हम अर देश महान चैयी तीन बगल चैयी समुद्र सैघेरल उत्तर में कैलाश बलवान चैयी साथियों मुझे उमीद है आपको ये पसंद आई होगी प्रतियोगीता में आई इस तरह की एंट्रीज की लिष्ट बहुत लंबी है आप संस्कृती मंत्राले की वेब साइट पर जाकर इन्हें अपने परिवार के साथ देखें और सुनें आपको बहुत प्रेणा मिलेगी मेरे प्यारे देशासियों बात बनारस की हो शहनाई की हो उस्ताद बिस्मिल्ला खान जी की हो तो स्वाभाविक है कि मेरा ध्यान उस तरब जाएगा ही कुछ दिन पहले उस्ताद बिस्मिल्ला खान युवाब पुरसकार दिये गए ये पुरसकार मुजीक और परफॉर्मिंग आर्ट के ख्षेतर में उभर रहे प्रतिभाशाली कलाकारों को दिये जाते हैं ये कला और संगीत जगत की लोगपृयता बढ़ाने के साथ ही इसकी समरुद्धी में अपना योगदान देर हैं इन में बेकलाकार भी शामिल है जिन्होंने उन इंस्टूमेंट्स में नई जान खुकी हैं जिनकी पौफलेरिटी समय के साथ कम होती जा रही थी अब आप सभी इस ट्यून को ध्यान से सुनिये क्या आप जानते हैं एक कौन सा इंस्टूमेंट है संभव है आपको पता नभी हो इस वाद्य यंत्र का नाम सूर सिंगार है और इस धून को तयार किया है जाइदिप मुखर जी ने है जाइदिप जी उस्ताद बिस्मिल्ला खान पुरसकार से सम्मानित विवाओं में शामिल है इस इंस्टूमेंट की दूनों को सुनना पिछले पचास और साथ के दसक से ही दुल्लब हो चुका था लेकिन जाइदिप सूर सिंगार को फिर से पॉपलर बनाने में जी जान से जूटे हैं उसी प्रकार बहन उपलपू नागमणी जी का प्रयास भी बहुती प्रेरक है जिने मेंडोलीन में कारनाटिक इंस्टूमेंटल के लिए ये पुरसकार दिया रहा है वही संगराम सी सुहास बंडारे जी को वारकरी किरतन के लिए ये पुरसकार मिला है इस लिस्ट में सिर्फ संगीत से जुड़े कलाकारी नहीं है भी दुरगा देवी जी ने नुर्त्य के प्राचिन शायली करकटम के लिए ये पुरसकार जीता है इस पुरसकार के एक और विजेता राजकुमार नायक जी ने तेलंगना के 31 जिलों में 101 दिन तक चलने वाली पैरिनी ओडिसी का आविजिन किया था आज लोग इने पैरिनी राजकुमार के नाम से जानने लगे हैं पैरिनी नाट्यम भगवान शीव को समर्प्रित एक नुर्त्य है जो काक्तिय डायनेस्ट्री के दौर में काफी लोप्रिय था इस डायनेस्ट्री की जड़े आज के तेलंगना से जुड़ी है एक अन्य पुरसकार विजेता साइखों सुर्चंद्रा स्वीजी है ये मैटेई पुंग इंस्ट्रुमेंट बनाने में अपनी महारत के लिए जाने जाते हैं इस इंस्ट्रुमेंट का मणिपूर से नाता है पुरंसी एक दिव्यां कलाकार है जो राजुला, मलूशाही, नेवोली, हुडकाबोल, जागर जैसे विविन म्यूजिक फॉर्म्स को लोगप्रिय बना रहे हैं इन्होंने इनसे जुड़ी कई आडियो रेकॉर्डिंग्स भी तयार की हैं उत्राखन के फॉक्ट मुजिक में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर पुरंसी जीने कई पुरस्कार भी जीते हैं समय की सीमा के चलते मैं यहां सभी अवर्डिस की बाते भले न कर पाऊं लेकिन मुझे विश्वास है कि आप उनके बारे में जरूर पढ़ेंगे मुझे उम्मीद है कि यह सभी कलाकार परफर्मिंग आर्ट्स को और पॉपिलर बनाने के लिए ग्रास रूर्स पर सभी को प्रिलिद करते रहेंगे मेरे पहरे देश्वासियों तेजी से आगे बढ़ते हमारे देश में डिजिटल इंडिया की ताकात कौने कौने में दिख रही है डिजिटल इंडिया की शक्ति को घर घर पहुंचाने में अलग-अलग एप्स की बड़ी भूमिक आफ होती है ऐसा ही एक एप है इस संजीवनी इस एप से टैली कंसल्टेशन यानि दूर बैठे वीडियो कांफरेंस के माद्यम से डॉक्टर से अपनी बिमारी के बारे में सलहा कर सकते हैं इस एप का उप्योग करके अब तक टैली कंसल्टेशन करने वालों के संख्या दस करोड के आंकड़े को पार कर गई है अब कलपना कर सकते हैं वीडियो कांफरेंस के माद्यम से दस करोड कंसल्टेशन मरीश और डॉक्टर के साथ अध्भूत नाता ये बहुत बड़ी एच्विमेंट है इस उपलब्दी के लिए मैं सभी डॉक्टरों और इस सुविधा का लाब उठाने वाले मरीशों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ भारत के लोगों ने तकनीक को कैसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया है ये इसका जीता जाकता उधारण है हमने देखा है कि कोरोना के काल में इस संजीवनी एप इसके जरिये टैली कंसल्टेशन लोगों के लिए एक बड़ा बरदान साबित हुआ है मेरा भी मन हुआ कि क्यों ना इसके बारे में मन की बात में हम एक डॉक्टर और एक मरीज से बात करें समवाद करें और आप तक बात को पहुचाए हमें जाने की कोशिश करें कि टैली कंसल्टेशन लोगों के लिए आखिर कितना प्रभावी रहा है हमारे साथ सिक्किम से डॉक्टर मदन मनिग जी है डॉक्टर मदन मनिग जी रहने वाले सिक्किम के ही है लेकिन उनने अबीबेस धन्वाद से किया और फिर बनारस हिंदी उनिवर्सिटी से एमडी किया वो ग्रामिन इलाकों के सेक्ड़ों लोगों को टैली कंसल्टेशन द दो आजा नहीं पाया हूँ जब से मैं वापसिक्की माया हूँ लेकिन मैंने सुनाय कि काफी बदल गया है तो कितने साल हो गए आपको बनारस चोड़े बनारस 2006 से छोड़ा हुआ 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 फिर तो आपको जुरूर जाना चाहिए जी जी आचा मैंने फोन तो इसलिए कि आ कि आप सिकीम के अंदर दूर सुदूर पहाडों में रह करके वहां के लोगों को टेली कंसल्टेशन का बहुत बड़ी सेवा हैं दे रहे हैं मैं मन की बात के सुरोताओं को आपका अनुभव सुनाना चाहता हूं जरा मुझे बताइए कैसा अनुभव रहा है अनुभव बहुत बढ़िया रहा प्रदान मंत्री जी क्या है कि पिकिम में बहुत नजडिक का जो पी एच सी है वहां जाने के लिए भी लोगों को गाड़ी में चड़के कम से कम एक दो सो रुपया लेखे जाना पड़ता है और डॉक्टर मिले नहीं मिले ये भी एक प्रॉब्लम है तो टेली कंसलटेशन के माध्यम से लोग हम लोग से सीधे जूड़ जाते हैं दूर दराज के लोग हल्थ एच व करते हैं और हम लोग का पूराने उनके बिमारी हैं उनकी रिपोर्ट उनका अभी का प्रेजेंट कंडिशन सारी चीज़ें हम लोग बता दे करते हैं यह दॉकुमेंट Państwo करते हैं और और त्रांसफर नहीं कर सके तो वह पड़के हम लोग को बताते सिरक्साइस पुराने रेकॉड देखे पिर अगर को लगई ठीज मोगों जानना है जैसे किसी का चेस्ट पास्कल्टेट करना है अगर उसको पैर सूजा है कि नहीं अगर देखा है तो हम लोग उसको बोलते हैं कि जाके देखो सूजन है नहीं है आख देखो एनीमिया है कि नहीं है उसका अगर खासी है तो चेस्ट को असकल्टेट करो और पता करो कि वह पे साउंड है की नहीं? आप बाइस काल से बात करते हैं या वीडियो काल का भी उप्षयो करते हैं? जी, वीडियो काल का उप्षयो करते हैं उसे उसका दवा हो कि तक चल जादता है वो डाइबेटीस, हाइपर्टेंशन के आते हैं और एक diabetes और hypertension के दवा को change करने के लिए उसको डॉक्टर मिलने के लिए कितना दूर जाना पड़ता है लेकिन teleconsultation के थो वहीं मिल जाता है और दवा भी health and wellness center में free drugs initiative के थो मिल जाता है तो वहीं से दवा भी लेके जाता है वो अचा मदन मनी जी आप तो जाते ही है कि पेशन का एक प्रभाव रहता है कि जब तक वो डॉक्टर आता नहीं है डॉक्टर देखता नहीं है इसको संतोस नहीं होता है और डॉक्टर को भी लगता है जरा मरीज को देखना पड़ेगा अब आस सारा यह telecom consultation होता है तो डॉक्ट जो को बोलके that विडियो में ही हम लोग देखने लिए बोलते हैं और कभी कभी दो पेशन को वीडियो में ही नजदीख में आके उसकी जो परिषार नहीं है 어 Bin screen को स्टोस मिलता है क्या अनुभात ृजि बहुत संतोस मिलता है हमको भी संतोस मिलता क्योंकि मैं अभी त्वस्तर विवाग में हूं और साथ-साथ में टेली कंसल्टेशन भी करता हूं तो फाहिल के साथ-साथ पेशन्ट को भी देखना मेरे लिए बहुत अच्छा सुखा दनुबहु रहता है कितने पेशन्ट आपको टेली कंसल्टेशन के साथ हूंगे अभी तक मैंने 536 पेशन्ट देखे हैं आपको काफी उसमें महारत आ गई है जी अच्छा लगता है देखने में चलिए मैं आपको सुखामनाई देता हूं इस टेक्नोलोजी का उप्योग करते हुए आप सिक्किम के दूर सुदूर जंगलों में पहड़ों में रहने वाले लोगों की इतनी बड़ी सिवा कर रहे हैं और खुशी की बात है कि हमारे देश के दूर दराग शित्र में भी टेक्नोलोजी का इतना बढ़िया उप्योग हो रहा है चलिए मेरी तरफ साब को बहुत बहुत बढ़ाई ये उत्तर प्रदेश के चंदोली जिल्डे के रहने वाले मदन मोहनलाल जी है अब ये भी संग्योग है कि चंदोली भी बानारस से सटा हुआ है आईए मदन मोहन जी से जानते हैं कि इस संजीमनी को लेकर एक मरीज के रूप में उनका अनुभग क्या रहा है बढ़न मोहन जी प्रणाम नमस्कार साब नमस्कार अच्छा मुझे बताया गया है कि आप डाइबिटीस के मरीज हैं और आप टेकनोलोजी का उत्योग करके टेली कंसल्टेशन करकर के अपनी बिमारी के समन में मदद लेते हैं एक पेशन के नाते हैं एक दर्दी के रूप में मैं आपके अनुभव सुनना चाहता हूं ताकि मैं देश्वासियों तक इस बात को पहुंचाना चाहूं कि आज की टेकनोलोजी से हमारे गाउं में रहने वाले लोग भी किस प्रकार से इसका उप्योग कर सकते हैं जरा बताईए कैसे करते हैं ऐसा ऐसार की फास्टीटले दूर हैं और जब डियाबिटीज हमको हुआ तो हमको जब पांचा किले मिटर दूर जाकर इला करना पड़ता था दिखाना पड़ता था अजब से जवस्तार आप द्वरा बनाई गई है इससे हैं कि हमारा जांच होता है हमको बाहर के डाक्टर चाहिए होता है हमको पूरा फाइदा होता है हमको उसे बहूट बड़ा पाइदा है और गाहों के लोगों को भी फायदा उसके है सबी लोगों आप उसे हैं कि भी है हमारा बीपी है हमारा सुगार है चेस्टरो जाज़करो जबा बताओ अब पहले तो पांच छर्ज इलिमिटर दूर जाते थे लंबी लाइन लगी राची थी पैथला जीवे में लाइन लगी राची थी एक एक दिन का समय नुक्सान होता है और अचा जब आप अपने सामने डॉक्टर को मिलते हैं तो विश्वास बनता है चलो भई डॉक्टर है उन्होंने नाडी देख ली है मेरी आखे देख ली है मेरा जीव को भी चेक कर लिया है तो एक अलग फिलिंग आता है विए टेली कंसल्टेशन करते हैं तो वैसा ही चलिए मदन मौन जी मेरी तरफ से आपको बहुत सुगामना है उमर के इस पड़ाओ पर भी आप टेक्नोलोजी को सीखे हैं टेक्नोलोजी का उपयोप करते हैं और उनको भी बताईए ताकि लोगों का समय भी बच जाए धन भी बच जाए और उनको जो भी मारदर्शन मिलता है उससे दमाईया भी अच्छे धंग से हो सकती है चालिए मेरी बहुत बहुत सुब कामना आए हैं आपको मदन महुन जी मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हमने क्या बनाया जी बनाया है नहीं तो हम तो मां गंगा की सेवा के लिए मां गंगा ने बुलाया है बस और कुछ नहीं ठीक है जी बहुत बहुत सुब कामना है आपको प्राम जी नमस्कार साथ साथियों देश के सामान्य मानवी के लिए मद्यंबर के लिए पहडी छेत्रों में रहने वालों के लिए ये संजिवनी जीवन रक्षा करने वाला एप बन रहा है ये हैं भारत की डिजिटल क्रांति की शक्ति और इसका प्रभाव आज हम हर छेत्र में देख रहे हैं भारत के यूपी आई की थागत भी आप जानते ही हैं दुनिया के कितने ही देश इसकी तरफ आकरशित हैं कुछ दिन पहले ही भारत और सिंगापूर के बीच यूपी आई पे नाउ लिंक लॉंच किया गया अब सिंगापूर और भारत के लोग अपने मुबाइल फून से उसी आप उठाना शुरू कर दिया है भारत का इसन जीवनी एफ हो या फिर यूपी आई यह इस ऑफ निविंग को बढ़ाने में बहुत मददगार साबित हुए हैं मेरे प्यारे देश वास्यों जब किसी देश में बिलुप्त हो रहे किसी पक्षी की प्रजाती को किसी जीव् तो उसकी पूरी दुनिया में चर्चा होती हैं हमारे देश में ऐसी अनेकों महान परंपराय भी हैं जो लुक्त हो चुकी थी लोगों के मन मस्तित से हट चुकी थी लेकिन अब इन्हें जनभागीदारी की सक्ति से पुनर जीवित करने का प्रयास हो रहा है तो इसकी से बहतर मंच और क्या होगा अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो जानकर वाकई आपको बहुत प्रसंदता होगी विरासत पर घर्व होगा अमेरिका में रहने वाले स्रिमान कंचन बैनर जी ने विरासत के सवरक्षन से जुड़े ऐसे ही एक अभियान की तरफ मेरा ध्यान आकर्षित किया है मैं उनका अभिनंदन करता साथियों पस्चिम बंगाल में हुगली जिरे के बांस बेजिया में इस महिने त्रिवेनी कुम्भो महत्सोग का आयोजन किया गया इसमें आठ लाग से जादा सरधालू शामिल हुए लिकिन कि आप जानते हैं कि ये इत 700 साल के बाद पुनर जीवित किया गया है यूं तो ये परंपरा हजारों वर्स पुरानी है लेकिन दुर्भाग्य से 700 साल पहले बंगाल के त्रिवेनी में होने वाला ये महत्सोग बंद हो गया था इसे आजादी के बाद सुरु किया जाना चाहिए था लेकिन वह भी नही कुम्भो पौरिचालोनाश्वमिति के माध्यम से ये महत्सव फिर शुरू हुआ है मैं इसके आयोजन से जुड़े सभी लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं आप सिर्फ एक परंपरा को ही जीवित नहीं कर रहे हैं बलकि आप भारत की सांस्कृतिक विरासत की भ युप में जाना जाता है इसका उलेक विभीन मंगलकाव्य बैश्नव साहित्य शाक्त साहित्य और अन्यबंगाली साहितिक रुप्यों में भी मिलता है विभीन एतियासिक दस्तावेजों से पता चलता है कि कभी ये शेत्र, संस्कृत, शिक्षा और भारतिय संस्कृत का केंद्रता, कई संत इसे माग संक्रांती में कुम्ब स्नान के लिए पग्रस्थान मानते हैं। त्रिवेनी में आपको कई गंगा घाट, शूमंदीर और टेरा कोटा वास्तुकला से सजी प्राचीन इमारतें देखने को मिल जाएगी। त्रिवेनी की विरासत को पुनर्स्थापित करने और कुम्ब परंपरा के गवरों को पुनर्जीवित करने के लिए यहां पिछले साल कुम्ब मेले का आविजन किया गया था। साथ सद्यों बार तीन दिन के कुम्ब महास्नान और मेले ने इस खेत्र में एक नई उर्जा का संचार किया है। तीन दिनों तक हर रोज होने वाली गंगा आर्ती, रदराशेक और यगन में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए। इस बार हुए महलसव में विभिन आश्रम, मठ और अखाडे भी शामिल थे। बंगाली परंपराओं से जुड़ी विभिन विधाएं जैसे कीर्तन, बावुल, गोडियो नुर्तो, स्रीखोर, पोटेरगान, छोवुनाज, शाम के कारकम में आकरशन का केंद्र बने थे। हमारे युवाओं को देश के सुनरे अतीत से जोडने का एक भौती सरहनिय प्रयास है, भारत में ऐसी कई और प्रैक्टिसिज हैं जिने रिभाईव करने की जरूरत है, मुझे आशा है कि इनके बाले में होने वाली चर्चा लोगों को इस दिशा में जरूर पेरीद करेगी मेरे प्यार देशवासियो, स्वच्च भारत अभियान ने हमारे देश में जन भागिदारी के माइने ही बदल दिये हैं, देश में कहीं पर भी कुछ स्वच्चता से जुड़ा हुआ होता है, तो लोग इसकी जानकारी मुझे तक जरूर पहुचाते हैं, ऐसे ही मेरा ध्या गया है हर्याना के युवाओं के एक स्वच्चता अभियान पर, हर्याना में गाव है दुलहेडी, यहां के युवाओं ने तय किया हमें बिवानी शहर को स्वच्चता के मामले में एक मिसाल बनाना है, उन्होंने युवा स्वच्चता एवं जन सेवा समीति नाम से एक अमिति से जुड़े युवा, सुभे चार बजे बिवानी पहुंच आते हैं, शहर के अलग-अलग स्थलों पर ये मिलकर सफाई अभ्यान चलाते हैं, ये लोग अब तक शहर के अलग-अलग इलकाओं से कई टन कुडा साप कर चुके हैं, साथियों, स्वच्च भारत अभ्यान का एक महत्वपन आयाम, बेश्ट विल्थ भी हैं, ओडिसा के केंदरपाडा जिले की एक बहन, कमला मोहराना एक स्वयम सहायता समू चलाती हैं, इस समू की महला है, दूद की थैली और दूसरी प्लास्टिक पैकिंग से टोकरी और मोबा चीजे बनाती हैं, ये इनके लिए स्वच्चता के साथ ही आबदने का भी एक अच्छा जरिया बन रहा है, हम अगर ठान लें, तो स्वच्च भारत में अपना बहुत बड़ा योगनान दे सकते हैं, कम से कम प्लास्टिक बैक की जगर, कपड़े के बैक का संकल्प तो हम देखेंगे, आपका ये संकल्प आपको कितना संतोस देगा और दूसरे लोगों को जरूर प्रेरित करेगा, मेरे प्यारे देश वासियों, आज हमने और आपने साथ जूर कर, एक बार फिर कई प्रेनादाई विश्वों पर बात की, परिवार के साथ बैठ करके, उसे सुन और अब इसे दिन भर गुन गुनाएंगे भी, हम देश की करमड़ता की जितनी चर्चा करते हैं, उतनी ही हमें उर्जा मिलती हैं, इसी उर्जा प्रभा के साथ चलते चलते, आज हम मन की बात के 98 एपिसोर्ट के मुकाम तक पहुँच गए हैं, आज से कुछ दिन बाद ही होली का त्योहार है, आप सभी को होली की शुकामना हैं, हमें हमारे त्योहार वोकल्प और लोकल के संकल्प के साथ ही मनाने हैं, अपने अनुभोवी मेरे साथ सेर करना न भूलिएगा, तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए, अगली बार हम फिर नए विश्व के साथ मिलेंगे, बहुत-बहुत धन्यवार, नवश्गार. गुड अर्थ के नाम से, ये ये यूश्वली आपको दिखाई पड़ेगा गिफ्ट आइटम के लिए, या वेस्टन इंडो वेस्टन क्लोधिंग के लिए, दरसल आईशर मोटर की शुरुवात जब हुई थी, तब इस कंपनी का नाम था गुड अर्थ, और वहां से कंपन अर्थ के लिए, अपको शायद गुड अर्थ के नाम से कुछ प्रोड़ेक्ट बिखते वे दिखाई पड़े हैं, अब लोटते हैं आईशर मोटर के ओपर, दरसल आईशर मोटर की शुरुवात 1948 में हुई थी, और तब जब ये गुड अर्थ होती थी, तब इसका जो कामक होता था, वो इंपोर्टिट ट्रेक्टर्स, उन्हें ट्रेक्टर्स को इंपोर्ट करना, उनके पार्ट्स को इंपोर्ट करना, उसे एसेंबल करना और उसेंबल करने के बाद उसको बीचने का काम, ये उस समय पर गुड अर्थ का होता था, धीरे धीरे वो गुड अर्थ से और उसके बाद से ट्रेक्टर गारोबार के अंदर prominently इंडिया में expand करते हो दिखाई पड़े एक और interesting fact ये भी है कि एक समय पर एक company के 15 अलग-अलग business होते थे जिसके अंदर trucks, motorcycles, components, footwear और साथ-साथ garment जैसे कुछ unrelated business भी थे और जिसकी वज़ा से एक company काफी massive losses में थी नमस्कार, cnbc आवास पर आप देख रहे हैं consumer अड़ा और आपके साथ मैं हूँ विपन भट और आज का जो topic है ये बड़ा colorful है, क्यों? क्योंकि आज हम बात करने वाले ग्रे हेर्स कीचिए ग्रे हेर्स, खिचडी बाल, salt and pepper, silver या फिर आम भाशा में सफेद बाल तो चलिए, आपको एक interesting fact पहले बताता हूँ कि 2020 में online dating site match.com ने बालों के रंग को लेकर एक सर्वे किया शायद आपको जानकर थोड़ा ताजुब होगा कि 72% महिलाओं ने कहा कि उन्हें grey hair यानि कि सफेद बाल वाले पुरुष ज्यादा पसंद है यहीं नहीं एक और सर्वे कहता है कि खुद महिलाओं में भी grey hair का grey स्टेजी से बढ़ रहा है इतना बढ़ रहा है कि वो अपने अच्छे खासे सफेद बालों में या काले बालों में या तो grey touch करवा रही है या कुछ पूरी तरह से grey colour में भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे तो यह कुछ उधारण है कि ऐसा वो क्यों करवा रहे हैं तो यह सर्वे कहता है कि महिलाओं खुद भी अपने colours को अगर उनके बाल काले हैं तो भी grey करवा ले रही है तो कुल मिलाके यह बात यह कहती है कि इन दिनों grey hairs का print थोड़ा सा बढ़ रहा है अब यह पहले की तरह बात नहीं रह गई कि आपके बाल सफेद हो रहे हैं या सफेद होना शुरू हो गए हैं तो आप उन्हें काला कीजिए अब तो यही style statement बन गया है तो grey hairs को लेकर और क्या चीज़े हैं और क्या चीज़े हमें समझना ज़रूरी है आखे लिए बाल grey होते कैसे हैं healthy hairs या grey hairs को healthy रखने का क्या formula होगा बहुत सारे सवाल है जो grey hairs सो जोड़े हुए हैं वो आज हम सब उठाएंगे और समझेंगे खास तो और बालों को तो इसके लिए हमारे साथ कुछ खास मेहमान है कारिक्रम में शामिल हो रहे है मैक्स मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल की कंसल्टेंट डर्मेटरलोजिस डॉक्टर अंकिता पंत न्यूट्री वेल बेंग की डाइटीशन इन चीफ अलका गंगवानी और हैर मास्टर के फाउंडर दानिश बत्राप आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और इतफाक से जो हमारे तीनों महमाने हैं उन में से किसी के ग्रे हैर्स नहीं हैं लेकिन मैं उन्हें अकर्शित करते हैं ये एक सर्वे और दूसरा ये सर्वे कि महिलाओं खुद अपने उपर अप ग्रे हैर पसंद कर रहे हैं तो ये तो सर्वे हो गए अब तो आप तो रोज ऐसी दो चीजों से डील करते हैं कितनी हकीकत है और कितना फसाना है इसमें अब जो रियालिटी है वो यह है कि हम इसको सॉल्ट अड़ लोग बोलते हैं इन मेंस तो बेसिकली स्टार्ट हुआ था जब कुछ लोगों को कलर सूट नहीं करा कि जिनकों अमोनिया फ्री कलर सूट नहीं करा और उनकों को पर स्किन पेलर्जी होने लगी तो उन लोगों अपने अपको दूर भागना शुरू किया और अवाइड करना शुरू किया तो उनके कुछ बाल ब्लैक होते थे तो वह कॉमिनेशन लोगों को अच्छा लगने लगा कुछ लोगों को तो उसके फिर कलर सी आगए तो टेक्नीक सी आगए कि इस बोलने लगे कि मुझे सॉट करने हैं जिसके बाल बिल्कुल नॉर्मल ब्लैक है वो भी चाहता था कि मेरे स्वार्टन पेपर लुक कर दो तो ट्रेंड वहां से शुरू हुआ था स्लोली ग्रेजुली एक लोकी बन गई तो अप्रॉक्सिमेटली अगर दिन में अगर 10 क्लाइंट एक ब्रांच में आते ह कुछ रिक्वार्मेंट्स आई हैं लेकिन कुछ मज़ों आते हैं ऐसे क्लाइंट लेकिन अभी फीमेल में भी वो नहीं है रिस्पॉंस जो में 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 तो 10 में से 2-3 लोग सौर्टन पेपर लुक चाहते हैं इसका मतलब कि यह सर्वे सही कह रहा था पैंस यह कहां से चाहते हैं जैसे बीर्ड वी ऐसी लॉच वई थी जब बीम थी तो कुछ फिल्म स्टार्स ने बीर्ड रखी कुछ पुर्ट्र है बीर्ड रखी पोड़र सारे लोग एसे बीजी होते थे रोज रोशेरी वेम नहीं कर पाते उन लोग बीर्ड की कॉंटीनु कर ली तो आज की देट एंड ये मेंस में स्पेश्टी बीर्ड एंड इन पेपर लुक इस टाइम पर होट के एक है चलिए बढ़िया है तो सर्वे ठीक ही कह रहा था जी इससे में होट के के जैसा दानिश भी बता रहे हैं मिलिन सोमन साब जो की बड़े जाने माने मॉडल है वो रोल मॉडल भी है कई लोगों के बड़ा दोड़ते भागते हैं आइरन मैन ओफ इंडिया है तो उन्होंने भी एक बार कहा था कि पहले तो कलर करते थे अपने बालों को लेकिन देन ही फाइंड्स की भई उनके बाल ग् अंकीता से पूछते हैं अंकीता एक तो है कि भई जितके अच्छे खासे काले बाल है अब वो ग्रे करा रहे चलो एक अपने आप में अलग केस हो गया लेकिन इसका एक दूसरा ये भी है कि इन दूरों थोड़ा सा प्री मैच्चूर ग्रेंग होने लग गी है लोगों के ब बाल जल्दी सफेद होने लगे हैं पहले शाद मतलब हम कहते थे बाल का पकना जिसको तो वो एक पर्टिकुलर एज के बाद चालीस के बाद बहुत लोगों के पचास के बाद लेकिन अब तो हम देखते हैं कि बच्चों में कह लीजे 20-22 के लोग हुए नी कि उनके बाल सफे कि अधने लोगों के पहले तो ऐसा नहीं होता था अगर जैसे आप न्यूट्रिशनल डेफिशिंसी देख लीजे हमारे सोयल के ही नूट्रिशनल कंटेंट इसना कम हो चुका है कि कॉपर या मैंगिनीज या मगनेशियम या प्रोमियम इस सब की अवेलिबिलिटी शाद हमा इसकी गई लिएक गई या तो बाइट एक तरफ होगे बूसरा हमारे स्प्रेसर हो गए तो इन शुटन्स मैं आपका सूल का स्ट्रेस आपका बर्ट स्ट्रेस इन ओल्डर पीपल तो इस्ट्रेस लेवल्स एंबें इन जाद है कि वह इक इसल अज़ जेर्जरेट करने का ए पिगमेंट बनना हो या वालों की ग्रोथ पर से हो तो एक आपका विटमेंट बगएरा है नी डायेट में जो टॉक्सिंस को हटा सके और आप उपर से डायेट आपका स्ट्रेस लेवल जादा है आप स्ट्रेस ले ले लेते हैं क्योंकि वह डाइटीशन सफद हो जाय कोई नहीं है लेकिन यंगेज में जब आपके बाल सफद हो रहा है और यह कि मास्ट केल पर है तो क्या हमारी डाइट में वह क्या कम हो गया है जो हम नहीं खा रहे जबकि हम तो खाने पीने पर पहले के मुकाबले कई ज़्यादा पैसा कर्श करते हैं या तो ह वालों के लिए होना चाहिए है इस हैं बहुत जल्दी लोगों में प्रीमिच्ट घ्रीग होरी थोई हम बच्चों में भी देख रहे हँ हो डिए डैयेट का इस पर बहुत बढ़ा हाथ है विकास हमारी गट है बहुत इंप्टेंट होती है और आगर हमारी गट हेल्थ अच्छी रहते है तो वह हमारे काले बालो के अलावा भी हमारी स्ट्रेंथ और बालो की अग ग्रोफ के लिए भी बहुत इंप्टेंट होता है आजकल जैसे बहुत जादा जंग फूद्-प्रोसेश्ट फूद बाल है वो एक उनके लिए गुड प्रोटीन के साथ साथ हमें आयन, जिंक, मैगनेशियम, कॉपर ये सारी चीजे भी चाहिए और जब हम बाहर से स्पेशली जो जंक फूद जादा ले लेते हैं या पीजा और बर्गर्स और ब्रेद्स जो भी हम रिफाइंड और प्रोसेस्ट फूद ले रहे हैं उनमें ये सारे मिरल्स तो होते ही नहीं है घर का खाना यंग बच्छों में तो ट्रेंड बहुत कम ही हो गया है तो हेल्दी लेना बहुत जरूरी है फ्रूट्स वेजिटिबल्स जूसे स्पेशली जो हम जैसे आजकल कैरेक्स बहुत जादा सीजन में है उसमें हम बीट्रूट कैरेट आवला अगर इन चीजों को डाल कर एवरी डे वेजिटिबल जूसे कंजियूम करेंगे तो हमारी हीमोगलोबिन लेवल्स अच्छे रहते हैं और स्पेशली कई हमारे जैसे हांडफुल ऑफ नट्स लेना डाइट में बहुत जरूरी है वालनट्स लेने से प्रीमिचूर ग्रेंग को हम प्रीवेंट कर सकते हैं तो डायेट का तो बहुत बड़ा इंफ्लूएंस रहता ही है क्योंकि अगर अगर आपके बाल स्ट्रॉंग होते हैं और कलर से भी ज्यादा उनकी जो हमारे बालों की स्ट्रॉंग हेर होती है वो रिफलेक करता है हमारी गुड हेल्थ को उसके लिए गट हेल्थ का स्ट्रॉंग होना भी बहुत अच्छा है बहुत इंपोर्टेंट है और डायेट तो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट रहेगी रहेगी अगर आप चाहते आपके बाल प्री मेच्छॉर ग्रेव ना मामला उल्टा है आजका तो जो शो है वो ग्रे हैर्स पर है क्योंकि ग्रेइज न्यू लोक तो ऐसा ना समझने लोकि अच्छा ये खाने से ग्रे हो रहे हैं तो मैं थोड़ा और ज्यादा खाना शुरू कर दू कोई डाइट है वैसे कोई है चीज जिसे खाने से जल्दी ग्रे हो जाए करिये मजाक की बात रही अवल दानिश मुझे बताईए कि अब जब बात आती ग्रे हैर्स की तो क्या इसके लिए कुछ पर्टिकुलर स्टाइल पर्टिकुलर कुछ चीजें जिकि अगर आपके ग्रे हो चुके तो फिर आप ऐसा स्टाइल कीजिए वैसा स्टाइल कीजिए या फिर ग्रे है तो ग्रे है लेकिन इसमें क्या है कि आज कल जैसे लोगों को यह ट्रेंड चल पड़ा है कि सॉल्ट और पेपर लुक रखनी है तो इसमें जब कि थोड़ says tech need a week करना लगता है actual Sal Wars को मैनेच जिसे किσीं के बहुत ज्यादा ग्रे है तो उसमें पर ठाट तो स्वlight के ज्वितं करार के ग्रेमेंट को इकोली दिखाना बड़ता है गर और जिसमें कि ना आपके फिर बहुत ज्यादा ग्रे दिखियों आ ब lo तो यह तो चलिए, salt and pepper look, I think for the males हो गया, क्या male female दोनों में ही ऐसा रहता है या females के लिए कुछ अला गया? नहीं, females में, as of now, जो gray hair या तो जिनके gray है उनको वो gray ही होने दे रहे हैं और वो color नहीं करवा रहे हैं, just to create an impact and create a look, बहुत सारे Hollywood to Bollywood के celebrities ऐसा कर रहे हैं, तो उसको देखके काफी लोग follow कर रहे हैं, जया बच्चन के पूरे gray hair है, या काफी सारे ऐसे लोग हैं कि जो लोग color नहीं कराते हैं, और वो लोग color से दूर रहते हैं, तो जैसे अभी इस टेम पे आमिर खान की कोई movie की shooting चल रही थी, तो उसने पूरी salt and pepper look रखी हुए है, उन्होंने कोई color की नहीं करा वा उस look में, तो यह time to time का trend है, इस time पे trend है, कि लोग gray hair के पीछे बाग रहे हैं, जो क आप gray hair की look maintain कर रहे हैं, तो आप तीन-तीन चाचा महीने बारा touch-up के लिए आते हो, तो आपको बाते हो, यह फूरा trend ही आया है, lockdown से जब लोगों ने घर पे कुछ खास ध्यान दिया नहीं, कोई coloring हुई नहीं, और उसी दौराँ celebrities अपने photo post कर दिया है, ने लोगों ने घर प इस चीज़ का, चलिए तो ठीक है, जो फेस चल रहा है, उसी की बात करते हैं, थोड़ा इनकी maintenance की भी बात करते हैं, थोड़ी और बातचीत करेंगे, तो यहां अंकिता के पास हम दुबारा जाते हैं, अंकिता कुछ एक सवाल है, quickly आप इन्हें आंसर कीजेगा, कि जैसे कह अगर तोड़ा जाए, तो और सफेद बाल उकते हैं, यह मित है या यह सच में ऐसा होता है, मित है, ओके, ओके, और हेर कलर करने से आपने एक बार आपके सफेद हो गए, आपने कलरिंग कर ली, तो आप आपके और तेजी से सफेद बाल बढ़ जाएंगे, परमनेंट हैर कल आपके सफेद बाल गरी होंगे, फिग्मेंट को कम करेंगा अगे, तो अधिकतर आइथिंक जो जिन्हें हम लोगों को देखते हैं कि व अपने बालों में कोई ब्राउन शेड या रेड शेड या इवन ब्लाक कराते हैं, क्या वो कौन सी श्रिणी है, वो परमनेंट ब्लाक सब्सक्राइब करेंगे, वो इंक्रीज करेंगा अधिक है अपको फिर पानी जादा पीना चाहिए, ताकि वो हेल्दी दिखें वो तो हमें even colored hair के लिए भी पानी जादा पीना चाहिए, because hydration is important for good hair, तो ये सिरफ gray hair के लिए नहीं है, वो हमारे good hair health के लिए, पानी पीना तो important है ही है राइट, चलिए, तो anyway आपको पानी पीना है, लेकिन इनकेस आपके hairs अगर gray है, तो थोड़ा extra एकाद गिलास पानी पी ले, I think, तो थोड़ा hydration कह रहे हैं, इसके लिए जादा लगता है, बटनी हाओ, पानी body के लिए good हाँ, जादा मत पीजेगा, आजकर लोग ये ना, ब्रेक के बाद, के नाम से आप इस कंपनी को जानते हैं, इस कंपनी की शुरुवात काफी पुरानी है, 1945 से एक कंपनी काररत है, और इसकी दो फैक्टरीज होती थी, एक फैक्टरी थी मुंबई में, और दूसरी फैक्टरी जो थी वो कंपनी की लाहॉर में थी, जो की partition के बाद, वहीं चली के इसके उपर कई केसिस भी लड़े गए, लेकिन हो कंपनी को वापस मिल नी पाई, तो इस शुरुवात में एक कंपनी कामकाज करती थी, एक बहुत सारे बड़े मेगा प्रोजेक्ट इस कंपनी ने एकजीगूट किया, एक बड़ा प्रोजेक्ट जो कंपनी को मिला था भाकडा नागर डैम की तरफ से, जहाँ पे उन्होंने टावर्स का सेटप किया था, और इस टावर के सेटप करने को लेकर कंपनी ने कई सार कि उस समय पर import करना ज़रूरी होता था लेकिन company ने फिर भी कुछ पार्ट को import करके और कुछ पार्ट को खुद बनाके assemble करके इस तरह के एक बड़े order को बिना experience के execute किया था तो अपने आप में एक बड़ा milestone company के लिए रहेगा इसके अलावा एक बड़ा interesting fact ये भी है कि कमानी engineering यानि कि KEC Limited ने flood gates तिल पारा डैम के लिए flood gates जो की bar के ते समय पर जिनको use किया रहता है वो gates supply किये थे और क्योंकि वो order दिया गया था वो order समय से पहले execute कर लिया गया था तो उस समय पर bar की स्थिती नहीं थी तो एक artificial bar create की गई थी मयोरक्षी प्लान के तहत पश्चिम मंगाल में जिसके बाद उन gates को test किया गया था क्या वो gates sufficient है और वो sufficient रहे भी ना केवल बलकि उन्होंने बढ़िया से उस bar को समाला भी तो इस तरह की artificial bar के तहट इस product को उस समय पर test भी किया गया था जो की KEC की तरफ से supply किया गया था इसके अलावा कुछ और interesting या engineering marvels जो की KEC की तरफ से provide किये गये हैं उसमें करीब करीब 1000 mil का telephone cable इस company ने और साथ साथ boiler चोला थर्मल पावर स्टेशन और मदुरा थर्मल पावर स्टेशन को provide किये हैं इसके अलावा wagon, engines, wheel sets, axle box यह सब कुछ railways को इस company ने supply किये हैं इसके अलावा transformer, मुक्चुंद, तुंग भद्रा और कॉर्बा के लिए switch gear यह कुछ ऐसे product है जो की इस company की तरफ से supply किये गये हैं और साती साथ कुछ interesting products में जो flood gates होते हैं वो भी मयरक्षी और साथ साथ संगुलम यह दो ऐसे project हैं जिनके लिए supply किये गये हैं तो KEC International यानि कि कमानी engineering corporation limited से related कुछ interesting fact आया कुछ और पैक लेकर आते रहेंगे ग्रे एर स्कूले कलर वल्कम बैक आज की consumer एड़ा में बात हो रही कि आपके बालों का ग्रे कलर अब fashion statement बन गया है तो बाल अगर सफेद भी हैं तो चिंता की बात नहीं उसी पर आज बाचीत जारी है और इन बालों को और कैसे बहतर दिखाया जा सकता है उनके लिए और क् ग्रे को ग्रे ही रखे हैं लेकिन थोड़ा और स्टाइलिश बना दे एश कलर आज कल काफी इन था एश ब्लॉंड तो बैसिकली यह हॉलिवूड से स्टार्ट वा था तो काफी सारे हॉलिवूड सेलिवरिटीज ने एश ब्लॉंड कलर की तरफ गए थे तो एश में सेवन परांगे टोन से तो कुछ उसमें से काफी टोन जो हैं वह सिमिलर ग्रे से हैं लेकिन थोड़ा सा ग्रेश एफेक्ट देती है तो एग्जैक्ली ग्रे नहीं होता लेकिन आज कल काफी फीमेल ऐश टोन के लिए जा रहे हैं और यह काफी इस टैम पर ट्रेंड में भी है ओके और सिलवर जिसे मैं कहूँ एक अकेला सिलवर तो देखो उसमें वह भी कलर शेड है हमारे पास लेकिन उसकी एज़ों मेरे नजर में अभी इतनी उसकी रिक्वाइमेंट नहीं है मतलब अब अभी इतने कोई उसके चाहने वाले नहीं है अब अदे टो डे लाइफ में नही से मुरादाबाद, आगरा, बरेली, धैरदून, तो इन सब शेरों में अभी ये ट्रेंड अभी नहीं पहुंचा है, बॉंबे, डेली तक तो ठीक है, बॉंबे, डेली, हाइदराबाद, यहां तक तो ये सब चीज़ें, फिर भी लोग परपल कलर, या अलग-अलग कलर, लगाते हैं, फार एक्जामपल, अगर आप नारियल का तेल लगाते हैं, जो जहातर लोग यूज़ कर रहे हैं, तो बाल लंबे समय तक काले रहते हैं, नहीं है, यह बुल अलग-अलग तेल बहुत हैं, इन पार फॉल के लिए तो तो तेल भी खराब है, ग्रेंड से उसका अगर आपके बालों का पिग्मेंटेशन खतम हो रहा है, यह समाप्त हो रहा है, और वो काले से सफेद हो गया है, तो इसका यह मतलब है कि फिर उनकी मजबूती भी कम हो रही है, डेंसिटी भी कम हो रही है कि नहीं, कलर अपने आप में एक डिफरेंट चीज़ है, और बाक सब्सक्राइब के लिए आपको हाइड्रेशन के लिए मास और सीरम जादा यूज करने पड़ेंगे, इट स्टाइलिंग, स्ट्रेट नहीं है, सब कम करना पड़ेगा, क्योंकि वो बाल डेलिकेट जादे हैं, और उसके साथ शायद प्रोटीन, सप्लिमेंट, कॉलजन, या आपका कुछ और तो सिलिसिक असे बगेरा के केरेटिन बिल्डिंग सप्लिमेंट, वो जादा लेने पड़ेंगे, क्योंकि ग्रे हैर जादा केर मांगता है, डेलिकेट होता है, जरूरी नहीं है कि फॉल होगा, क्योंकि आपके बाल ग्रे हैं, लेकिन ग्रे हैर से जादा ज के लिए टिप्स? इसके अलावा आप अपने वाइटमिन्स और वो तो सप्लिमेंट साइचलिकल थेरपी इस वो सब कर नहीं है, और जैसे पहले डिसकास हुआ है कि स्मोकिं है या एक्सेसिव एल्गोहल कंशम्शिन है या बिल्कुल ही इजी गोई लाइस्टाइल जहाँ कोई कंसर्न ही नहीं, आप कुछ भी खा रहे हैं, वो सब चीसों का दिलान आपको रखना ही पड़ेगा, क्यूंकि एजींग और बाकी चीज़ें आपकी जादा जल्दी हो नहीं है, लेकिन फिर भी एक अंडर लाइन इस्टो है ही, कि आपके बाल जल्दी डिटेरोरेंट तो आपको केर करने की ज़रूरत भी रहेगी इन फॉर्म व सप्लिमेंट्स या पर्सनल ही चादा जीज़ेंगा, अब रंग भेत को खत्म करते हैं, ग्रे हो, बलाक हो, कोई और रंग हो, लेकिन आप बहुत सारी रूटीन नहीं, दो-तीन कोई चीज़ें हैं, खाने पीने क कि हाँ, यह आप ले सकते हैं, जिससे आपकी बालों की हेल्थ अच्छी रहे, कलर को छोड़ देते हैं, कलर को छोड़ देते हैं, फ्यू बेसिक हेर केर टिप्स में आपको बताऊंगी, जाहे हमारे बलाक हेर हो या वाइट, हमें अपने हेर को हार्ष सनलाइट से जरूर ब करेगा हाँ, हाँड बालों को बचाएं बिकाज यह और बालों को ड्राइट करते हैं, और अपनी डायत में अपनी डायत में अप ग्रीन लीफी वेजटेबल, एग्स अगर आप नॉन वेच खाते हैं, तो फिश जरूर इंखलूट करिये, इन में बहुत असेंशियल फैट होते हैं जो आपके हैर को हैर ग्रोथ को प्रोमोट भी करेंगे और सपोर्ट प्रोटीन की मातरा डायत में थोड़ी सी जादा लेनी चाहिए क्योंकि बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं यह हमारे हैर के लिए तो बीन जैसे राजमा, चनाज, दाले, इस्पेशली जो वेजिटेरियन है उन्हें स्प्राउट जादा इंक्लूट करनी चाहिए और नट्स एवरी दे फाइफ तो सेवन आमन्स और वालनट बहुत इंपोर्टेंट होते हैं हमारे कलर को भी हल्प करते हैं रिटेन करने में और न्यू सेल्स की ग्रोथ के लिए और वेजिटेबल जरूर इंक्लूट करिये कारेट बीट रूट आमला डालके बिकॉस इतना है क्योंकि इससे ज्यादा आप थोड़ा भी और बताएंगी तो दर्शक पीछे चले जाएगी कि लिस बहुत लंबी होगी लेकिन ठीक है अरी पत्यदार सबजियां खा सकते कि वालनेट और एक ब लंबे समय तक चले और दिक्कत ये है कि प्री मैचूर ग्रेंग हो रही है तो बहुत सारे लोग उसी में स्टाइल स्टेट्मेंट डून रहे हैं लेकिन सर्वे की बात हमने की लोगों को पसंद भी आ रहा है तो फिर क्या दिक्कत है लेकिन बाल का रंग जो भी हो उनको कै ऐसे स्वस्ता रखना अच्छा रखना खास्तोर पर ग्रे एर्जी पसंदे तो उनकी देख बाल थोड़ी जादा कर रही है उन सब की बाते आज हमने यहां पर कर ली बहुत तशुक्रिया आप तीनों ही मैमानों का एन आई होप आपके जो बाल काले दिख रहे हैं लंबे वक्त तक काले रहें मैं अपने ग्रेय एर से इंजॉय कर हुआ थैंक यू नमस्कार Do You Know में आज हम बाचीत करने वाले हैं देश की one of the largest commercial vehicle manufacturer M&M के बारे में महिंद्रा & महिंद्रा दरसल इसकी शुरुवात जो हुई थी वो JC, KC और गुलाम महमद साब की तरसे शुरुवात की गई थी तो इस company का नाम था 2000 में भारत को जब पहली SUV मिली थी तो महिंद्रा & महिंद्रा की तरफ से ही आई थी Scorpio's का नाम था और एक और बहुत interesting fact यह है कि महिंद्रा & महिंद्रा अपना एक खुद का museum भी चलाता है जिसको वो आम तोर पे museum of living history के तोर पे जाना जाता है वहाँ पर कई सारे पुराने automobile से related यह महिंद्रा की history से related interesting चीज़े भी आपको आपे मिलेंगी तो ऐसे कई सारे fact M&M से related है ऐसी कुछ और fact लेकर आगे भी आते रहेंगे Do you know मैं आज हम बाचीत करेंगे देश की सबसे बड़ी passenger vehicle company है निकी मारूती के बारे ले कुछ interesting facts के अगर बात की जाए तो मारूती सुजुकी जैसा की नाम से तो लगता है लेकिन यह है नहीं सरकारी company इसकी शुरुआत दरसल सरकारी company के तौर पर हुई थी बाद में इसका हिस्सा जो था वो इनकी विदेशी पार्टनर सुजुकी को बेचिए गया तो और आज यह पूरी तरह से एक विदेशी company के तौर पर कामकाश करती है इस company के पहले MD जो थे वो संजे गादी साथ ते अ नमस्कार स्वागत है आपका फायदेमन फंड्स में और मैं हूँ नीरच आपका दूस तो आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसे फंड्स से कराने वाले हैं जो भारतनी विदेश में निवेश करते हैं यानि फॉरेंड की जो बड़ी अच्छी बड़ी companies हैं जहां पर पार्शिन इनुवेशन फंड की और इसके जरीए आप दुनिया की जो दूसरे देशों की बड़ी companies हैं उसमें पैसा लगा सकते हैं क्योंकि भारत में लगाने के बहुत सारे आउसर हम लोग हफते बात करती रहते हैं लेकिन इस बार हमने सोचा कि एक ऐसे फंड के बारे बातचीत की जाए जहां पर अपार्चुनोटीज बनती हुई दिख रही होगी तो उसको कैसे टैप किया जाए उसको कैसे समझा जाए इसी बाचीत करने के लिए हमाई साथ हैं डेस मुशल फंड के साहिल कपू जो हैड आफ प्रोडक्शन सेल्स हैं साहिल बहुत-बहुत स्वागत है लेकिन उसको बहुत जानकारी है समझ नहीं होती वहां के मार्केट की वहां क्या चल रहा है तो उसका एक जरीया एक तरीका होता आप लोगों के जरीये वह उसमें पैसे लगाए तो यह जो ग्लोबल इनोवेशन फंड आफ फंड है यह क्या पिले तो यही बताई इसके बा लोगली और जादा तर यह कंपनी जो है टेकनोलोजी कंपनीज है और डिफरेंट मार्केट कैपिलाइशन की है जो अबरॉल फंड का कंस्ट्रक्ट है यह तो फोल्ड उसमें क्या है कि तकरीबन 55% और फंड जो है वो पैसिव इंडेक्स के अंदर इन्वेस्टिंग करता है और तकरीबन 45% और फंड जो है वो एक्टिव स्ट्रक्टिजीज में इन्वेस्ट कर रहा है तो यह कंबिनेशन है दो डिफरेंट आइप की स्ट्रक्टिजीज का और यह कंबिनेशन इसलिए बनाए गया है क्योंकि अगर आप ट्रेडिशनल टेकनोलोजी इन्वेस्मेंट देखें हैं globally वो बहुत concentrated है अगर आप NASDAQ इंडेक्स देखेंगे तकरीबन जो top 10 stocks हैं उनका weightage 40-45% के आसपास है तो जो fang है या बड़ी companies हैं पूरा का पूरा exposure उसमें चला जाता है तो हमें लगता है कि there are lot of opportunity जो इन बड़े stocks के बाहर भी है टेकनोलोजी में इसलिए ऐस इसा construct बनाये गया जिसके अंदर passive और active investing दोनों का लाब मिल सके तो overall यह fund जो है इन sector को track करता है जो यह sector जो है दुनिया में one of the best sector है in terms of its fundamentals in terms of its earnings growth तो यह एक बड़ी opportunity को एकेटर करता है तो इसमें जाधातर यह सारी US listed companies है भले ही वो कहीं और कि हो लेकिन लिस्टेड अगर आप overall global market के अंदर technology companies देखते हैं तो आप देखेंगे कि majority of यह जो companies है US में लिस्टेड है अगर आप जस्त एक overview भी लें जो हम products यूज करते हैं services यूज करते हैं आप देखेंगे से बहुत कम European यह आदर देशों की countries हैं लेकिन हाँ यह fund दूसरी countries में भी invest करता है ऐसा नहीं है कि यह concentrated है सिरफ US में but because design ऐसा है कि सारी बड़ी companies और profitable companies जो है वो US में लिस्टेड है इसलिए इसका जो रुजहान है वो US की तरफ है ओके इसका रुजहान उसकी तरफ है और तक्रीबन साल भर हो चुके हैं आपके फंड के US में इतना उतल बुतल चल रही है और कु इसे में जो निवेशक हमारा आपके फंड में पैसे लगाना चाहता है उसको आप बताइए कि US की क्या इस्तितीव मार्केट की वहाँ पर जी बहुत इंपोर्टेंट है यह समझना की लास्ट एक साल में क्या हुए आप देखेंगे जो नैस्टेक इंडेक्स है जो टेक्नो इसे आपने बोला बहुत चोटे और जो मीडें स्मॉल कैप जिसको बोलते हैं बहुत सारे ऐसे शेर हैं जो 80-90% भी डाउन है लेकिन इसी पीरिट के अंदर आप देखेंगे कि यह जो ग्लोबल इन्वेशन फंड की स्ट्राटजी है हमारे जो निवेशक हैं इसमें काफी तो अबने स्टेमाटिकली स्पीरेट में इन्वेस्ट किया है आपके you are still above water आपके डंज बन रहे हैं और यह क्यों बन रहे हैं कि वो लैटिलिटी ने आपके फेवर में काम किया है लेकि आपका जो मैं इस वह जो को मैं की इतनी उतल पुदल के बीच में इटेक्नॉलजी क तो कैसे देखना चाहिए तो इसके लिए एक सबसे बड़ा important long term trend में आपको बताऊंगा एक general comment है that technology is eating the world, आपने comment सुना रहेगा, यह technology जो है वो दुनिया के सारे profit pools को खा रही है, तो अगर आप पिछले 20 साल का data लेंगे और उसको split करेंगे, technology companies versus non technology companies, यह technology companies क्या होती है, जो software services यह hardware बेचती है, अगर आप इनके दोनों के profit pool देखेंगे, technology versus non technology, पिछले 15 साल में technology companies की bottom line, मतलब profitability pad growth 15% केगर से बढ़ी है, और non technology companies की केगर ग्रोथ जो है, वो 0.5% है, इसका मतलब दुनिया के सारे profits इन companies को मिल रहे है, बाकी जो companies हैं, चाहे वो auto में हो, oil and gas में हो, वो क services खरीद रही है, तो यह technology का long term trend है, इसमें कोई break नहीं आया, अगर हम इसको अभी भी draw करेंगे कि क्या अगले 5-10 साल तक यह trend maintain रह सकता है, तो हमें लगता है, यह trend long term, जो sustainability है, वो अभी भी बरकरार है, उसमें कोई change नहीं आया, लेकिन last एक साल में उतल उतल की हुई, यह जो stocks हैं, बहुत महंगे हो गए थे, अगर आप देखेंगे, जिस NASDAQ को measure करेंगे, जो COVID से पहले NASDAQ की valuation multiple कुछ 18-20 P multiple पर चल रहा था, और COVID के दुरान, जब यह correction आने से पहले, यह multiple 37 चला गया था, जो की all time high है, इससे महंगा शायद यह 2000 में हुआ होगा एक बार, तो यह high multiples की वज़े से, last एक साल में, धीरे-धीरे multiple कम हो रहे हैं, इंटरस्टेट बढ़ने की वज़े से, और यह shares बहुत महंगे थे, इसकी वज़े से, लेकिन जो underlying long term trend है, earnings growth का, मुझे लगता है वो कहीं नहीं गया है, तो यह sector को आप नजर अंदाज नहीं कर सकते, लेकिन you will have to be more strategic, आपको उस ध्यान से निवेश करना पड़ेगा, यह सोचना पड़ेगा कि मुझे कहां entry लेनी है, और किस तरह से invest करते हैं, साहिल, मैं market पे थोड़ा और अपसे समाझना चाहता है, लेकि उससे पहले एक चीज़ा है, चुकि आप fund of fund है, आपने भी किसी वहां के fund में manager है, उसके बाद बहुत कम choices रहती है, क्योंकि वो at the end of the day portfolio control नहीं कर सकता, इसके अंदर हमने क्या किया है, जो हमारा construct है, उससे जो design है, fund का design, वो इसको ध्यान रखता है, वो कैसे रखता है मैं आपको explain करता हूँ, देखिए, जैसे मैं आपको बताए, 5% जो है, मारे पास passive funds हैं, जो index को track करते हैं, अभी index में हमने directly Nasdaq को नहीं खरी लिया, Nasdaq एक छोटा portion है, दूसरा एक portion है, जो है SOX, semiconductor index, जो semiconductor है, वो अपने आप में बहुत बड़ी theme है, तो जो semiconductor index है, उसका exposure इसके अंदर 22% है, और जो active managers है, उसमें हमने क्या किया, एक active manager है, जिनका नाम है, blue box global technology fund, ये एक ऐसा fund है, जो एक fund manager है, William D. Gale, वो इसको manage करते हैं, वो पिछले 20 साल में से multiple years तक दुनिया के number one fund manager रहे हैं technology में, आप उसको technology का value investor बोल सकते हैं, वो unprofitable companies नहीं खरीबते हैं, highly profitable companies खरीबते हैं, और उनका भी रुजहान, semiconductor और equipment manufacturers पे रहता है, और चौथा जो fund है वो small and mid-cap companies में निवेश करता है, वो एक black rock का fund है, next generation fund, और उसका endeavor ये रहता है, कि वो ये चाहता है, ऐसी companies में निवेश करें, जो कि future में large cap बन सकती हैं, तो ये जो चार strategies हैं, ये चारो complementary हैं, जब आप इनमें invest करते हैं, तो आप exposure कुछ ऐसा निकल के आता है, कि आप fang stocks मे concentrated नहीं रहते हैं, आप तीन तरह की company में invest हो जाते हैं, जिनको हम बोलते हैं, डॉमिनेटर, जो कि बड़ी companies हैं, जिनका नाम हम सब जानते हैं, Apple, Microsoft, Alphabet, दूसरी enablers, ऐसी company, जो इन companies को enable करती हैं, और तीसरी disruptor, जो new inventions कर रही हैं, तो ये जो design है, वो इस fund को control करता है, कि कैस 25% active में, राइट सर, नहीं इस समय जो हमारा बेटे जा, 55% जो है, वो passive में है, और 45% जो है, वो active funds, जो है, एक्टिफाइव परसेंट जो है, एक्टिफाइव परसेंट जो है, जो हम लोग चेंज करते हैं, नहीं, ये बहुत gradual process है, जब हमने NFO launch किया था, आपको याद होग ये split जो है, तकरीवन 50 की तरफ जाएगा, और it will stay there, and gradually हम चाते हैं कि जब-जब market गिरे या सस्ता हो, हम अपने active weights बढ़ाएं, क्योंकि जो हमारे active managers है, they buy value, companies, they buy good quality companies, तो धीरे धीरे उसके weight उपर जाते जाएगे, तो आप ये समझ सकते हैं कि 50-50 split रहेगा रहेगा रफली कुछ समय तक, but gradually over the years, हम जो है, two-third और one-third पे in favor of active funds, वहाँ पे move अना चाते हैं, साहिल, आपने semi-conductor की बात की, इस वक्त आपका जो exposure है through fund, वो semi-conductor sector में कितना है, देखे, अगर आप सिरफ S.O.X देखेंगे, जो purely semiconductor है, वो तकरीबन 20% exposure है, आप 20-20% के बीच में, और जो हमारा Blue Box Global Technology Fund है, जो की again, बहुत tilted है semi-conductor equipment के बीच में, उस fund के अंदर ही 40% exposure है, तो उसका जो exposure हमारे पास 30 है, तो 30-40%, मतलब 12% हमें वहाँ से भी आ रहा है, तो semi-conductor as a theme, तकरीबन one-third of the portfolio है, give or take, तकरीबन you can say, अगर exact number देखेंगे, 35%. आपका semi-conductor में है, और semi-conductor इस समय highly under-performer है, rock bottom price में, inventory इतनी built करी, आप even देखेंगे कि Warren Buffett ने TSMC में अपनी stake काट दी, अभी दो दिन पर एक ख़बर आई, last quarter उनने सब पेज दिया, और वो कर्वेशन एक तरफ चले गया या दूसी कमपनी, semi-conductor एक ऐसे दोर से गु supply हो गई, तो बहुत सारे capacity expansions हुए, और US में बाकाइदा एक policy बनाके encourage किया गया कि China और Taiwan के dependency कम हो, अपनी देश में आप semi-conductor बनाईए, और उसकी वज़े से over supply हो रही है हुई, तो ये जो 35% आपका है, ये आपको लगता है कि underperform करेगा, देखें, नीरज जी बहुत ही ब semi-conductor जो है ना वो अपने आपने बड़ा different sector है, जब आप technology की बात करते हैं तो उसमें क्या है, तीन दौर है, पहला जहां पे software बिखता है, ठीके दूसरा जहां पे services बिखती है, तो services वाले जो हो software वाले को help करते हैं, और तीसरा है जहां पे hardware बिखता है, तो hardware जो है वो ती business को भी, अभी एक चौथा element है जिसको बोलते है equipment manufacturer, यह ऐसी companies है जो hardware को equipment बनाती है, जैसे मैं example लेता हूँ, आपको एक company ASML, ASML जो है वो ultra violet brace के through, EUV जिसको बोलते हैं, वो chips design करने में help करती है और उसके पास उसका 100% market share है, ऐसी कोई बूसरी company है जो उसकी तरह काम कर सकती है, TSMC जो है उसके पास तक रीबन 50% foundry business का market share है, तो अगर आप जो मैंने तीन आपको segments बताए, अगर आप इसमें अंदर जाते जाएंगे segments में, deeper जाते जाएंगे, तो कुछ ऐसी company हैं जो जिनके बहुत बड़े moat हैं, long term इनका competition नहीं है, और तीसरा इनके margins बहुत stable है, तो जो business cycle की आपने बात की, जो up and down होती रहती हैं because of demand and supply, वो एक reason है, लेकिन जब ये companies सस्ती हो जाती हैं, जैसे अगर मैं आपको बताऊं, semi-conductor index, जो हमारा ETF जिसके थो हम इंवेस्ट कर रहे हैं, वो October 2022 में 15-year low valuation पे trade कर रहा था, तो it is a matter of time की कभी है valuations improve हो, क्योंकि जैसे म bottom line growth का, वो अभी तक नहीं किले, तो इसलिए हमें लगता है कि अगर आप जो हमने जब NFO किया था, हमने इसको बोला था SIP का NFO, अगर आप systematically इस sector में invest कर रहे हैं, over the longer term, अगर earnings growth play out होती है, तो ये sector अच्छा ही करेगा, तो मुझे लगता है कि ये 6 महीने एक साल की जो volatility ये साहिल कांट agree more, ASMC के बारे में मैंने पढ़ भी रखा है, और इस sector में बड़ी दिल्चस्पी है, तो मैंने इसको काफी deeply पढ़ा, तो आप जो कह रहे हैं, बहुत सही बात है, तो आपने शुरुआत में तीन चीज़े कही थी, एक होता है डॉमिनेटर, एक होता एनेबलर, तीसरा होता है, डिस्रप्टर, इसमें एक और आता है, पॉलिसी डिस्रप्टर, जो हाँ पे गॉर्मेंट राके इंट्रिविन करती है, वो एक और डिस्रप्शन जो मैं देख रहा हूं कि हर देश में हो रहा है, खास तरो पर समय कंडॉक्टर को ले करके, उसको कैसे डिसक है उसका एक्सपोजर उन कंपनीज में होना चाहिए जिनका डिस्रप्ट होना बहुत मुश्किल है दूसरा मैं आपको बता हुगा जो सेमी कंडॉक्टर एज युनिवर्स है क्योंकि हम उसको डिसकस कर रहे हैं वो युनिवर्स किसी कंट्री में नी बैठा हुआ जैसे आप और मैं जानते हैं कि इंडिया जो है वो सेमी कंडॉक्टर प्रोडक्शन है बहुत पीछे हम कुछ जाला चिप्स नहीं बनाते हैं बिल्कुल भी नहीं बनाते हैं लेकिन आप यह देखेंगे कि जो फैबलेस मनिफैक्ट्टर हैं जो यह चिप को डिजाइन करते हैं उसके स समार्टेस्ट पीपल और सिटिंग इन पूने तो कहीं न कहीं हम भी उसमें मिले हुए हमारा भी एक चेन के अंदर हाथ है सप्लाइचेन के अंदर तो ऐसी बहुत सारी कंट्रीज है जैसे तायवान है जपैन है यॉनाइटेट सेट्स है इस्राइल है यह सारी कंपनी जो है प्रोड़क्ट बना पाता है जैसे अगर वो कालजीस के लेंस नहीं लेगा तो अपने चिपसेट मेरेफेक्शर करने की एक्विपमेंट नहीं बना पाएगा तो इन सब को मैनेज करना जो है वो अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है और पॉलिसी इंटर्वेंशन अग इस लिए इसका जो यूसफुलनेस है वो कभी अभी जल्दी खतम नी होने यहां पे चोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक से वापस आएंगे तो यह जानने की कोशिस करेंगे कि एकमुस्त पैसा लगा दें या थोड़ा-थोड़ा करके लगाए क्योंकि वोल्टैल्टी हो स दरसल स्पाइस जेट के बारे में बहुत सार इंटरस्टिंग फैक्ट्स है सबसे पहला तो कंपनी की जो इनीशल शुरुवात हुई थी वो दरसल मोधी लुफ्त के नाम से हुई थी जो की एक SK मोधी ग्रूप और लुफ्तांसा की वीच का टायब था बाद में इस कंपनी जो ए, O, C certificate है ने की एर operator certificate है वो certificate मिला अज़य सिंग सहाब को और उस कंपनी की शुरुवात की Spice Jet के नाम से Spice Jet के सारे planes दो होते हैं वो किसी ना किसी spices के नाम पर रखे जाते हैं निसाल के तoter पर आप् कोरियंडर, čili, turmeric, red, calamari, mustard, pepper और ये सब Spice Jet के Aeroplanes के नाम है और जब भी आपको इसकी उड़ान में बैठे तो इसके cockpit के नीचे देखेगा ये नाम लिखेगा आपको कहीं न कहीं दिखाई पड़ेंगे एक और इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि अजेस सिंग सहाब वो आदमी हैं जिनका बहुत important contribution था DD Sports के launch में और DTC buses दिल्ली में जो चलती हैं उसके losses को cut down करने और turn around करने में भी अजेस सिंग सहाब का बहुत major contribution रहा है तो कुछ interesting fact Spice Jets related आगे कुछ और fact लेकर आपके लिए आते रहे हैं Do you know में आजब बाचीत करने वाले हैं देश की सबसे बड़ी IT company और देश की दूसरी सबसे बड़ी company TCS के बारे में special national stock exchange जिसका software 1994 से जो software इस्तमाल करा है इसको आप हर रोज इस्तमाल करते हैं वो TCS ने provide किया है इतना ही नहीं TCS के पास एक world record भी है देश की सबसे बड़ी depository services बनाने का और वो भी महस पांच महीने में NSDL के लिए उन्होंने depository services प्रोवाइड की थी और वो पांच महीने के अंदर ही तयार कर दिया था जो की world record था State Bank of India जो की देश का सबसे बड़ा सरकारी bank है उसकी जितनी भी branches है वो आज भी TCS का software यूज करते है तो इस तरह का scale आप अंदाजा लगा सकते हैं 2004 में TCS के listing हुई थी है और वो करीब-करीब 7.5 गुना उस समय पर IPO लिस्ट हुआ था और कमपनी बतौर तीसरी सबसे बड़ी कमपनी के तौर पर लिस्ट हुई थी है टाटा ग्रूप के कुल मुनाफ़े का 50% हिस्सा अकेला TCS देता है और टाटा ग्रूप के कुल करमचारियों का roughly 60% हिस्सा अकेला TCS देता है तो इस तरह के कुछ interesting fact TCS related आए कुछ और fact लेकर भी आते रहेंगे CNBC आवास है बजट का असली destination CNBC आवास की बजट मेगा कवरिज का YouTube पर दब दबा बजट के दिन YouTube पर मिले अपने competitors 179% ज्यादा भी बजट के दोनान मिले आपके देशमार प्यार और विश्वास के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिखते रहें CNBC आवास आपके मुनाफिय की बार Do You Know में आज हम माचीत करने वाले हैं Tata Samoo की एक कंपनी टाइटन के बार राने एक वाल फिल्टर स्वागत है आपका फाइदेमन फंड्स के इस खास पेशकस में जहां पे हम एक Fund of Fund के बात करें हैं DSP, Innovation Fund की जो Global Market पे पैसे लगाते हैं और High Probability वाली जो Technology Companies हैं उन में निवेश करते हैं क्या benefit आप इसका ले सकते हैं कैसे इस इस पे बात्चेक करेंगे जो Companies है आपके portfolio में दर्शकों के लिए आप तो जानते ही होंगे कि बहुत सारे Innovations जहां पर हो रहे हैं इसका नाम भी Innovation Fund है लीड वही Companies करती है दुनिया राज उनी का होता जो Company Innovation करती है जिसके R&D बहुत स्ट्रॉंग होती है जिसके एक चोटास एपल की एक वाच आने वाली है जो आपकी Diabetes को ट्रैक करेगी 24-7 अगर आप घड़ी बादे हुए तो वह नियर परफेक्शन पर है जिस दिन वह लाँच होगी मल्टी बिलियन डॉलर के पार्चनोटी ह जिसको भी दिक्कत होगी उसको गड़ी शायद पहननी पड़े ज़्यादा अच्छे के लिए तो अब एपल के लिए एक बहुत बड़ी पार्चनोटी खुल रही है और वो इस फंड के जरीए आप ट्रैक कर सकते हैं साहिल ये बताई कि अगर माली ये इस फंड में कोई ल चल रही है अभी भी हमें लगता है कि एक स्लोडाउन जो है यूस एकॉनिमी में आ सकता है लगातार साड़े चार पांच परसें का इंटरस्टेट एकॉनि जेनरली वरदाश नहीं कर पाती अगर ऐसा होता है तो टेक्नोलोजी शेर्स में भी वो लैट्रीटी आएगी वो हमारी recommended strategy है और हम काफी खुश हैं कि most of the investor जो हमारे fund में वो इस route को follow भी कर रहे हैं निकले नहीं कोई पिछले एक साल में ऐसा नहीं दिखा ना कि लोग नीरा जी यह surprising data है कि जो almost all 99.1% investor है straight through their sip तो हमने कोई भी सिप ज़्यादा कुछ sip cancellation नहीं देखी है में भी at the margins अज़िए एक साली बताई कि जैसे यूएस में आप लोगों की बातचीत तो होती होगी चुकिए आपने वहां के फंड पर से लगया तो वहां के stable होगा बहुत uncertainty मतलब वहां पर फेट को भी नहीं पता उसके भी गवर्नर अलग अलग बाते करते रहते हैं तो आप लोगों क्या sense क्या लग रहा साल मेने डेर साल 6 महीने कब यह stable होगा अगर ना कम से कम गिरे चड़े नहीं पतातों में जो की बहुत अच्छा है और हम कुछ रिपोर्ट में भी मेंशन कर रहे हैं अगर आप पिछले 100 साल का डेटा देखेंगे और SNP को लेंगे US का मार्केट तो ऐसे केवल चार इंस्टेंस हैं केवल चार सौ साल में जहां पर मार्केट लगा अतार दो या उससे ज्यादा साल से गिरा है तो 2022 में बजार नेगटिव था यूएस का तो अगर यह 2023 में भी नेगटिव होता है तो यह पांचवाए इंस्टेंस होगा पिछले 100 साल में इसका मतलब हम कहीं न कहीं extremes के आसपास हैं अगर आप year on year chain देखेंगे लेकिन इस साल बजार अभी भी positive है तो A, long consolidation को rule out नहीं करना चाहिए जहाँ पर अंदर correction आएगा B, starting valuation 22 में बहुत जादा थे तो एक तो साल लगते हैं इस valuation को normalize होने में, earnings को normalize होने में तो mostly expectation यही है कि अगले 6 महिने में you will be in a consolidation phase तो अभी तो NAV ने सारा discount ले लिया होगा जितना उपर नीचे हुआ है market में तो एक better timing भी है चुकि महाँ के market ठंडे है और SIP के जरीए आप करेंगे तो आपका average cost of acquisition NAV की और नीचे आगी अगरे साहिल एक generally लोग पूछते हैं इसमें कोई tax implication अलग से तो नहीं है न जो global fund of fund होते है mutual fund के route के through they remain one of the best investments to take global exposure because बाकी सारे route जो है वो less tax efficient है तो अगर आप दुनिया के बड़ी companies में innovation वाली companies में और leading companies में bet करना चाहते है और आपको लगता है कि वहाँ की growth के आप participant बने वर्ल्ड growth की participation करें तो आपके लिए एक बहतर fund हो सकता है क्योंकि इसमें उन company को शामिल के आता है जो world को lead करती है technology के मामले में innovation के मामले में और कमाई के भी मामले में क्योंकि apple की balance sheet आप देखेंगे तो आप चौक जाएंगे कि इतनी बड़ी balance sheet हो सकती कि किस देश की दुछार देशों की GDP नहीं होगी तो उसका फायदा आप इसके जरीए उठा सकते हो साहिल ने बहुत ही interesting तरीके से हम लोगों को यह समझाया कि कैसे global market में आप अपनी participation ले सकते हैं और आप अपनी लिए एक अच्छा fund ले सकते हैं जिससे आपकी wealth create हो लेकिन long term में और better strategy इसलिए मैंने बड़ा blend question पूछा था कि SIP लगा है या अच्छे से समझा होगा और उनको अगर इस growth में participate करना है तो वो DSP के इस fund के बारे में जरूर सोचेगे बहुत बहुत शुक्रिया साहिल भाइसा जोनने के लिए है तैंक्यू नीरज तैंक्यू वरी मच दूइनोवे आज हम बाचीत करेंगे Colgate के बारे में दरसल ये रोज बरोज स्क्वाल होने वाला Colgate एक्च्छल में एक multinational product है ये इंजिन कंपणी नहीं है और इसकी शुरुवात 200 साल पहले William Colgate साहब ने की थी दसल Colgate ने toothpaste कारोबार में जो फोरे है ये वो कारोबार की जो शुरुवात है वो William Colgate साहब के demise के 16 साल बाद शुरू की थी उससे पहले 10 साल तक Colgate जो था वो perfumes के कारोबार में था और perfume बेचने और बनाने के कामकाज के अंदर ये काफी aggressively कामकाज करता था इसके अलावा कुछ और interesting facts में Colgate शुरुवाती कारोबार में जो अपना toothpaste है वो कुछ jars के जरीए बेचता था लेकिन वहां से लेके आज तका सफर ऐसा है कि आज Colgate दुनिया भर में 40% market share ओन करता है निकि दुनिया की आधी अवाधी करीब करीब Colgate के product को इस्तुमाल करती है इसके अलावा कुछ और interesting facts में एक fact ये भी है Colgate का कामकास तो करीब 200 देशों में है लेकिन Colgate मेहज दो देशों में ही listed है जिसमें एक है US और दूसरा है भारत तो कुछ ऐसे interesting facts आपके लिए Colgate के लिए साथी साथ कुछ और fact लेकर आगे भी हम आते रहे हैं Do You Know में आज हम बाचीत करने वाले हैं अमारा राजा बैटरीज के बारे में दरसल इस company से रिलेटिव बहुत सारा interesting fact है लेकिन सबसे interesting fact तो इस company के नाम के साथ ही शुरू हुआ था दरसल इस company का जो नाम है अमारा राजा वो actual में जो existing promoter है उनके grand parents के नाम पर लिया गया था जहां पर company के जो जैदेव गाला साहब है उनके grand parents में उनकी माता जी का नाम था अमरावती और साथ साथ राज गोपाल नाइडू इन दोनों को मिला के company का नाम अमारा राजा बना जैनि हरत किसी गाड़ी जो powered by है वो अमरा राजा बैटरी है साथी साथ Singapore की हर दूसरी गाड़ी जो है वो powered by अमरा राजा बैटरी है इसके अलावा कुछ और interesting facts में एक देश का सबसे मजबूत और सबसे बढ़िया tank, urgent tank इसकी भी बैटरी अमरा राजा की तरफ से ही provide किया और अमरा राजा बैटरी का ना केवल आटो मूबील में कामकाज है बलकि रेलवेज, डिफेंस, टेलीकॉम जैसे कई सारे और सेक्टर हैं जिस पे कंपनी का भी कामकाज है तो कई सारे रडार्स के लिए भी कंपनी बैटरी इसके अलावा एक और interesting fact ये भी है कि देश का हर तीसरा टेलिकॉम टावर जिसको जिससे आप मुबाइल की connectivity पाते हैं उन टेलिकॉम टावर की बैटरी को भी आमरा राजा बैटरी ही बैटरी प्रोवाइड कराता है साथी साथ आमरा राजा बैटरी ना केवल गाडियों के लिए उटो मुबील के लिए, नेट वर्क्स के के लिए रेडार्स के लिए टेलीकॉम के लिए रेलवेस के लिए बैटरी प्रोवाइड कराता है वालकि कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट में ये भी एक फैक्ट है कि आमाराजा बैटरी ताज महल के लिए अगर ताज महल की जो बैटरी है उनको भी आमाराजा बैटरी ही प् नमस्कार CNBC आवाज पर आप देख रहे हैं फ्रॉपटी गुरू और आपके साथ मैं हूँ विपन भट लेकर हाज़र है फ्रॉपटी गुरू का ये ताजा तरिन एपिसोड आपके लिए तो रियल स्टेट में हलचल जारी है कुछ कुछ चीजें लगातार होती रहती है बजट का इवेंट हो चुका है ब्याज दोरें बढ़ चुकी है अगली RBI पॉलिसी का इंतजार रहेगा इस बीच काफी कुछ होता है कुछ डेवलिपर्स के दाम थोड़े उपर नीचे कहीं पे इन्वेंटरी नहीं आ रही है तो कहीं अभी भी मिलने ही रही है तो ये सारा कुछ रियल स्टेट मारकेट का एक ताज़ा अपडेट आपको देंगे और साथ में आपके सवालों के जवाब तो रहें गई हमारे साथ आज के हमारे मेमाने नारॉक के प्रिजिदेंट केबिल मारकेट्स मुहमद असलिम साब सर बहुत बहुत सवागत है आपका प्रॉप्टी गुरू में तो हमेशा की तरह दर्शकों के सवाल जवाब लें उससे पहले बहुत शॉट में छोटा सा ब्रीफ सेनॉपसिस अभी तो नॉन इवेंट हो गया जितने इवेंट होने हो गए हैं और आगे हमें बस मारकेट की चाल देखनी होगी लेकिन ताजा समाचार क्या है सर ताजा समाचार ठीक लग रहा है अभी मैं तो यही पॉजिटी भी रहता हूं काफी जैसे हमने पहले भी एक बार बात किये कि रेट ओफ इंट्रेस को अभी लोग थोड़ा सा समझने लगें कि आपका जो लॉंग टर्म स्कीम रहता है कि आप इंवेस्टेट रहते एक प्रॉपर्टी में कुछ 10-15 साल तर तो उसमें इस टम जो मार्केट में साड़े आठ हैं तक हम पहुंच गए हैं या नौ तक भी हैं हम लोग लेकिन वह वह आपस कम हो जाएगा लेकिन अल्टिमेटली क्या होता है कि एक और गैनिक ग्रोध जो इससे बहुत बड़ाया फैक्टर है कि इस बार जो रेट ओफ इंट्रेस बढ़ रहे हैं या जो भी इसका इंपक्ट है वो इतना नहीं देखने को मिल रहा है और उसमें दूसरी बार अच्छी बार यह भी है कि बैंक्स और अपना ये रेल स्टेट डेवलोपर्स भी इसके बढ़ा बढ़ा भी है क्योंकि इंपुट कॉस्स बहुत बढ़ता जा रहा है तो वो कुछ और कुछिश कर रहे हैं कि जिससे की लोगों का जो एक खरीदने का सिलसला यो खतम ना हो अभी हम लास्ट कॉर्टर और फिरेंशल येर में हैं तो सभी बैंक रेट ऑफ इंट्रे अच्छी नहीं है लेकिन बुरी भी नहीं है और मुझे लगता है इहां से एक्सपेक्शेशन तो यही है कि अगली RBA पॉलिसी में रेट इदर स्टेबल रहेंगे या हो सकता है कुछ अपने लिए खुशकबरी आए बट फिलाब ले कहता हूं कि अभी मोमेंटम अभी भी लेकिन चुलिए अब सवाल-जवाब कि सेसले को शुरू करते हैं हमारे पहले कॉलर हैं सचिन श्रीमन बाले आप हमें मुंबई से कॉल कर रहे हैं सचिन जी बहुत स्वागत है आपका क्या पूछना चाहेंगे अब इतना धीमे क्यों बोल रहे हैं किसी से छुपा के बोल रहे हैं क्या घर में कोई सुनना ले आ रही है लेकिन बहुत ऐसा लग रहा है कि धीमे बोल रहे हैं जी बोलिए मैं पूछने में पॉपर्टी मतलब बुक किये तथावड़ी लोकेशन में मिलेनियम एटलास तो 52.5 में आप्रोचिवेट 698 कार पे डिय रहे हैं तो मैं सा अप्रैशेशन और डेवलोप्टी फूचर क्या रहे हैं उसका मैं जानना चाहता हूँ ठीक है जी कैसा रहेगा बुक तो आपने कर दी है मिलेनियम पैसिफिक तथावड़े पूने में असलम साब बावन लाक के आसपास की प्रॉपर्टी है अभी मिलेगी इन्हें बाकी थोड़ा जानना चाहते है कैसी प्रॉपर्टी है डेवलपर कैसे है वक्त मिलेगा आगए अप्रेसियेशन इन जनरल जो कोई भी जानना चाहता है अपनी प्रॉपर्टी के बारे में बिल्कुल जैसे आपने बोला कि इन्होंने बुक तो कर दी है तो आप इस पे निश्चिंत रहें मिलेनिम डेवलपर के बारे में कुछ नेगेटिव नीज नहीं है मार्केट में और वो एक अच्छे डेवलपर कहलाते है वेस्टन पार्ट पूना के तो मुझे लगता है कि आपने उसमें अगर कुछ होम लोंस अगरा लिया होगा तो कुछ डूडिलिंस आपने अपने एंड पे भी किया होगा अब आपने ले लिया है और आप उसमें अगर बने तो डेफिनेटली ये अच्छा एरिया है वेस्टन पार्ट पूने बहुत अच्छा करता है पूना में इस्ट और वेस्ट ही दो पार्ट है जो बाकी इलाकों से बेटर करते हैं और वेस्टन पूने में थोड़ा सा भी गर्मी भी है क्योंकि अभी इस तरह से जो मुंबई क तरफ जाने वाले जो पूरे एरियाद हैं उसमें काफी डिवलप्मेंट हो रहा है जैसे एरपोर्ट ही आने की बात है तो एरपोर्ट एक बार आने के बात यह एरिया और होट जाएगा तो आपका जो इंवेस्टमेंट है वो काफी अच्छा है और ताथावड़े अपने आइटी परक पुरा आपके पास है इसके अलावब ही गोड़े में और वाकर में भी काफी इघावड़े से तो अवरल एरिया का डेवलप्मेंट काफी स्ट्रॉनरं है Metro I think वो भी next 2-3 years में complete हो जाएगी उस एरिया की तो आपका एक investment अच्छा है आपको उसमें बने रहना चाहिए और आप निश्चिंत रही है आपको return तर अच्छी इसमें आएंगे Long term investment रहना पड़ेगा लेकिन चलिए सचन जी तो अच्छा है हमारे अगले caller NITIN साथ नितिन कुमार गुरुगराम से कॉल कर रहे है NITIN जी बहुत स्वागत है आपका क्या होगा आज आपका सवाल Hello Hello Sorry, thank you Thank you sir Thank you for the call So मेरे प्रशेशन यहीं कि 3BHK I was looking for the ready to move in apartment With all the amenities But the budget is constrained Is around 1.2, 1.3 And looking in the central गुरुगाओ area like Sona which is like sector 48, 59 Or extension road if possible Okay, but you need a ready position With all amenities Right, right So Guru Gram का एक पर फिर सवाल है Assam साब पिछली बार भी जब हम बैठे थे तो काफी सवाल थे वहाँ के And NITIN चाहते हैं That ready to move in इने मिले This sector 56 Golf course extension Sona road 48 I mean कुछ भी है It's open, they are open to all Or करीब सवा करोड से 1.3 टक का ये बजट रखते हैं लेकिन ये कि थोड़ा ready to move in देख रहे हैं देखे, specially Guru Gram की बात करे हैं और जिस areas में ये बात कर रहे हैं वो last three years में काफी Strongly sought after रहा है Buyers का और काफी जो inventory है वो उनकी consume भी हो गई है तो मुझे लगता है करीदन ये भी है इनका कि वो ready to move in नहीं देख रहे हैं तो मुझे लगता है ज़्यादा तर आपके लिए option resale में ज़्यादा अच्छा रहेगा तो उसके लिए कुछ तो option में आपको दे सकूंगा लेकिन उसमें मेरा advice यही रहेगा कि आप किसी अच्छे real estate consultant के साथ connect करीजे और उनको अगर उनके थुरू आप जाएंगे तो आपको काफी ready to move in जो आप specially देख रहे हैं with all amenities और आपके budget में भी हैं तो काफी उसमें units मिल जाएंगी क्योंकि जो अभी developers के पास हैं तो अभी prizes क्योंकि गुरू ग्राम में especially काफी बढ़ गए थे तो वो अभी थोड़ा आपको expensive मिलेंगी तो अगर आप resale में जाएंगे तो आपको जादा अच्छा रहेगा I think resale में अभी भी काफी लोगों ने जो buy कर लिया था और वो उसमेंसे अभी भी निकलना चाहते हैं जो पुराने investors हैं वो flats आपको काफी अच्छे prize में अभी भी मिल सकते हैं तो मुझे लगता है वो एक तरीका या एक route आप ले सकते हैं दूसरा इन सब एरिया में जैसे societies काफी developed हैं जैसे एक प्रेना society है मज़ूर जीवन अपार्टमेंट्स हैं जलवाईू टावर्स हैं दिव्य अपार्टमेंट्स हैं यह सब हैं कुछ societies के नाम जहां पे आप देख सकते हैं कि आपको वहाँ ready to move in मिल सकता है क्योंकि यह established societies है बाकी क्योंकि इतना बड़ा area है आपका जो आपने बोला है तीम चार आपने area बताएं तो उसमें तो better option यही रहेगा कि आप अगर इसमें reseal में जाएं और जो investor flats ने उनको थोड़ा target करें हैं तो आपके हिसाब से आपको मिल जाएगा चले नितिन जी तो थोड़ा देखना पड़ेगा reseal market में भी बहुत ready to move in वहाँ पर availability इस वक्त नहीं है reseal में भी हो सकता है आपको कुछ अच्छी चीज मल जाए बाकि कुछ एक नाम आपको यहां असन साब ने बताए कुछ और आप देख सकते हैं तो एक बाद थोड़ी नजर मारिए और अगर फिर कुछ लगता है तो उम दुबारा बात करेंगे एक चोटा ब्रेक यहां पर ले ले लेते हैं इसी के साथ लेकिन ब्रेक के बाद बात चीज चारी रहे Do You Know में आजम बाचीत करने वाले हैं DLF की Delhi Land and Finance यह सबसे पुरानी रियल स्टेट कंपनियों में शुमार है 1946 में इस कंपनी की शुरुवात हुई थी और चौदरी रगवेंदर सिंग साहाब ने इसकी शुरुवात की थी कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट यह भी है कि दिल्ली में जो बहुती प्रॉमिनेंट एरियाज हैं जैसे कि ग्रेटर केलाश, हौस, खास, साउथ टेक्स, शिवाजी पार्क यह कुछ ऐसे एरियाज हैं जिनको DLF नहीं डेवलप किया था और कुछ और इंटरस्टिंग फैक्ट में कमपनी का आई-प्यो आय था 2007 में और उस नमेकाओ सबसे बड़ा आई-प्यो के तौर पे शुमार था जो कमपनी के मालिक हैं कुछल पाल सिंग साहब वो एक समाने में इस कमपनी को 27 लाख रुपे में बेचने को बिलकुल तयार ही हुए थे लेकिन फिर उनने वो फैसला वापिस ले लिया और आज ये कमपनी करीब-करीब एक लाख करोड रुपे की वर्थ रखती है जनरल एलेक्टरिक पहली सबसे बड़ी ग्लोबल कमपनी थी जो कि इस कमपनी के लीज ओफिस पेस डीलेफ सिटी में आने वाली थे और उसके बाद धीरे-धीरे कई नाम जैसे British Airways, American Express, Nestle, IBM ये कुछ ऐसी नाम थे जो कि बाद में आते हुए दिखाई पड़ा है तो ये कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट, TLF से रिलेटेड आगे भी कुछ और पैक्ट लेकर आते है विल्कम बैक सीन बीसी आवास पर आप देख रहे हैं प्रॉप्री गुरू मैं हूँ गतिन भट और आपके सवालों के जवाब देने क्लिए हमारे साथ बने हुए हैं तो चलिए फड़ा फड़ा आगे बढ़ते हैं कुछ बेल्स और ऐसमेस हमारे पास हैं वो हम ले ले लेते हैं रेंटल ये कह रहे हैं करीब आठ से नौँजार रुपे महीने आ रहा है मेंटिनेंस ही अकेला चार अजार रुपे है अब थोड़ा कन्फ्यूजड हैं कि क्या ये सही रहा या गलत रहा और आप इसे रखें बेचें क्या कर तो असलम साब रेंटल यील्ड का तो इशू थ रहा जार मतलब आज़े से ज़्यादा किराय तो मेंटिनेंस भरने में जाता है आप थोड़ा कन्फ्यूज हैं कि ये प्रॉपर्टी में बने रहना चाहिए या इससे बीच देना चाहिए आपने बिल्कुल ठीक बोला कि वो एरिया टो एरिया डिफर करता है और क्योंकि व क्योंकि 2015 का एक्पेक्टेशन के साथ पोडेशन था बनना शुरू हो अगर 2012-2011 में तो इंडर्स्टैंड कि वो कॉलिटी भी अभी वैसी नहीं रही होगी तो मेरे सला में क्योंकि आपका जो मैक्स नहीं बैठता है इसमें कि अगर आप 4000 मेंटिनेंस में दे रहे हैं तो द या मीरा रोड तक भी आप उसमें देख सकते हैं तो मुझे लगता है कि थोड़ा वहां से निकल के आप अगर इन एरियाद में ट्राइ करेंगी तो आपको आपका जो प्राइस का एक प्रिसीशन है वो भी जल्दी मिल जाएगा और अगर बाद में रेंटल वैल्यू भी द ये लाके हैं साइज वन भी एच के देख रहे हैं 35 से 50 लाग तक का बजट रखते हैं अंडर कंस्रुक्शन इनको चलेगा और मुंबई से कौन सा इलाका बहतर होगा ये दो तीन जो इनोंने इलाके बताएं पहले तो थोड़ा सा वहीं पे जीरो इन करना चाहते हैं तो अस देखें जिस तरह से अभी इंफ्रस्रक्ट्ट्चर और जिस तरह से पूरा प्लानिंग चल रहा है तो मुझे लगता है इनको नभी मुंबई वाले एरियास देखना चाहिए उल्वे मेरे लिस्ट में रहेगा पहला आपका लेकिन अगर आपके बजट में वह कंस्रेंट र जाएगा सास्ताद उसके आसपास के इलाकी में चाहिए आप इंवेस्टर की तरह इंवेस्ट कर रहे हैं या आपको रेंटल यूट चाहिए वो काफी अच्छी मिलेगी क्योंकि कि वहां से अधर पार्ट्स अब मुंबई है या पूने की तरफ आप जाना चाहते हैं वो का 55-50 लाक्स में आपको उन एरियाद में देखना चाहिए तो वो फ्यूचर में उनके प्रास्पेक्ट काफी ब्राइट है जी चले तो ये सला हो गई यहां पर विजे साब के प्रदीब जी के लिए और आई होप कि उसको इन से मिलेगा काफी गाइडलाइन रहेगी उनके ल ये हमारे साथ डिस्क्स किया बहुत शुक्रिया शो पर आने के लिए तो चलिए एक छोड़ा सा ब्रेक ले ले लेते हैं यहां पर लेकिन ब्रेक के बाद कहीं मैं जाईएगा क्योंकि हम आपको लेकर चलेंगे दिली NCR के गुरू ग्राम इलाके में उस पर अक्सर काफी सा अवाल आते हैं तो हमने सोचा क्यों ना जरब इलाके का पूरा प्रोफाइल आपको बताया जाए इस वक्त वहां क्या माहौल है प्रॉपर्टी का बाजार कैसा है तो गुरू ग्राम की पूरी तस्वीर इस ब्रेक के बाद Do you know मैं आज हम बातचीत करने वाले है होटल अशोका के बारे में दरसल यह ITDC के नाम पर रखा गया था इसलिए अशोका पहले इसका नाम था बाद में अशोक कर दिया गया दरसल कई साल पहले जब यूनेसको की इवेंट में पंडे जवाल नाल नहरू साब गए थे तब उनको लगा था कि इंडिया को भी मार्क बनाना चाहिए और उसी के ही अगले यूनेसको मीटिंग से पहले उनोंने सुचा कि भारत को भी बढ़िया फाइव स्टार वो जरूर वहाँ पर जहां पर मीटिंग हो पाई इस तरह की जगा बना कर देंगे तो तब उनोंने इस तरह के डिसीजन लिया और उसके साथ ही अशोका होटल की स्थापना की उपर का काम काज करना शुरू हुए लेकिन उस समय पर तो इतनी एमेनिटी नहीं थी लेकिन विट टाइम इसको डेवलप किया गया और अगली यूनेसको की बैठक से पहले इसको रेडी भी कर दिया गया साती साथ ये पहला फाइव स्टार और कन्विंशन हॉल था जो की इस इवे पंचन हॉल वाला कोई अगर होटल है दिल्ली में तो वो अशोका वलकम बैक आप देख रहे हैं प्रॉपटी गुरूर आपके साथ मैं हूँ विपिन भट और अब वक्त है कि हम आपको लेकर चलते हैं दिल्ली NCR की तरफ जैसे हमने ब्रेक से पहले आपसे कहा तो और खास तोर पर हमारा फ्रोकस होगा गुरू ग्राम में क्योंकि वह वहा का सबसे होट प्रॉपटी डेस्टिनेशन एक बार फिर उभर कर आया है तो 2023 में प्रॉपटी मार्केट वहां कैसा रहने वाला है अगर आप वहां घर खरीदने का सोच रहे हैं तो यह जान करें आपके लिए काफी अच्छी होगी तो चलिए एक नज़र डालते हैं ग्रू 2022 रियल स्टेट के लिए काफी अच्छा साबित हुआ इस साल न सिर्फ होम लोन पर ब्यासदर करीब 6 फीसदी तक गिरा बलकि रियल स्टेट डिवलपर्स ने खुब डिसकाउंट भी दिया इसी वजह से मकानों की बिक्री बेहत उत्साह जनक रही इसका सीधा असर देखने को मिल रहा है भारत के सबसे भावी रियल स्टेट लोकेशन गुरुग्राम पर गुरुग्राम के उबरते इलाकों जैसे द्वार का एक्स्प्रेस स्वे सदन पेरिफिरल रोड के आसपास का इलाका पटोदी रोड या फिर एन एच एट ने बीते कुछ वार्षों में काफी प्रगति की है और धीरे धीरे अब ये और प्रगति के और अग्रसर है निव गुरुग्राम के सेक्टर 92, सेक्टर 93 और सेक्टर 79P होम बायर्स के लिए प्राइम डेस्टिनेशन है और इन सेक्टर्स में ट्रेंड्स काफी बेहतर देखने को मिले हैं चाहे वो अफॉर्डबल हाउजिंग हो या फिर लक्षरी हाउजिंग जो निव गुरुगाओं का एरिया है वो अपना घर चाने वालों के लिए परफेक्ट रिल स्टेज टेस्नेशन के रूप में उभर रहा है कोविट के बाद लोगों के अंदर अपना एक खुद का घर होने की एक इच्छा और साथ-साथ वो इंडिपेंडेंट हो इसकी इच्छा बढ़ गई है गुड़गाओं इंफ्राक्चर के लिहाज से बहुत ज़्यादा तरकी कर रहा है और गुड़गाओं की जो सबसे बढ़िया बात है कि इंफ्राक्चर के अंदर गुड़गाओं में डिवल्पमेंट का लेवल ये है कि लगातार बहुत स्पीड से इंफ्राक्चर बढ़ उसके चार बैंच मापी हैं, सबसे पहले Northern Periphery Road यानि की द्वार के एक्सप्रेसवे इसको बोलते हैं, दूसरी Southern Periphery Road, SPR, तीसरी CPR Central Periphery Road और चोथी सबसे वड़ी Sona का जो एक्सप्रेसवे अभी जो इंडिया का largest एक्सप्रेसवे बना है और जिसका अभी मोदी जी ने इनौ इन सारे एक्स्प्रेस्वेज ने प्लस में इंफ्रेचर की इतनी स्पीड ने वुर्गाओं को एक पर्फेक्ट डेस्नेशन की तौर पे उभार के रखती है और उसका रिफ्लेक्शन आज प्राइस ग्रोथ के एंगल में भी बहुत जाजा नजरा रहा है जहां तक मुझे एस है यहीं कैपिटल एक्समेंडिजर का डेप्लाइमेंट है करीवन 33 परशंट से बढ़ा दिया है और इवन अर्बन इंफाचर के लिए भी उन ने एवन दस जार क्रोड रूर्पे का एलोकेशन अलग्सी किया है और उस सब का ही जो इंपेक्ट आएगा वो जितने भी ज़्यदा पॉजिटिव इंपेक्ट आना चाहिए और हम इस चीज को पिछले दो साथ से विटनेस भी करें हैं गुरुग्राम में रियल स्टेट के शेत्र में हुई तरक्की कश्रे यहां के उभरते डेवलपर्स को जाता है जिन्होंने गुरुग्राम के काया ही पलड़ उन्हीं में से एक नाम है सिगनेचर ग्लोबल इस ग्रूप ने यहां रह रहे हैं लोगों के मानसिकता बदल दी जो सोचते थे कि गुरुग्राम में एफॉर्डबल घर की कल्पना नहीं की जा सकती है सिगनेचर ग्लोबल ने द्वार का एक्सप्रेस यानि की नौर्दन परिफरी रोड के अंदर अपनी प्रेजन्स बहुत स्ट्रॉंग्ली बनाई है अगर हम प्रजेश की बात करें तो प्रजेक्ट सेक्टर 3070 में लेके आए हैं उसके बाद सेक्टर 81 में लेके आए हैं उस करम में हमने एक प्रजेक्ट और सेक्टर 93 वह भी हम विहलों द्रोग ऐस्पेस पर लेके आ रहे हैं उसके अंदर भी कंपनी ने अपनी स्टॉंग प्रयांस मनाई है और अलь एवहां थी कंपनी के तीन प्रजेट्स काम कर रही हैं उसी करम में वहां पर हम प्रैने स्टर 8080 के अंदर अभी शॉप को मौफिक कॉंप्लेक्स यानि कि SEO कंप्रीन लॉंच किया है और उसका रिस्पॉंस भी बहुत अच्छा जाल रहा है अगर हम तीसरा देस्टिनेशन है Southern Periphery Road यानि कि SPR वहाँ पर भी Signature Global एक नया प्रोजेक्ट लॉंच लेके आ रहा है सेक्टर 79B तीसरा बड़ा infrastructure development है Southern Periphery Road उसके अंदर भी Signature Global सेक्टर 79B के अंदर अपना एक नया प्रोजेक्ट जो independent floors का लेके आ रहा है और ये प्रोजेक्ट वैसे ही बहुत अरावली की कोड में बसा हुआ है बिकुल ग्रीनरी के अंदर बसा हुआ है बहुत ही शानदर लोकेशन Signature Global ने बीते कुछ सालों में अपने कुछ सांदार पोजेक्ट्स डिलिवर किये हैं जो हर वर को केटर करते हैं जितने भी की इंफ्रेक्ट्ट्र वाले सारे एरियाज हैं उसके अंदर अपनी प्रेजिंस बनाई हुए है और हम वहां पे इंडिपेंड फ्रोर्स लाँच कर रहे हैं इंडिपेंड लिविंग लाँच कर रहे हैं जम इंडिपेंड और Signature Global City Life लाँच कर रहे हैं Signature Global City Life का मतलब के है वहां पे हमने लाइफ के जितने भी एस्पेक्ट हो सकते हैं परसन के उस एस्पेक्ट को हर जुगा कैटर करने का प्रयास करते हैं करीबन हर पजेक्ट में करीबन 25 से 30 तक अमैनिटीज रहती हैं उनकी मॉर्निंग से लेकर नाइफ तक की जितने भी चीज़ें जहें आपकी स्पोर्ट्स लाइफ है जहें आपकी उसके अंदर जिम, स्विमिंग पूल, रीक्रिशन सेंटर, आपके एंटेंटेंमेंट हब, आपके शॉपिंग प्लाजा, फुली एर कंडिशन होम्स, वर्क्रों होम का कल्चर, टेरिस, गार्डन्स, इच एन एवरीथिंग, जो भी लाइफ में हम बहतरीन से बहतरीन लाइफ को अपलिफ्ट करने के लिए, लोग की लाइफ को बहतर करने के लिए देने का प्रयास कर सिगनेचर ग्लोबल ने ये दिखा दिया है कि हर घर का सपना, अब सपना नहीं रह गया है तो यह थी गुरुकराम की ताज़ा तस्वीर और वक्त वक्त पर ऐसे ही और important markets हिंदुस्तान के हम आपको बताते रहेंगे जहां तक real state का तालुक है तो आप वक्त होगे आपसे इजाज़त लेने का लेकिन जाने से पहले हमेशवा की तरह हम आपको यही निवेदन करना चाहेंगे कि आप अपने mails हमें pg8moneycontrol.com पर भेशते रहें जितना detail आपको डालना डाल दीजे लेकिन अपना number डालना मत भूलिए क्योंकि जो और हमें जरूरत होती है वो हम आपसे phone करकर ले लेते हैं बहतर तरीके से आपकी problem को समझ लेते हैं और कोशिश ये रहती कि उसका जादा से जादा अच्छा या बहतर जवाब या solution आपको दे पाएं प्लीज नंबर ज़रूर डालिए pj8manicontrol.com पर mail करिए पूरा डिटेल लिख दीजे बाकी हम पे छोड़िए ठीके जी तो इस अबते इतना ही अगले अबते आपसे फिर मुलाकात करेंगे तब तक के लिए अपने ध्यान रखी नमस्का डू यो नो में आजम बाचीत करने वाले हैं DLF की Delhi Land and Finance ये इस कमपनी का फुल फॉर्म है और ये सबसे पुरानी रियल स्टेट कमपनियों में शुमार है 1946 में इस कमपनी की शुरुवात हुई थी और चौदरी रगवेंदर सिंग साहब ने इसकी शुरुवात की थी कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि दिल्ली में जो बहुती प्रॉमिनेंट एरियाज है जैसे की ग्रेटर केलाश, हौस, खास, साउट टेक्स, शिवाजी पार्क ये कुछ ऐसे एरियाजें जिनको डिल्लेफ नहीं डेवलप किया था और कुछ और इंटरस्टिंग फैक्ट में कमपनी का आईप्यो आय था 2007 में और उस समय काओ सबसे बड़ा आईप्यो के तौर पे शुमार था जनरल एलेक्टरिक पहली सबसे बड़ी ग्लोबल कमपनी थी जो कि इस कमपनी के लीज ऑफिस स्पेस DLF सिटी में आने वाली थे और उसके बाद धीरे-धीरे कई नाम जैसे ब्रिटिश एरवेज, अमेरिकन एक्सप्रेस, नेसले, आईबियम ये कुछ ऐसी नाम थे जो कि बाद में आते हुए दिखाई पड़ा तो ये कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट TLF से रिलेटेड आगे भी कुछ और पैक्ट लेकर आते हुए Do You Know में आज हम बाचीत करेंगे एक मेगा फुटवेर कमपनी के बारे में ये कि बाटा के बारे में बहुती इंट्रस्टिंग फैक्ट ये है कि जातर लोगे बात जानते है कि बाटा शायद इंडियन बाटा लेकिर एक्च्वल में वो इंडियन बाट नहीं है वो एक चेको सलवाकिया बेस्ट कमपनी है जिसकी इंडियन सब्सिडरी इंडिया में लिस्टेड भी है बाटा से लेटेड कुछ और important facts ये टॉमस बाटा ने शुरू की थी 130 साल पुरानी कमपनी है जिसकी existence इंडिया में आप देख रहे हैं दरसल इस कमपनी की शुरुआत इंडिया में देखा था तो उनको एक आइडिया आया कि यहां पर भी बड़ी मार्केट क्या तो नमस्कार और cnvc आवास से exclusive बातचीत में food corporation of इंडिया के chairman and md अशुक के मीना ने कहा कि omss को अच्छा response मिल रहा है और अगली निलामी एक मार्च को होगी उन्होंने ये भ पहले आपको सुनवाते हैं कि fci chairman ने cnvc आवास से क्या कहा चुकि हम जो गेहूं बेचते हैं वो wholesale market में बेच रहे हैं और wholesale market में जो हमारी prices आई हैं आपने देखा होगा तीसरी निलामी में 2172 रुपे आई है तो इसका मतलब है कि 2200 रुपे से दाम कम आ गए हैं अब wholesale market बफर स्टॉक को लेकर के comfortable हैं बिल्कुल हम बफर स्टॉक से काफी ज़्यादा मातरा में स्टॉक fci के पास रहेगा अगली निलामी एक मार्च को है अच्छा खासा गेहू बाजार में आ चुका है भाव गिर चुके हैं और सरकार के पास परयाप stock भी है ये कह रहे हैं Food Corporation of India इन सब पर बात करते हैं क्योंकि गेहू अफकॉस एक red hot खबर की तरह इस हफते में रही है हमारे साथ शिवा जी रोल फ्लार मिल्स के ओनर आजे गोयल है और आई ग्रेन इंडिया के डिरेक्टर राहुल चौहान भी है आप दोनों का कारेक्टर में स्वागत है आजे जी आ देखे जो कदम सरकार को 3 महने पहले एठाना चाहिया था उन्होंने पिछले महने उठाया है जब यहां पर गेहूं के लिए तरस गयते उस समय सरकार कोई रियक्शन नहीं था उनकी सेल की स memb नहीं थी और आप समझे हिए एकदम जो सूखे की परिस्थिती गेहूं में तो प्राइसे जानना चाहेंगे, हम जानते हैं कि फर्स ट्राइस, सेकंड्स ट्राइस तक आते भाव यहां पर काफी तूटे हैं, लेकिन अभी भी अगर हम तीस्टी ट्राइस भी यहां पर देखें तो सबसे कम सबसे जादा भाव एज आफ ना पैन इंडिया कहां दिखते ह देखें, जो टेंडर में जो गेमों बिक्रीफ हुई है, उसके बार में तो बताऊंगा आपको, उसके बाद में बावपी जानगारी दिमोंगा, जो पहला टेंडर था, जिसमें रेप 23.30 बाव निलामी हुई थी, दूसरे टेंडर में 238 रुपे और तीसरा जो लास्टें दूसरे टेंडर में 302 रुपे और दूसरे टेंडर में करीब 160 रुपे जो है, निचले बाव पे माल बिका है, और अभी मंडिय पर बात करता हूं, तो जब से यह निलामी शुरू ही है, तब से लेकर बिलिली के मुखाज कर जो पांसो पिचासी रुपे तक अड़ चुका यूपी में शाजापूर है, उसमें 570 रुपे तक की अब तक की गिरावट दर्च के गई है, कुल मिलाकर सभी मंडियों में गेहूं की कीमतें इस टेंडर जारी होने के बाद टूटी है, यानि की मुनाफ़ा वसूली अच्छी कासी है, और अजे जी अग जहां तक अवैल आई है, ऐसा नहीं कि एक जोग्राफी में है, दूसरी जहां पर माल यहां पर नहीं पहुंच पाया है, तो as of now, जिस तरह की अवैलिबिलिटी है, कैसे देखते हैं उसके सामने मांग आप? देखें, अब जो सीजन आ रहा है, वो एक तो एक तरफ तो गयों की नहीं फसल आने वाली है, और थोड़ा सा जो है, मौसम भी गरम हो रहा है, तो नॉर्मली जो है, गर्मी में थोड़ी सी पांदस परसंट कंजम्शन भी घटती है, और अब सब को इतनान हो गया है कि गयो जो है, दो तिन महने कहीं भाग के जाने वाला नहीं है, परियाप मातरा में मिलेगा, तो मार्केट्स भी काफी कूल डाउन हो गया है, और अब मुझे लगता नहीं है, एक दो महने में जो है, कोई तरह की अपवर्ड या डाउनवर्ड रैली देखने को मिले की, ये मार्के यानि कि एक रेंज या कंसॉलिडेशन हम यहाँ पर बाजार में बनता हुआ देखेंगे, और राहुल जैसे आप कह रहे थे कि अब यस वक्त यहाँ पर 2200 के बीच में, ये 200 रुपे की रेंज के बीच में, जादतर गेहूं अटकता हुआ नजर आया है, जो क्रॉप है, सर गर्मी का इंपैक्ट देखें क्रॉप के ऊपर, वहां से कुछ लेटेस नंबर निकल के आये हैं? पिछले साल कुछ नहीं है, पिछले साल में अफकॉस, आपके खरीब आने वाली है, उसमें भी हमें बगत दिकतों का सामना करना पड़ सकता है. पिछले साल में अफकॉस, खासी प्रॉब्लम्स हमने आते हुए देखी थी और इस साल में वही यहां पर चिंता है, फिर से निकल के आने लगी है, अलनियों का प्रहार यहां पर आगे जाके बाजार को, क्रॉप के ओपर यहां पर अफकॉस, बुरा रह सकता है, और इसकी पिछले साल में असलियत साबित हो गई, और इन चिंताओं के मतलब जो आउटकम है, वो ट्रेड ने देखा है, तो इस साल जरूर ट्रेड भी जो है चिंता में है, कि अगर जल्दी गर्मी पड़ी, ज्यादा गर्मी पड़ी, तो इल्ड भी कम होगा, अगर मौनसून शॉर्ट रहा, मौनसून डेफिसिट रहा, तो ओवरॉल फूड बास्केट का जो प्रोड़क्शन है, इस कंट्री में वो घट जाएगा, तो इन चीजों की जो है, इन अगर आदमी अपने आपको पोजिशन करेगा, जिस तरह के भाव फिलहाल यहां पर मिल रहे हैं, और अगले दो-तीन महीने में हम यहां पर अच्छी खासी फसल भी आता हुआ देखेंगे, एक चीज़ तो बाजार को काफी क्लियर है, कि सरकार इस बार प्रोक्योर कर पाए कि जो है, स्टॉक लिमिट का जो हतियार है सरकार के पास वो उसका इस्तवाल कर सकती है, कोई तरह की सीमा जो है, ताकि बड़ी कम्पनिया चेज़ जो है, सारा माल अंदर ना कर लेए, तो थोड़ी गबराट है, पर सबको लग रहा है कि self-sufficiency या more production than requirement जो है उसके लिए एक-दो साल और लगेगा जब तक जो है सरकार के पास परियाप मातरा में अपना stock होगा ताकि वो उस चीज को tackle कर सके inflation को लेकिन definitely जो है government इस साल ज़्यादा proactive रहने वाली है अगर ये अलनीनों और गर्मी की दोनों चिंताएं सच साबित हुई तो definitely जो है सरकार का participation इस market में higher रहेगा जी हाँ एक तरफ तो inflation है tackle करने के लिए और दूसी तरफ elections भी है तो clearly दोनों ही चीज़ें से यहाँ पर सरकार को काफी proactive भी रखेंगी राहूल एक और चीज़ जो सरकार लगातार कहती रही है और इस वज़ा से मिलों से association से food packaging company से भी जो meetings हुई है उसके लिहाद से सिरफ गें हुई नहीं आटा और products के भाव भी यहाँ पर कम करने की बात की जा रही है हम समझते हैं कि wholesale markets में बड़े बाजारों में यह already trend आ चुका है रीटेल में अभी तक यह पासवा नहीं हुआ है लेकिन अगर आटे के prices भी देखें तो वहाँ पर क्या trends बनते हुए दिखें हैं दिल्ली जब से टेंडर निकाले हैं उसके बाद दिल्ली में जो आटे मिल कॉलिटी जो आटा था एक फेब को जो 32 रुपे था जो अब गड़कर 3020 रुपे तक आ चुका है यानि 2108 रुपे जो मिल कॉलिटी आटा है वो गड़ा है इसी तरह चक्की आटा जो है वो भी 220 रुपे गड़ चुका है इसके लावा जो आपके जो मैदा सूजी हैं इनकी किंतिवी जो है वो करें 200 से 300 रुपे अलड़ी गड़ चुकी है यह जो मैं आपको रेट बता रहो यह मिलर्स के रेट है अब बजारों में यह कब पहुंचता है रेट देखना होगा हमें बट कुल मिलावकर जो है रेट काफी कब होगा है तो क्लिरली फायदा यहाँ पर कंजूमर्स को पहुंचता हुआ और किसानों को तो बहुत दिक्कत नहीं है क्योंकि MSP के उपर के बातों उनको भी यहाँ पर मिलने ही वाले हैं आज़े जी जहां तक प्राइसिस की अब बात है ऐसा माना जा रहा था कि जिस स्पीड से भाव गिर रहे थे कि शायद हम 2000 का स्थर भी यहाँ पर तूटता हुआ देखें लेकिन अब बाजार को लगता है कि हम इन स्थरों के आसपास ही शायद काम करेंगे आने वाला जो foreseeable future है जब नई फसल भी बाजार में आ जाएगी तीन-चार महीने की अगर यहां से बात करें एप्रिल मही तक की बात करें कैसे देखते हैं आप गेहूं के prices डेफिनेटली अगर जो है कोई ऐसी उल्टी रिपोर्ट नहीं आए कि जो है गर्मी के वज़ए से crop कम भी है तो अगला trigger जो है temperature का रहेगा average temperatures अगले तीन-चार हफते क्या रहते हैं उसके उस news के उपर जो है markets react करेंगा अगर गर्मी बढ़ती है तो definitely जो है market तो उसका कुछ न कुछ reaction देखने को मिलेगा क्योंकि FCI की जो sale है वो 15 March को खतम हो जाएगी उसके बाद वो किस रूप में आएगी किस price में आएगी उसकी कोई certainty नहीं है यह जो current pricing है जहां तक मेरी समझ है यह केवल 15 March तक रहेगी अब उसके बाद नई नीती जो है वो जून में आती है या कब आती है और किस तरह की pricing आती है उस पे काफी dependent रहेगा तो market इन सब चीजों को जो है ध्यान में रखते हुए मौसम को एल निनो का जो 50% chance है जो sky mat और दूसरी जो weather bureaus है उस पे react करने वाला है market all things staying stable आपको लगता है 2000 का स्थर तो नहीं टूटेगा यह जो आप समय लीजे जो पैक्ड वीट बिल्टी जिसको बोलते है वो 2200 के बीच में जो है जूनता रहेगा और राहुल जो feedback आपके पास है जो service आप कर रहे हैं उसके साब से आपको भी लगता है कि 2000 के स्थर यहां पर strong support कितना काम करेंगे नहीं मैं बिल्कुल गोल साब ने जो पर रिदम से गगा दो जाकस तर बग नीचा है और इस बहुत पर गेंगों ट्रेड नहीं हो पाएगा क्योंकि MSP भी इससे अधिक है और दूसरा मिलर्स के पास पें छोटे जो मिलर्स जो मिलर्स जो काजबों में है उनके पास इतना स्थर लाएगा वो हाथ औ हाथ बिखेगा वो यांत करीशा करीम बात में यूज़ होगा हाथ वहाहत अगर माल बिखते है तो किंते जवयें ऊची ही रहेंगी बाकी मौसम प्र पर करता है कि क्या है कैसा रहेगा तो याने की गेहूं में जो 30-30% की हम मुनाफ़ा वसुली देख चुके हैं यहां पर करीब करीब बॉटम बनता हुआ नजर आ रहा है आफकोस आगे जाके अवैलिबिलिटी पे एक नजर रखनी होगी अंतराश्य बाजारों से क्यूज भी यहां पर करेंगे डालों के आउटलूक के बारे में बातचीत क्यूंकि यहां पर भी कुछ चंताएं हैं इस्पेशली तूर को लेकर क्या कहता है यह ट्रेट बताएंगे आपको Do You Know में आज हम बातचीत करने वाले हैं पेंट स्पेस की मेगा कंपनी बर्जर पेंट्स के बारे में जरसल बर्जर पेंट्स से जुड़े हुए कई सारे इंट्रस्टिंग फैक्त है लेकिन सबसे इंट्रस्टिंग फैक्त पहले तूस कंपनी के नाम के साथ ही शुरुआत क करते हैं जहां पर इस कंपनी का जो नाम है वो कंपनी की एक्चुल ओनर लुविस बर्जर के नाम पर लखा गया था 262 साल पहले इस कंपनी की शुरुआत हुई थी और यह कंपनी जर्मनी से शुरू हुए थी और धीरे धीरे multiple acquisitions और Mergers के through होते होते यहां तक की स्थिती भी पहुंची है इसके अलावा कुछ interesting fact में ये भी है कि ये दुनिया की चौदवी सबसे बड़ी paint company है Asia की चौदवी सबसे बड़ी paint company है और भारत की दूसरी सबसे बड़ी paint company के तौर पर शुमार है और करीब करीब 15 से लेके 20 परशन के आसपास का market share अपने space के अंदर command करती है हला कि जो leader है उसका half market share लेकिन फिर भी company का एक strong market share अभी भी command करती है बड़ीर पेंच इंडिया में करीब करीब 99 साल पहले से काम काज कर रही है पर एक interesting part ये भी है कि 99 साल पहले इसका नाम था Headfield India जिसके साथ इसने शुरुआत की थी कोलकता में और वहां से धीरे धीरे फेर बदर होना शुरू हुआ Hero Motocop, Royal Enfield, Ashok Leland, Tata Motors, TVS, Yamaha साथी साथ Hero Group, Honda Group, Bajaj Group इस सब वो groups हैं जो की बर्जर पेंट का पेंट यूज करते हैं और अलग अलग वीकल्स जो हैं कंपनी के वो इन प्रोड़क्ट जना बर्जर की प्रोड़क्स के जरीए आप मार्केट में देख भी पा रहे हैं साथी साथ एक interesting fact ये भी है कि एक समय पर बर्जर पेंट्स को श्री विजय मालिया ओन करते थे जबकि उनके फादर विठल मालिया ने multiple acquisitions के थूँ इस कंपनी को भी acquire कर लिया था और लेटर और कंपनी ने या फिर विजय मालिया साब ने इस कंपनी को एक अच्छे handsome profit के साथ करीब करीब 66 million dollar के profit के साथ इस कंपनी को existing promoters को बेचा तो ऐसे multiple acquisitions and takeovers पिछले 99 साल की हिस्ट्री में बर्जर पेंट्स के अंदर आपने देखे हैं साथी साथ बर्जर पेंट के साथ कुछ और interesting तथियों में से ये बांगलादेश की सबसे पुरानी और साथ सबसे बड़ी paint company के तोर पर शुमार है और करीब करीब 50% से जादा का market share ये paint space में मांगलादेश के अंदर कमार्ड करती है एक interesting fact ये भी है कि Nigerian stock change पर पहली paint company अगर कोई list हुई थी तो वो थी बर्जर पेंट्स और ये करीब करीब 50 साल पहले Nigerian stock change पर list होने वाली पहली paint company बनी थे कुछ interesting fact बर्जर पेंट्स रिलेटेड लेकि सबसे रोचकतत है कि ये दुनिया की चौदवी एशिया की चौथी और भारत की दूसरी सबसे बड़ी paint company है तो कुछ interesting fact बर्जर पेंट्स रिलेटेड आगे भी कुछ और do you know में आज हम बातचीत करने वाले हैं दुनिया की सबसे बड़ी pizza company के बारे में दरसल्ट डॉमिनोज आज हमारा topic है और डॉमिनोज के बारे में बहुत सारे interesting fact है इस company की शुरुआत 1960 में टॉम और जेम्स मॉनेगन के नाम से कि जो दू भाई थे उन्होंने इसकी शुरुआत की थी और दसल्ट उने एक रेश्ट्रो खरी आई पी जीए के pulses conclave 2023 में Consumer Affairs Secretary रोहित कुमार सिंग के बयान के बाद तूर की कीमतों में गिरावर्ट देखने को मिली है कैसे यह गिरावर्ट कहां कहां देखने को मिली है और क्या इसके reasons है Fundamentals कितना सपोर्ट करेंगे इन सब पर बात करने के लिए हमारे साथ JLV Agro के डिरेक्टर वेवेका गरवाल है और साथी Agri Farmer and Trade Association के जनरल सेक्रेटरी सुनील बल्देवा लेकिन सबसे पहले आपको सुनवाते हैं कि Consumer Affairs Secretary ने क्या कहा कि अच्छान के लिए प्रवादाव करेंगे के लिए प्रवादार कर दो करते हैं कि आपको तोर फिरेक्टर इंप्रमार करेंगे करेंगे हैं so please do release it in the market, please don't hold it, and otherwise we will have to, it is a very reliable set of information that I have from the intelligence bureau in my pocket which arrived this morning. And so please do not hold, we want to help you, we want to make it a win-win proposition, you do good business, you make reasonable profits, reasonable is the key word, we are with you, but if you try to game it, then we are there to control, I mean that is what we get paid for that's my job so please do not game the system that's my friendly warning we in the government of India are all there to help you to seamlessly import but we will help only the good ones the bad ones please watch out alright so dal ki kala bazaari na karein or dal ki hoarding bhi na karein these statements of course here on the food sake warning ke baad kahein ya pher availability behter hui hai jobhi reason hai lakin tour ke bhao is statement ke baad niče to zarur ae hai fundamental sabse pehle jana chaayenge wo kaisa hai kyunki kya khapat hai joki maana chaata hai ki 42 laag ton ki hai utpadan yaa per serkar ki traf se 35-36 hai bazaar ko lagta hai ki shayad 25-28 keo per na jai lakin latest numbers yaa per kya hai ji sa maniza ji pichle program in meinne bholata ki 2-1 map jodha madhar raha faarmerz pe raha ega yodhi bhao bhaartte hai to faarmerz mandio pe jyada maal raha ega or price joh hai niche dhekne ko milengi abhi shuyunghi segetri saav nne friendly warning di ti aur iske liye kuchh miller or deaden na apni kharidaari roki hai aysa nne kareke ki stok karrethi usko roka hai lakin kharidaari ko joh hai towar ka upadhan hai abhi arrival bhi ane wali hai rhenne ke karen yaa phil joh favorable abhi mandio me wahi witness karre hai par more or less yye range bound raha ega yahaan se aapko ager aap slochen ki bajar baut tijji se bade jayega to joh har vipari hai jis tariqe se hemare secretary ji nne bula ki unki nazar hai to bhoat sloch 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 kye loog stock kye varay paat sloch raha hai but ground reality yye hai ki actual me shortage hai joh market ka scenario hai demand supply ka gap to nishyid rupse hai aur uska impact to aapko dixie ga hi ki aap uspe sarkar eek limit takhi control kar sakti hai lekin uske baad aapko jameini istar pe joh samasya hai usse to jujna hi padega eek ki joh sunil ji ji nne joh sahi buali ki jyadah ucce price pere tour ke price ka tour ka joh konjumshan hai woh masoor me shift ho jayega aur yye nishyid rupse hoonay wala hai to aap mero ko ye nne lagta ki tour me bhoat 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 shortage jayega aur bajar bhoat upar chelayega ki ucce price pere bajar sustain ee nahi nahi kareega sari pishle 2015-16 me bhi jab yye tijji aai thi to masoor ki khapat bhoat ache se bada gai thi aur is baar to india me bhi crop achehi hai canada bhi ache hai aur austilia bhi ache hai to wahaan se supply set upne ko bhani rheegi aur yye tour yaha se bhoat jyadah to nahi badega lekin throda nishyid rupse bade sakti aap dhonoh ko throda se difficult spot me yaha pere ڈalne ki koishish kerti ho अगर आप अगले 2-3 महीने पकड के चलें तो आपको क्या लगता है बाकी दालों की बात भी करेंगे लेकिन एक बार tour पर ये चर्चा खतम कर दें तो विविक जी क्या लगता है tour की क्या range बन सकती है उपर में नीचे में अगले 2-3 महीने कैसे देखेंगे आप मुझे ऐसा लगता है मनिश्या जी कि यहां से 3-4 रुपे किलो और बढ़ सकता है आज अगर आप देखें तो अफरिकन तूर जो सुडान की तूर थी जो लेमन के करवाही करेगी और उससे इंपेक्ट दूर आएगा सुनील जी आप कैसे देखते हैं तूर के प्राइसिस और अगर लोग मसूर और चने की तरफ जाते हैं जहां पर भी आप कहरे हैं कि गर्मी का असर पढ़ सकता है तो कैसे देखते हैं ओवराल डालों के प्राइसिस अगर एक एक करके बताएं तो मुझे यह लगता है कि यह स्प्लाइब भी बनेगी और इस टोकिस्ट या मिलर इसके रुजान की तरफ भी रुकेंगे क्योंकि नहीं फसल एराइवल गेहूं चना और मसूर के आने वाली है तो उसकी तरफ भी जो मंडी वाले है या जो इन्वेश्टर है या फिर जो ट्रेडर है वो उसकी तरफ जाएंगे और तूर की तरफ कम ध्यान देंगे तो मुझे लगता है तूर के भाव जो है जो मैंने पहले भी बोला था कि जो डिफिसियेट था उसके हिजाब से तूर के भाव लगबग बन चुके है इससे जदा तेजी आने के मुझे नहीं लगती कोई संभाव नहीं क्योंकि इससे जदा तेजी आती है तो सरकार भी फिर कदम उठाएंगे सब्सक्त कदम उठा सकती है इसका भी डर बना रहेगा और सरकार कैसे ज़्यादा इसका इंपोर्ट कर सकती है इसकी तरफ भी सरकार देख रही है तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा इसमें पेडिक होने की बात नहीं है मैंने पिछली बार भी आपको यह काता जब सेकेट्री साब बोले थे उसके हर दाल को अलग अलग देखने लगी है सरकार का कंसर्ण के उन तूर दाल की तरफ है चना बलगी MSP से नीचे भी कराया तो सरकार तो यह चाहती है कि चना जो है किसाना वो भाव अच्छा में देख जी हां तो मसूर और चने की तरफ कंस्यूमर्स के लिहाद से भी और अधात हमें दीजे जाज़त नमस्कार कामकाज करती थी और एक समय में देश की सबसे बड़ी साइकल मेनफैक्चर के तौर पर भी इसका नाम शुवार होता था तो वहां से जर्नी शुरू हुई और धीरे धीरे करके हीरो मोटो कॉप ने बाइसिकल से आप मोटर साइकल की तरफ फूरे करते हुए दिखाई पड़े को इंटरस्टिंग फूर अगर आख़डों की बात की जाए तो हीरो मोटो कॉप दुनिया की सबसे बड़ी मोटर साइकल मैनुफाक्चरर है और करीब करीब 40 से जादा देशों में इस कंपनी का कामकाज है एक इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि दुनिया भर में जितनी भी टू वीलर मोटर साइकल साप देख रहे हैं उसमें से आधी की जिम्मेदार हीरो मोटो कॉप है तो इस तरहां का लार्ज स्केल इनके एक स्पोर्ट को लेकर या इनके प्रोड़क्शन को लेकर आप देख रहे हैं साथी साथ एक बड़ा इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कई साल पहले जब हीरो और होंडा का एक जेवी हुआ था तो दरसल हीरो ग्रूप ये जेवी करना चाहता था टू वीलर स्कूटर्स को लेकर लेकिन हॉंडा ग्रूप ने एक सर्प्राइज के तोर पे उन्हें मोटर साइकल बनाने के लिए कहा और तब हीरो ग्रूप ने उस चुनौती को एक्सेप्ट किया ना केवल बलकि सकस्सफुली उसे एक्जीक्यूट भी किया और साथी साथ उसी साल हॉंडा ग्रूप ने एक टाइप और किया वो टाइप था स्कूटर को लेकर और वो टाइप हुआ था किलॉसकर ग्रूप के साथ जिसके बाद देश को एक किलॉसकर की काइनेटिक हॉंडा के नाम से एक स्कूटर भी मिली थी तो एक इंटरस्टिंग हीरो हॉंडा के जेवी को ले कर भी कुछ और इंटरस्टिंग फैक्ट के बात किया तो हीरो पहली कंपनी थी देश की जिसने फोर स्ट्रोक बाइक लाइक लाँच की थी और सबको इंजन के उपर भी काम काज कर रहा हाला कि धीरे धीरे सेटलमेंट होते होते कहीं उन्होंने सतर से असी किलोमेटर पर लीटर के आसपास तक का एक आवरेज वाला इंजन बनाने का भी एक काम काज शुरू कर दिया तो इस तरहां का मार्स रिसर्च और डेवलेप्मेंट कंप प्रती मिनिट में रफली साथ मोटर साइकल हीरो मोटर कॉप की प्रोडक्शन लाइन से गुजरते वे आपको दिखाई पड़ेंगी तो जब हम बाचीत कर रहे हैं तो इस बाचीत-बाचीत के दौरान ही करीब-करीब 21 हीरो मोटर कॉप की जो बाइक से वो आपको प्रोड प्रोडशक में यानि कि आखरी जो कंपनी का बोनस और स्टॉक स्पिलिट था वो 21 साल पहले दिया था और 21 साल में पिछले 21 साल में देकि आज 2022 तो 2001 से लेकि अब ताक कंपनी ने कोई भी बोनस और स्टॉक स्पिलिट नहीं दिया है तो यह कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट आप सुन रहे थे देश की ना केवल बलकि दुनिया की सबसे बड़ी टू वीलर मनफैक्टर के बारे में आगे कुछ और फैक्ट लेकर भी आते रहें Do you know मैं आज हम बाचीत करने वाले हैं आईशर मोटर्स की दरसल कभी अगर आप ताज को लाबा या आम तौर पे मौल में घूम रहे होंगे तो आपने एक शौप देखा होगा या एक आउटलिट देखा होगा गुड अर्थ के नाम के नाम के यह गुड अर्थ जो है यह यूसुली आपको दिखाई पड़ेगा ग कंपनी के चेर्मेन है चिद्धार्द लाल उनकी मदर का जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है गुड अर्थ और आज भी वो रीटेल आउटलेट्स के तौर पर आप आम तौर पे देखेंगे भी तो अक्सर मुंबई में अक्सर किसी हाई प्रोफाइल मार्केट्स में आपको अब लुटते हैं आईशर मोटर्स के ओपर दरसल आईशर मोटर की शुरुवात नाइटीन फॉर्टी एट में हुई थी और तब जब यह गुड अर्थ होती थी तब इसका जो कामकाज होता था वो इंपोर्टिट ट्रेक्टर्स को इंपोर्ट करना उनके पार्ट्स को इं इसने का काम ये उस समय पर गुड अर्थ का होता था धीरे दीरे वो गुड अर्थ से आईशर बनी और आईशर से होते वाज आईशर मोटर साब के सामने हैं मीजरली रॉयल इंफील्ड जहातर प्रोड़क्ट आप उसके देखेंगे लेकिन और इंट्रेस्टिंग फैक्ट मे इस कंपनी ने एक Tractor Division जो की जर्मन ट्रेक्टर कंपनी थी आईशर ट्रेक्टर उसको मर्ज करने के बाद बनाया और उसके बाद से ट्रेक्टर कारोबार के अंदर प्रोमिनेंटली इंडिया मेंगस्पाय करते हो दिखाई पड़े एक और interesting fact ये भी है कि एक समय पर एक company के 15 अलग-अलग business होते थे जिसके अंदर trucks, motorcycles, components, footwear और साथ-साथ garment जैसे कुछ unrelated business भी थे और जिसकी वज़ा से एक company काफी massive losses में थी Royal Enfield जो इस company का सबसे जादा बिखने वाला product है वो एक समय पर loss में था और करीब करीब 20 क्रोड रुपे के आसपास का loss आया था और एक interesting fact ये भी है कि सन 2000 में एक ऐसा भी समय आया था जब company के board ने decide किया था कि वो Royal Enfield Division को बंद कर देंगे और उस समय पर सिधारत लाद साहब ने इस company की command समभा ली उन्होंने non-related 13 products को नमस्कार consumer अड़ा में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँन विपिन भट और आज हम बात करेंगे आपके सपनों के घर की यहां title आप देख रहे हैं इधर नौकरी उधर घर इसका असली मतलब मैं आपको समझा देता हूँ कि यहां आपकी नौकरी लगी और वहां आपने घर खरीदा चट मंगनी पड़ ब्याप कुछ इस तरह की बात है जी यहां ऐसा इसलिए क्योंकि एक ताजा सर्वे आया है CB Richard Ellis यहने CBRE इंडिया का और वो यह कहता है कि जो millenials है अलाकि millenials अलग अलग है बई ऐसा भी नहीं है कि millenials मतलब सब बिल्कुल अभी शादी करके अभी नौकरी जाके अभी घर खरीद रहे हैं उसमें बड़ी range है लेकिन हाँ जादतर युवा आपे से समझ लीजिए वो घर खरीदने के लिए ततपर हैं 70% से जादा लोग जिनको सर्वे किया गया खुद का घर खरीदना चाहते हैं किराए के मकान से निजाद चाहते हैं और कम से कम अगले दो साल के अंदर ये खुद का आशियाना हासिल कर लेना चाहते हैं और भी बहुत सारी सर्वे में बाते निकल कर आई हैं और खास तोर पे CBRI का ये सर्वे लोग कैसे रहते हैं कैसे काम करते हैं कैसे शॉप करते हैं इसका कॉम्बिनेशन होता लेकिन हमारा फोकस मेंली यहां पर रहने वाला है कि लोग घर के लिए अपने आशियानी के लिए किस तरह की बाते सोच रहे हैं और थोड़ा कंट्रास भ आता है लेकिन उसके लिए अब इस इस्तिती में इस परिस्तिती में 2023 में रास्टे कैसे हैं यह सर्वे क्या कहता है क्या कोई गाइडलाइन भी देता है हमारे साथ जुड़ रहे हैं कारिकरम में अभिनाव जोशी रिसर्च वाट CBRI इंडिया और राजन बांदिलकर साब च स्वागत है तो चलिए अभिनाव आपसे शुरुआत करते हैं यह सर्वे शुरू में लिखता है कि छे साल पहले ठीक इसी तरीके के सर्वे में जो चीजें आई थी उससे बिलकुल उलट गया है क्या उल्टा है और क्या बदला है धन्यवाद विपिन जी छे साल पहले हमने सर्वे क्या था हिंदूस्तान में और ग्लोबली काफी मातिच में सर्वे हुआ था us मैं सिफ मिलेनियल्स कोई ही टागेट किया गया था लेकिन एक जर्डी सेंस हमें या फिर उन्हें प्राइम लोकेशन में प्रॉपर्टी चाहिए थी जो कि उनके ऑफिसेस के पास हो छे साल बात कोविट का ये असर हुआ है पेंडमिक का ये असर हुआ है कि वही जो मिलेनियर्स हैं वो सतर से पिछतर फीसदी आज ये कहते हैं कि हमें घर था हमें एक अपना इंडिपेंडेंडेंट एक अकॉमडेशन चाहिए क्योंकि पेंडमिक के दौरान टेनेंसी को लेकर काफी बात बिवाद हुआ लीजिंग रिस्क काफी एक्सपोज हुआ और हो मोनशिप जो की इंडिया में अल्री एक कल्चुरिली बहुत ही एक प्रेस्टीज का इशो मान इक तालिश साल तक जाते हैं या जैनरेशन एक्स जो की अरी 40 से लेकर मिट 50 तक जाती है या बेवी दूमोस जो की 50 से 60 तक जाते हैं इनमें 70 से 85 फिसदी लोग कह रहे हैं कि वो अगने दो साल में एक नया धर खरी देंगे वो रिलोकेट करें जो चोटी मैं कहूंगा कर सकते वह अलग बात है लेकिन यह बहुत बड़ा ट्रेंट है हमने उस टाइम पे छे साल पहले विलेनियुल्स को कहा था जेनरेशन रेंट जो है जेनरेशन बाय में तब्दील होगी ठीक है तो आपकी ये बात जेनरेशन रेंट जेनरेशन बाय में तब्दील होगी राजिन साब के चेरे पे जरूर एक मुस्काम लेकर आएगी ब्रॉट सी राजिन साब लेकिन इसमें एक थोड़ी अंदर की बात में समझना चाहता हूँ और वो ये कि मैं मानता हूँ और ये बात तो मतलब आप सबको पता है कि पैंडेमिक आया और अच्छी तो बात नहीं थी लेकिन उसने विचार बदल दिया और खास तोर पे घर को लेकर अपने घर को लेकर वहां से सबकी सोच बदली जो लोग जैसे इस सर्वे में भी है छे साल पहले किराए के घर पर रहना चाते थे बहुत कुछ और चीज़ें करना चाते थे अपना घर लेने का नहीं सोचते थे लेकिन पैंडेमिक ने बदला अब मेरा सवाल थोड़ा महीन है वो यह कि पैंडेमिक वाला जो एक फियर था और एक जो थौट था अब उसको भी ओवर होके करीब एक साल से उपर हो चलाया जादा वक्त बिदर गया और हम देखते हैं कि मेमोरी बड़ी शौट टर्म होती है लेकिन क्या ये ट्रेंड इनकी रिपोर्ड भी कह रही है और आप तो ग्राउंड पर हैं बाकाइदा घर बनाते हैं उनको बेचते हैं क्या ये ट्रेंड लोगों के दिमाग में इस कदर बैठा है कि वो अगले दो साल तक भी हमें इसके रिजल्ट दिखाई देते रहेंगे कि नहीं भाई मैं देख चुका हूँ जीवन क्या होता अब मुझे अपना घर ही चाहिए अगर आपने याद रखा होगा तो मैंने हर मेरे इंटर्विर में आपको कहा था कि घर की महिला आप इनको सर्वे किया इसके लिए क्योंकि जो हम बोल रहे थे उसके महर लगते कि जो घर की महिला है उसको अगर आपको सुना या डाइमंट चीज़े तो वह कहते हैं तो एक अच्छा होता है तो एक बुरा होता लोगों को तकली पे हुई जो भी हुआ उसके अदर हम लोगों के साथ लेकिन इसके अंदर एक जो हुआ ना कि उसको लोगों को एक पता चला कि आपके पास कितना भी पैसा हो रहे और या आपके बस गाड़ी है ऑफिसे सब्कूचे रिजॉड इप उसका कोई मतलब नहीं होता है शेर से आज आपको उनको पता चला इसके पहले क्या था थे जो हुआ ही अपने घर पे रहते हूं घर का महत्वा यह जो बोलता है ना इसका प्रदान मंतरी मोजिश जी को और अपने अवास जो मंतरी है अरजिव सिंख पुई इनको भी दूबर क्योंकि इन्होंने पीए मेवाइं के टाइम पर भी अगर आप दो जो पीए मेवाई आया हाजा कि उसका स्पीड कोरोना के वज़े से पकड़ा हुआ तो और मैं बोलना चाहता हूं अगर आपने देखा हुआ है तो पहले हमारे यहां पर लोगों को लगता था कि अपने वेस्टन कल्चर फॉलो कर रहा है तो वेस्टन कल्चर के यहां से आप वेस्टन में भी पर लोगों को लोगों कर देखा हुआ है तो पर लोगों को पटना चाहिए तो बंबय में चाहिए दिली में बैंक्लोर में कहीं ने एक खुटका मकान चाहिए बहुत ही अच्छा शिफ्ट है तो चलिए शिफ्ट आ गया है और यह लॉग लास्टिंग भी है अभी तक तो हम देख रहे हैं कुछ फैक्टर्स हैं क्या उसको इंपाक्ट करते हैं उसमें आगे चर्चा करेंगे लेकिन यह सर्वे और भी बहुत कुछ कहता है तो अभी न क्राइटेरिया है जो आज से 6 साल पहले आपके फिछले सर्वे में होता था तब जितने भी लोग घर खरीदना चाहते थे यह क्राइटेरिया में भी अब 360 डिग्री चेंज है दिखें क्राइटेरिया के पॉइंट्स सेम है लेकिन जो प्राइटीज है वो चेंज हो गए है छे साल पहले जो क्राइटेरिया था उसमें प्रॉपरटी का जो प्राइस है वो बहुत इंपोर्टन था अफोर्डिबिलिटी बहुत इंपोर्टन था वो शायद सबसे पहला क्राइटीरिया हुदा था वो अब नंबर तीन या नंबर चार पर आगल मिवें थूर। बहुत इंपोर्टन है कि फिटनेस, हेल्थ, स्पोर्ट्स और जिम्नेजियम फिसिलिटीज है कि नहीं है, रीटेल फिसिलिटीज कैसी है, ट्रांस्पोर्टेशन, फिजिकल, सोचल इंफरस्रक्ट्टर, इस सारी बाते जो है एक तरह से, यह ना सिर्फ हमने रेजिदेंशल मे देखा है, बल्कि रेल स्टेट के बाकी सेग्मेंट्स में भी देखा है कि एंड यूजर्स, क्वालिटी ओफ दी आसेट पे बहुत जादा फोकुस कर रहे हैं, कि उन्हें क्या मिल रहा है रिटर्न में, प्राइस एक तीसरे या चौथे पोजिशन पे पहुँच चुका है तो अब किस तरह का नेबर हुड है, क्या फिसलिटीज है, क्या सब कुछ है वो सराउंडिंग, तो राजिन साब क्या आप लोग जो है और जो इतने सारे नए प्रोजेक्ट लाँचेज हुए अभी पिछले एक साल के अंदर तो बाड़ सी आ गई, उन सब में ये बातों का ध्यान रखा गया, कि जो प्रिफरेंस है, बदला चलिए, ये सोच बदली ज़रूर है, करोना के दौरान कि मुझे अपना घर चाहिए, लेकिन अब अपना घर कहां चाहिए और कैसा चाहिए, इसमें भी बड़ा बदलाव आया, क्या उस चीज़ का ध्यान रखा गया? अब ये चेंज हो जया है, अगर आपने देखा होगा, तो घर करेजी ने अपने एक स्पीश में बदाया है, कि वबा, वो दो अजार चूविस के पहले, पचिस के पहले, भारत के रस्ते, भारत के रोड, भारत की इंट्रसेक्शन, सिचुएशन, अमेरिका से बैतर करना चाहिए, अमेरिका लेवल पे लेकि आना चाहिए, ये बहुत ही बड़ा-बड़ा प्लस पॉइंट, सेकेंड अज वेरा क्या होता है, कि इसके पहले अगर आप देखो, तो रेरा नहीं था, तो लोगों को एक लगा जाता है कि हमें थभी आजाएगा, आप प्रॉपर गाइड़ेंस निए लेगा, आगर हम फस गए तो हम का जाएंगे, तो वो भी उनकी एड्रस होगी है, तीसरया क्र सब्सक्राइब कर दो कि अगर आपको पचास इतने बड़े नाव है जो कि पहले अगर आप देखो तो मुस्किल से सबसे सबसे इंपोर्टन को इसलिए क्रेडिट देना चाहता हूं कि अगर आप देखे हुंगे तो छे साल पहले जो नाव जे वही नाव आजया है अगर इंफलेशन बड़ा आए तो डेवलपर ने कंट्रोल कि अपने आपको रजिस किया है कि प्राइज करने के बजाए कि ड तो उसमें बैए सुछमने हैं अगर सेल अच्छा करो और अपको पैसे आते हैं पैसे अगर आपने डाइव तो रिडा करने नहीं देता है तो अटबड़े के लिए आपका प्रोजेक्ट पूरा होता है, तो उसमें बिन-बिन सिचुएशन, मतलब फायर को भी बिन-बिन होता है, देवलपर बिन-बिन होता है, फाइनाशल इंस्टूशन बिन-बिन होता है, और पूरा समाज as a society बिन-बिन होता है. जी, बिलकुत, चलिए तो ये तो अच्छी बाते हैं, और इसको हमने इन-आउट दोनों देखा कि क्या सोच में परिवर्तन आया है, वो सोच में परिवर्तन क्यों आया है, कितना लॉंग लास्टिंग है, तो कह रहें अगले दो-तीन साल तक ही ट्रेंड और देखने को जाती है थोड़ा सा जड़ा जॉब सेनारियों भी बदल रहा है एक तरफ काफी नौक रही है तो दूसरी तरफ कुछ पर्टिकुलर सेक्टर पर दिक्कते भी है खास तो पर आईटी में जो काफी चलाता है रियल स्टेट को और भी फैक्टर्स हैं जो जियो पॉलिटिकल फै उनके बाद इनी महत्पूर्ण बिंदियों पर बात करेंगे और अंतता कंक्लूजन निकाल के भी देंगे आपको अपने सपने का घर लेने का आज वक्त है थोड़ा रुप जाएंगे या फिर ये एक दो साल का जो पीरेड है इसमें आपको आपकी सहुलियत के हिसाब से का मिलेगा तो अंदर जाएंगे छोटा ब्रेक बात्चीत जानी रहें दू ये नो मैं आज हम बात्चीत करने वाले हैं आईशर मोटर्स की दरसल कभी अगर आप ताज को लाबा या आम तोर पे मौल में घूम रहे होंगे तो आपने एक शॉप देखा होगा ये एक आउटलिट देखा होगा गुड अर्थ के नाम से ये गुड अर्थ जो है ये यूशली आपको दिखाई पड़ेगा गिफ्ट आइटम के लिए या वेस्टन इंडो वेस्टन क्लोधिंग के लिए दरसल आईशर मोटर की शुरुवात जब हुई थी तब इस कंपनी का नाम था गुड अर्थ और वहां से कंपनी धीरे धीरे आगे बढ़ना शुरू हुई आज जो कंपनी के चेर्मेन है चिद्धात लाल उनकी मदर का जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है गुड अर्थ और आज भी वो रीटेल आउटलेट्स के तौर पर आप आम तौर पर देखेंगे भी तो अक्सर मुंबई में अक्सर किसी हाई प्रोफाइल मारकेट्स में आपको शायद गुड अर्थ के नाम से कुछ प्रोड़क बिखते वे दिखाई पड़े हैं रॉयल एंफील्ड जहातर प्रोड़क आप उसके देखेंगे लेकिन और इंट्रेस्टिंग फैक्ट में एक फैक्ट ये भी है कि 1959 में इस कंपनी ने एक ट्रेक्टर डिवीजन जो की जर्मन ट्रेक्टर कंपनी थी आईशर ट्रेक्टर उसको मर्ज करने के बाद बनाया और उसके बाद से ट्रेक्टर कारोबार के अंदर प्रॉमिनेंटली इडिया में एक्स्पैंड करते हो दिखाई पड़े एक और इंट्रेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि एक समय पर एक कंपनी के पंदरा अलग-अलग बिजनस होते थे जिसके अंदर ट्रक्स, मोटर साइकिल्स कंपोनेंट्स, फुटवेर और साथ-साथ गार्मेंट जैसे कुछ अन्रिलेटेड बिजनस भी थे और जिसकी वज़ा से एक कंपनी काफी मासिव लॉस्स में थी जो इस कंपनी का सबसे जादा बिकने वाला प्रोडक्ट है, वो एक समय पर लॉस में था और करीब करीब 20 क्रोड रुपे के आसपास का लॉस आया था और एक इंट्रेसिंग पाक्ट ये भी है कि सन 2000 में एक ऐसा भी समय आया था जब कंपनी के बोर्ड ने डिसाइड किया था कि वो रॉयल इंफील्ड डिवीजन को बंद कर देंगे और उस समय पर सिधार तलाद साहब ने इस कंपनी की कमान समभाली उन्होंने नॉन रिलेटिड 13 प्रोड़क्ट को बंद किया और सिफ दो प्रोड़क्ट के ओपर फोकस किया जिसमें एक था रॉयल इंफील्ड और दूसरा था वॉल्वो आईशा ट्रक्स जिनको आप देखते हैं इन दोनों पर फोकस करा और मासिवली इस कंपनी के अंदर टरनराउंड किया इन फैक्ट अब उस समय से लेकर करीब आज तक स्टॉक ने एक जोरदार परफॉर्मेंस भी दिया और एक मासिव टरनराउंड स्टोरी बनकर इस सामने भी आया था पंदरा साल के अंदर तो यह कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट आईशर मोटर्स या फिर गुड़ अर्थ से रिलेटिड आया कुछ और फैक्ट लेकर भी आते रहे हैं अज हम बाचीत करने वाले हैं लम्रेटा स्कूटर के बारे में जरसल जो भी लोग अपने 30s, 40s या 50s की रेंज में हैं उन्होंने स्कूटर के बारे में काफी खुछ सुनाओगा और शायद उनके घर में एक लम्रेटा स्कूटर हो भी तो लम्रेटा के बारे में बहुत सारे इंटरस्टिंग फैक्ट है लेकिन कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट में पहला फैक्ट यह है कि लम्रेटा इंडियन ब्राइंड नहीं है दरसल यह एक Italian brand है जिसको इंडिया में इंपोर्ट करके बीचा जाता था और धीरे-धीरे करके फिर इसको इंडिया में इसके licenses को hold कर दिया गया लंबरेटा जोकी Italian brand है दरसल इस company का नाम इस product का नाम इस प्रोड़क्ट का नाम इसके बाद धीरे-धीरे इस नाम प्रचलन में आया और बाद में लंबरेटा के नाम से famous भी हुआ इनोसेंटी जो इस company को इस product को बनाती थी जरसल वो शुरुवात में scaffolding बनाती थी construction companies के लिए और कहा जाता है कि वो बड़े-बड़े उपकरोनों की parts से ही उन्होंने इस scooter की शुरुवात की थी इसलिए शुरुवाती scooter बहुत मजभूत और भारी-भरकम होता था भारत में यह इसले भी प्रसलित था यूँकि यह पहला scooter था जिसमें चार लोग असानी से परिवार के बैठ सकते हैं तो अभी इसका जो trend हो बढ़ता हो दिखाई पड़ा इसके अलावा शुरुवात में एक ब्रिटिश कंपनी जिसका नाम था Automobile Products of India उसने इसकी assembling शुरू की थी इंडिया में और धीरे-धीरे करके उसे बेचना चुरू किया लेटर ओन 1972 में Scooters India Limited जिसको जो सरकारी कंपनी थी उसने इस कंपनी के राइट ले लिये तब इस कंपनी का नाम Lembreta से बदल कर Lambie रख दिया गया और उसके बाद उन्होंने इसको बेचना शुरू किया और कुछ और interesting part या interesting stories के अगर बात की जाए तो आज तक Lembreta का जो रा जो कि सुनाई पड़ेगा विक्रम का एक टेंपो आपको आम तोर पर दिखाई पड़ता है Welcome back, आज consumer इदा में बात हो रही है इदर नौकरी उदर गर मतलब जो नहीं generation है उसमें millennials भी है और उसमें generation xp के उच्छा तक शामिल है और जो और नहीं लोग है वो चाहते हैं कि आप जल्दी से जल्दी अपना घर खरीद लें और किराय के घर से छोटी पाएं तो इस बात को थोड़ा आगे बढ़ाएं अब कुछ factors है जिनकी बात करना जुरूरी हो थोड़ा कोई conscious चाऊँगा अपने मेमानों से तो अबिनव जी बताईए कि का है कितना और चलेगा नहीं जानता और इसका impact पूरी दुनिया की economies पर देखने को मिल रहा है यह बात किसी से चुपी नहीं है अच्छी बास इसमें इतनी है कि भारत उतना impacted नहीं है बलकि पूरी दुनिया इधर की तरफ देख रही है लेकिन again uncertainty तो है तो यह overall uncertainty है कितना impact दाल सकते हैं जो आपके report के outcome है उन पर देखे impact तो हो सकता है क्योंकि जब हमने survey किया था यह हमने किया 3rd quarter या 4th quarter of 2022 में तो वार तो उस समय भी जारी थी और monetary tightening भी शुरू हो चुकाता है तक्रीबन 6 मेने हो चुके थे monetary tightening के इस सबका एक लैक्ड impact होता है थोड़ा impact 2023 में आ सकता है लेकिन हमें यह सबज़ना है कि genuine end user sentiments है यह sentiments आपके impact नहीं होते हैं यह demand शायद थोड़ी delay हो जाए इमांड market में कब आती है वो शायद थोड़ा delay हो शायद लोग थोड़ा सा रुक जाएं बट अगर 72 फीसदी लोग यह कह रहे हैं कि हमें अगले दो साल में आने वाले समय में अपना घर बदलना है या रेंटिंग से बाइंग में जाना है यह बहुती strong indication है कि 2023 में बले ही कुछ महीनों के लिए शायद थोड़ी weakness हो यह demand वा वो short term होगा जहां तक interest rates की बात है मैं यह भी कहूँ कि general expectation अब यह है क्योंकि inflation गम हो गया है पिछले कुछ महीनों में कि शायद first quarter में ना सिर्फ हिंदुस्तान में बलकि अमेरिका में बाकी देशों में भी जो monetary tightening का हमें phase दिखा पिछले साल में वो शायद पर थोड़ी situation dynamic ह यहां पर अभिनाव जी मतलब वो एक समय लगता है लेकिन again मैंने कहा जैसे geopolitical scenario बहुत uncertain है इसलिए इसमें भी रोज narrative change होता रहता है anyways लेकिन वो होता रहेगा राजिन साम इस पर आपके विचार क्या interest rate ही वो एक मातर चीज है जिस पर आदमी अपना फैसला ले रहा है या पर नहीं वो एक factor जरूर है लेकिन पूरा 100% नहीं सर वो बहुत minor factor है उसका reason क्या है कि जितना भी interest rate बढ़ा है उसमें से उसकी EMI की क्या होता है कि किस पूरे 20 साल कम से कम 20 साल का होता है तो वो इतना नहीं अगर आपने देखा होगा तो जए कितनी quarter से अपने हर टाइम रेपोरेट बढ़तेगे अब ताइम आ गया है कि रेजन बता रहा हुआ हूं उसका reason है इस साल का budget इस साल का budget इतना अच्छा है कि budget में आदमी के पास पहले से surplus पैसे जाना आने माले budget में इंस्टर सेट्टिंग गिया हुआ है तीसरी चीज़ मोदी जी के आज leadership में भारत का number ऊपर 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 ही जा रहा है जिसका एड़वाइट परसें सारे सेक्टर को मिलने वाला है हाला कि बनकि मैं ये मानता हूँ कि आईटे सेक्टर में थोई नोकरिया गई हुए लेकिन उस सारा डेक बलेरे फिसें से क्या होता है कि अगर किसी की एक ज़रा से नोकरी गई करना चाहिए थोड़े भाव भी मेंटर करते हैं इंटरस रेट भी मेंटर करता है या फिर एनी टाइम इस गुड राजन साब ये मैंने आपको पहले कि बताया लड़ी पसंद आदेगे आप शाहता है चलिए एकी लाइन में आपने कर दिया तो अभी न है मेरे पास और 20 सेकंड आप आपका क्या इसमें आउटलुक है ये सही समय है घर खरीदने का क्योंकि जिस तरह के प्रोजेक्स आ रहे हैं जिस तरह की वराइटी मार्केट में हैं तो इंटरस रेट्स कम होते भी हैं अगर साल के एंड में जाके वापस फिर से वो उस लेवल पे कम नहीं होंगे जो कोविट के दौरा देखे गहते और इसका एक छोटा से इंपक्ट होता है ओवराल ये माइस पे ठीक है चलिए तो क्योंकि मेरा समय समापत हो गया लेकिन हाँ आप लोगों से कंक्लूजन चाहना चाहता था ताकि जो दर्शक प्रोग्राम देख रहे हैं आखिरकार उनको एक फाइनल डिसीजन लेना होता है वो ले आप मानता हूँ कि परसंट टू परसंट चीजे थोड़ी अलग होती है लेकिन बड़ी पिच्चर ये है कि अगले एक दो साल तक ये स्थिव बनी रहेगी प्रिजक्स भी लाउंच होते रहेंगे और जैसा कहरे थे सेल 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 यही मोटव है तो जब डिमांड अच्छी र आएंगी यह सारे हमारे एक्सपर्ट केते हैं बहुत शुक्री आप दोनों का ही आज चर्चा बड़ी अच्छी रही बहुत अनंद आयान आई थिंग दरश्कों को भी इससे काफी लाब मिलेगा नमस्क्राइब Do you know मैं आज हम बात्चीत करने वाले हैं कमानी इंजिनेरिंग कोपरेशन लिम्टेट के बारे में इस सुनने में आपको और लाए कि इस तरह कोई नाम किस कंपनी का लेकिन अगर आप इसके शॉर्ट फॉर्म में जाएंगे तो बेसिक्ली KEC Limited के नाम से आप इस कंपनी को जानते हैं इस कंपनी की शुरुवात काफी पुरानी है 1945 से एक कंपनी काररत है और इसकी दो फैक्टरीज होती थी एक फैक्टरी थी मुंबई में और दूसरी फैक्टरी जो थी वो कंपनी की लाहॉर में ती जो की पार्टीशन के बाद वह अपना कारोबार एक्षपैंड करना शुरूर किया और कई सारे इंजिणेरिंग प्रोड़क् meaningful प्रोड़क्ट्स के अंदर आय एक बहुत सारे बड़े मीगा प्रॉजेक्ट इस कंपनी एक बडा प्रजेक्ट जो कंपनी को मिला था भागड़ा नागर डैम की तरफ से जहा के बड़े order को बिना experience के execute किया था तो अपने आप में एक बड़ा milestone company के लिए रहेगा इसके अलावा एक बड़ा interesting fact ये भी है कि कमानी engineering यानि कि KEC Limited ने flood gates तिल पारा डैम के लिए flood gates जो कि bar के ते समय पर जिनको use किया रहता है वो gates supply किये थे और क्योंकि वो जो order दिया गया था वो order समय से पहले execute कर लिया गया था तो उस समय पर bar की स्थिती नहीं थी तो एक artificial bar create की गई थी मयोरक्षी प्लान के तहत पश्चिम मंगाल में जिसके बाद उन gates को test किया गया थे क्या वो gates sufficient है और वो sufficient रहे भी ना केवल बलकि उन्होंने बढ़िया से उस bar को समाला भी तो इस तरह की एक artificial bar के तहत इस product को उस समय पर test भी किया गया था जो कि केई-सी की तरफ से supply किया गया था इसके अलावा कुछ और interesting या engineering marvels जो की केई-सी की तरफ से provide किये गये हैं उसमें करीब करीब एक हजार मील का telephone cable इस company ने और साथ-साथ boiler चोला thermal power station और madura thermal power stations को provide किये हैं इसके अलावा wagon, engines, wheel sets, axle box ये सब कुछ railways को with time इस company ने supply किये हैं इसके अलावा transformer, mukchund, tungbhadra और कोरबा के लिए switch gear ये कुछ ऐसे product है जो की इस company की तरफ से supply किये गये हैं और साथी साथ कुछ interesting products में जो flood gates होते हैं वो भी मयोरक्षी और साथ-साथ संगुलम ये दो ऐसे project हैं जिनके लिए supply किये गये हैं तो KEC International यानि कि कमानी Engineering Corporation Limited से related कुछ interesting fact आये कुछ और पैक लेकर आते रहेंगे Do you know मैं आज हम बाचीत करने वाले हैं आईशर मोटर्स की दरसल कभी अगर आप ताज को लाबा या आम तोर पे मौल में घूम रहे होंगे तो आपने एक shop देखा होगा या एक outlet देखा होगा good earth के नाम से ये good earth जो है ये usually आपको दिखाई पड़ेगा gift item के लिए या western इंडो western clothing के लिए दरसल आईशर मोटर की शुरुवात जब हुई थी तब इस company का नाम था good earth और वहाँ से company धीरे धीरे आगे बढ़ना शुरू हुई आज जो company के chairman है चिद्धात लाल उनकी मदर का जो project है उसका नाम है good earth और आज भी वो retail outlets के तौर पर आप आम तौर पर देखेंगे भी तो अक्सर मुंबई में अक्सर किसी high profile markets में आपको शायद good earth के नाम से कुछ product बिखते वे दिखाई पड़े हैं अब लोटते हैं आईशर मोटर के ओपर दरसल आईशर मोटर की शुरुवात 1948 में हुई थी और तब जब ये good earth होती थी तब इसका जो कामकाज होता था वो imported tractors को import करना उनके parts को import करना उसे assemble करना और उस assemble करने के बाद उसको बीचने का काम ये उस समय पर good earth का होता था धीर आईशर बनी और आईशर से होता है हाई वेलकम टो आवाज ओवरड्राइव मैं हूँ दिपाली राना और इस अवके आवाज ओवरड्राइव में हम आपको दिखाएंगे रॉयल एंफिल्ड मेटियॉर 350 या 750 नई यामा FZX की टेस्ट राइड शिंथेटिक या फिर मिन्रोल इंजन ओई और हमारे एक्सपर टूट द्वन बताएंगे आट लाक रुपे के बजट में बेस्ट कार कॉन सी है हुंडाइ ग्राड आईटें या पिर रेनो ट्राइवर यह दोनों गाड़ी है अलग-अलग सेग्मेंट की हैं आईटें ग्रैंट जो है वह आपको हैच बैक है और ट्राइबर रिनॉल्ड की जो है वह मुवी है कि मीटियोर नाम एक लेकिन इंजिन कपासिटी अलग-अलग एक तरफ है सूपर मेटियोर 650 दूसरी तरफ है मीटियोर 350 तो आप सोच रहे हूंगे कि अलग-अलग इंजिन कपासिटी की बाइक साथ क्यों दरबसल आज की स्टोरी में हम यह जाने की कोशिश करेंगे कि कि मेटियोर 350 वाली ही है या फिर इससे जादा भी अपग्रेड़ हैं तो हम डामेंशन्स फीचर इंजिन को फॉर्मेंस टायर साइज ब्रेक्स सभी पहलों पर दोनों बाइक को जच करेंगे सबसे पहले बात करेंगे डामेंशन्स की तो सूपर मेटियोर 650 एक बड़ी क्रूजर बाइक है इसलिए इसका जो साइज है वो मेटियोर 350 से जादा है यानि अगर दोनों बाइक की डामेंशन्स आप कंपैर करेंगे तो सूपर मेटियोर 650 एक सो बीस मिलीमीटर जादा मीटर्ट जादा है इसके अलावा आपको मिट्योर 350 के मुकाबले सूपर मिट्योर 650 में 100 मिलीमीटर का वील बेस जाधा मिलता है यानी जाधा स्टेबिलिटी आपको ओफर करेगी सूपर मिट्योर 650 के मुकाबले जाधा मिलता है तो एक तरफ तो यह बड़ी है साइज में इसका वजन जादा है लगबग 50 किलो और इसका जो ग्राउंड क्लियरंस है वो कम है तो यानी थोड़ी डिफिकल्टी तो आपको हो सकती है एक अच्छी बात जो पॉइंट आउट करना बहुत ज़रूरी है वो यह कि अगर आप इसकी सीट हाइट देखेंगे मीट्योर 650 की तो वो 350 के मुकाबले कम है तो भले ही वेट जादा है लेकिन शौटर सीट हाइट होने की वजह से आप फिर भी आपको थोड़ी सी आसानी ह हो सकती है इसको मैनेज करने में एक अच्छा असपेक्ट यह भी है कि कम हाइट वाले लोग भी इस बाइक को चला सकते हैं कि बात करें फिटाव फिनिश की तो फिटाव फिनिश जो है वो जादा प्रीमियम आपको सूपर मेटियोर 650 में मिलेगा और हो भी क्यों ना रोयल एंफिल्ड के पोर्टपोलियो में सबसे मेहंगी बाइक भी है अगर फीचर और बाकी डिफरेंस देखें तो नोटिसेबल डिफरेंस है सबसे पहली चीज इसमें आपको क्रोम एलिमेंट्स थोड़े जादा दिखाए देंगे मेटियोर 350 के मुकाबले दूसरी तरफ जो सेमी डिजिटल इंस्रूमेंट क्लस्टर है वो मेटियोर 350 का ही बारो किया गया है सुपर मेटियोर 650 में तो ये एक एलिमेंट सेम है फ्यूल टैंक का जो साइज है वो आपको डिफरेंट दिखाए देगा सुपर मेटियोर 650 क्योंकि जादा तेल पीती है तो इसका फ्यूल टैंक भी बड़ा है इंजन इसका बलकी है और वो डिफरेंस आप नोटिस कर भी सकते हैं फिलियन राइडर के लिए आपको ग् इंडिकेटर्स मिलते हैं यह असे इस टेंडर्ड फिटमेंट आता है वहीं अगर आप सुपर मेटियोर 350 की बात करेंगे तो इसमें आपको हैलोजन हैड्लाम्स मिलते हैं एलीडी टेल लैंप का आप्शन आपके पास है सिमिलरली अगर आप फीचर भी देखेंगे तो आप को सुपर मेटियोर 650 में जो ट्रीपर नाविगेशन फीचर है उस कीजर्फैर है। वां अगर अब रेर प्रोफाइल की बात करेंगे दोनों ही बार्इक्स की तो वो अल्मोस् वेगा है। Super Meteor 650 में एक डिफरेंस है वो है Twin Exhaust का Super Meteor 650 में आपको Twin Exhaust Pipe मिलते हैं दोनों तरफ वहीं Meteor 350 में Single Exhaust Pipe मौझूद है कुछ और फीचर्स की बात करें तो Super Meteor 650 में Mobile App Connectivity, GPS, Navigation, USB Charging Port, साथी Speedometer, Fuel Gauge, Digital Fuel Gauge जैसे तमाम फीचर्स मिलते हैं में से कुछ फीचर्स आपको Meteor 350 में अगन आप्शन मिलते हैं वहीं Low Battery Indicator हो या Low Oil Indicator हो Low Fuel Indicator हो ये फीचर्स दोनों ही बाइक्स में मौझूद है जब बात हो रहे हो क्रूजर बाइक की तो Wheel Size, Tyre Size और साथी Breaking के Relevance थोड़ी जादा बन जाती है तो दोनों ही बाइक के अगर आप Wheels देखेंगे तो Alloy Wheels आपको मिलते हैं Super Meteor 650 में 19 इंच के Alloy Wheels मौझूद है सेम साइज आपको मिलेगा Meteor 350 में भी अल्दो टायर साइज भी दोनों ही बाइक्स में फ्रंट वील में सेम है वह अगर आप रेर वील की बात करेंगे तो आपको Super Meteor 650 में 16 इंच के वील साइज मिलते हैं वहीं वील साइज में जादा है वो 17 इंच का साइज टायर का बड़ा मिलेगा आपको Super Meteor 650 में Meteor 350 के मुकाबले अब बात कर लेते हैं ब्रेक्स की तो दोनों ही बाइक्स में आपको डूल चानल एबेस मिलता है फ्रंट और रेर दोनों में ही डिस्ट ब्रेक मिल रहे हैं अल्दो जो डिस्ट ब्रेक का साइज है वो डिफरेंट है दोनों ही बाइक्स में Super Meteor 650 में जो फ्रंट डिस्ट ब्रेक का साइज है वो 320 मिलीमीटर का है वहीं Meteor 350 में ये 300 मिलीमीटर का है रेर में डिस्क ब्रेक का साइज अगर आप देखेंगे तो Super Meteor 650 में ये 300 mm का है वहीं Meteor 350 में इसका साइज 270 mm का है दोनों ही बाइक्स की इंजन कपासिटी अलग है, गेरिंग रेशियो अलग है, काफी कुछ अलग है तो I'm sure drive, ride और handling भी काफी अलग होगी तो चलिए, पहले Super Meteor 60 को चला कर देख रहे है दोनों ही प्रोडक्ट्स की अगर hardware underpinnings की बात करेंगे, तो वह completely differ करती है Super Meteor में आपको premium 43 mm का USB 4 का front मिलता है, जो की किसी भी roll and feed motorcycle में पहली बाद गया है वहीं इसका जो suspension travel है, वो भी 10 mm कम है Meteor 350 के telescopic fork के मुकाबले अब बात करते हैं इनकी engine capacities की Super Meteor में आपको 648cc का twin parallel air cool engine मिलता है यह वही engine है जो Continental GT और Interceptor 60 में भी मौजूर है Although इस engine की Super Meteor में different mapping की गई है, gearing ratios भी different है यह आपको 47 PS की power length करता है और 52.3 mm का peak top Super Meteor में आपको slipper clutch भी मिलता है, जो engine braking के effect को reduce करता है यानि जो power train में wear and tear होते हैं, वो decrease हो जाते हैं और इसकी जो durability होती है, वो बढ़ जाती है वहीं Meteor 350 में आपको 350 CC का engine मिलता है, जो 20.2 HP की power देता है 6100 RPM पर Maximum torque इसमें 27 Nm का है, इसमें आपको single cylinder मिलता है Although दोनों ही bikes की compression ratio है, वो same है दोनों में आपको air और oil cooled engine मिलता है Transmission although different है Meteor 350 में आपको 5 speed manual gearbox मिलता है वहीं अगर आप सूपर Meteor की बात करेंगे, तो इसमें 6 speed manual transmission दिया गया है Gear shifting pattern को देखेंगे, तो Meteor 350 में 1 gear नीचे, 4 gear उपर की तरफ लगते है वहीं सूपर Meteor में 1 gear नीचे और 5 gear उपर की तरफ मौझूद है दोनों में ही जो clutch है वो wet multi plate मौझूद है नाम से भले ही हो लेकिन engine capacity हो, features हो या फिर कीमत हो, वो काफी अलग है Meteor 350 जहां आपको 2,00,000 रुपे से लेकर 2,00,000 मिलती है वहीं सूपर Meteor की कीमत शुरू होती है 3,50,000,000 रुपे से यानि अगर आप Meteor 350 के base variant से compare करेंगे तो सूपर Meteor आपको लगभग 1,50,000,000 रुपे महनी मलती है साथ ही क्योंकि इसका size बड़ा है, engine weight बड़ा है तो ये जादा तेल भी पीती है आप अगर Continental GTA Interceptor से compare करेंगे तो वो जहाँ 25 km प्रती लीटर का mileage देती है वहीं सूपर Meteor में जो mileage आपको मिलेगा वो 20 से 22 km प्रती लीटर का ही मिलेगा तो एक तरीके से देखा जाए अगर आपको जादा long touring नहीं करनी है कभी कभी touring करनी है कि 50 बाइक चाहिए अच्छे mileage वाली बाइक चाहिए तो आप Meteor 350 खरीद सकते हैं क्योंकि चाम तो आपको उसमें भी वहीं मिल रहा है लेकिन सूपर Meteor 650 का औरा all together अलग है अब choice आपकी है तो नाम इन दोनों बाइक के जरूर एक जैसे हो लेकिन फर्क है पावर डिलिवरी और परफॉर्मेंस का वाक्त होगे एक ब्रेक का ब्रेक उस पार आपको दिखाएंगे यामा की FZX की टेस्स राइड आप देखते ही आवाज होवर राइड Do you know में आज हम बाचीत करने वाले हैं देश की one of the largest commercial vehicle manufacturer M&M के बारे में Mahindra and Mahindra दसनल इसकी शुरौाच और होई थी वो JC, Casey और गुलाम मुहमत साब की तरसो शुरौाच की गई थी तो इस कमपनी का नाम था महिन्द्रा and Mohamed शुरौाच में तो एक स्टील कमपनी के तर पर इसकी शुरौाच भी ती लेकिन धीरे धीरे जब partition हुआ तो गुलाम मुहम्मद साहब इस company से बाहर गए और वो पाकिस्तान के पहले वित्यमंत्री के तौर पर शुमार हुए और फिर GCKC की तरफ से इस company को further carry forward किया गए और उसका नाम भी बदल कर Mahindra and Mahindra किया गया बहुत गौर्दलब बात ये भी है कि सन 2000 में भारत को जब पहली SUV मिली थी तो वो Mahindra and Mahindra की तरफ से ही आई थी Scorpius का नाम था और एक और बहुत इंटरस्टिंग फैक्ट ये है कि Mahindra and Mahindra अपना एक खुद का museum भी चलाता है जिसको वो आम तोर पे Museum of Living History के तोर पे जाना जात Do you know मैं आज हम बाचीत करेंगे देश की सबसे बड़ी passenger vehicle company है निकी मारूती के बारे में कुछ इंटरस्टिंग facts के अगर बात की जाए तो मारूती Suzuki जैसा की नाम से लगता है लेकिन ये है नहीं सरकारी company इसकी शुरुआत दरसल सरकारी company के तौर प्रुईती बाद में इसक पूरी तरह से एक विदेशी company के तौर पर कामकाश करती है इस company के पहले MD जो थे वो संजेगानी साथ ते हलाकि वो इसकी जो dream car उसको drive नहीं कर पा लेकिन वो पहले MD के तौर पर company के शुमार हुए थे कुछ और interesting facts के कर बात की जाए तो पहली मारूती गाड़ी जो थी वो पहली गाड़ी मारूती ने डिवीवर की थी तो महस 47,000 रुपे के आसपास की थी और वो भी green park एक citizen साब को जिनको दी गई थी और उन्होंने आख्टी तक उस गाड़ी को अपने पास hold दी लिया तो ये मारूती से जोड़े कुछ interesting facts आगे कुछ और facts देकर आपके लिए आ बजट के दिन यूट्यूब पर मिले अपने competitors से 179% ज्यादा भी उसे बजट के दोनान मिले आपके देशमार प्यार और विश्वास के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिखते रहिए सीन बिसी आवाज आपके मुनाफिक के बार Do you know में आज हम बाचीत करने वाले हैं Nestle के बारे में दरसल ये हर खर इस्तमाल होने वाला Nestle एक 162 साल पुराना multinational giant है और Switzerland में कमपनी का headquarter है ये कमपनी की कुछ interesting numbers के साथ अगर हम बात करें तो उसमें 400 factories हैं करीब करीब ब्रेक के बाद आपका स्वागत है अब देखने आवाज ओवर ड्राइव Yama India ने premium 150 CC सेग्मेंट में अपनी पकड़ को मजबूत करने के लिए FZX को रिलाउंच कर दिया है तो नई FZX में क्या नए features है, performance में क्या फरक है, जाने के लिए देखिए इसकी test drive मैं हो जैपूर का आमेर फोर्ट में और मेरे पीछे लोग हाथियों की सवारी कर रहे हैं, लेकिन आज मैं आपको आइसी बाइक के सवारी कराने वाला हूं, जो रेट्रो है, क्लासिक लोग है, लेकिन modern feature के साथ, जी है, वो है यामा की FGX जो आपके सामने हैं, इसमें एक नया features दिया गया है, जिसे company लेकर आई हो है traction control, और अभी तक फिलहाल इस segment के किसी भी बाइक में features नहीं है, और जो FGX बाइक देखने, इसकी जो एक शुरूम कीमत है, वो है एक लाख 36,000 रुपया है यामा की FGX को इसलिए रेट्रो और क्लासिक बाइक बोलते हैं, क्योंकि जो इसका design language है, उसे थोड़ा सा रेट्रो और क्लासिक बाइक दोनों को मिला कर बनाया गया है, स्तामने से देखें, यहां पर round shape में हेड्लैंप मिल जाएंगे, DRL और बहतिनी रोशनी वाली LED हेड् फ्रेंट और रियर दोनों टायर के साइज है 17 इंच लेकिन जो रियर टायर है वो थोड़ा सा वाइडर है, उसकी जो साइज है वो है 140 mm, फ्रेंट में आपको डिस्क ब्रेक दिया गया और जो इसका साइज है 282 mm और इसमें सिंगल चैनल ABS दिया गया है, जो यहां पर LCD screen दे हैं तेज धूपे में चलाएं आपको यहां पर असानी से जो इसके नंबर है, फिगर से आपको देख जाए, हंडल बार की जो पॉसिशनिंग है उससे एक क्रूजर बाइक और एक सिटी बाइक, दोनों को ध्यान में रख करके जो इसकी प्लेसिंग है किया गया है, सुशनो दो लोग इसमें आराम से बैठकर सफर कर सकते हैं, और जो सीट का हाइट है, उसकी जो साइज है वह है 810 mm, आप इसी थोड़ा सा फूट में भी चला सकें, इसके लिए जो इसका ग्राउंड क्लेंस है, उसकी जो साइज है कैपसिटी है, वह है 160 mm से थोड़ा सा उपर रखा क्लासिक रूप दिया गया है, और इंजन की बात करें, तो इसमें यहमा की वही इंजन फिट किया गया है, जो काफी बहत्रिन पर्फॉर्मेंस देती है, जी हम 149 सिसी का इसमें इंजन लगा है, जिसके कैपसिटी है 12.4 PS, मैलेज काफी अच्छा है, मैं आपको राइट के दरण बताऊंगा इसका मैलेज कितना है, और जो इसकी पर्फॉर्मेंस है, आप इसे सीटी में चलाएं या हाइवे, दोनों जगे आपको भेतिन मिलता है, लेकिन इसमें जो नया फीचर्स कमणी ने आइड़न किया गया है, की है, वो है ट्रैक्शन कंट्रोल, उस ट्रैक् मिलताओ के देटी उिसे में इसकी आपको है, वो हैनना है ने लगनना जगेर के लिए टार दो पर्फंदोर्मेंस, घ्राममन जह रेक्शन कंटर्स कमणीक, क Xiang Corka ब dualistic bingeूंए है, कि nechemical kas, बबहे. परफरमेंस की बात करें, तो इसकी जो राइड है, चाहिए उसी टीम चला रहे हूँ, या फिर हाइवे, दोनों जग बाइक काफी स्मूथ चलती है, चाहिए आप फर्स गर्म चला रहे हूँ, या तॉप गर, दोनों जग आप लगता है कि पावर इसमें है, जितना आप खीचें उतना अराम से जाती है, और जैसे ही आप हाईवे पर जाते हैं, क्रूजिंग करते हैं, स्वेंटी से माइलेज की बात करें, तो कम्पनी के दावा तो काफी ज़्यादा है, लेकिन जो हमें मिला है, सीटी और हाईवे, दोनों को मिला करके, वो है 45 से 50 किलोमेटर, वैसे माइलेज डिपेंड करते हैं कि आप बाइक कैसे चलाते हैं, किस सड़क पर चलाते हैं, और सबसे हैं बा का फीचर है जो इस बाइक में दिया गया है अगर आप टाइड लाइड वाली बाइक चाहते हैं और भी स्ट्रक्सिन के साथ तो आपके लिए क्यामा की एफ जी एक फिक बेश ऑप्सन हो सकता है अगर आपके लिए का वाली बाइड व्याओ प्रोंग के जी एक लिए मिलाइड दो मिलाइड बाइड श्रुर्स मिली एक बेक बाइड भाइड खिए झाल सकता है गाडियों के लिए कौन सा इंजिन ओयल बेटर है? सिंथेटिक इंजिन ओयल या फिर साधारन इंजिन ओयल? इनके क्या-क्या फायदे हैं? आपकी गाड़ी के लिए कौन सा बेस्ट है? यह जाने के लिए देखिया हमारा खास सेग्मेंट टिप आफ दो वीक. इंजिन ओयल खरीदते समय कार कमपनी का रेकुमेंट किया हुआ ओयल ही इस्तेमाल करें. लगजरी कार कमपनिया सिंथेटिक ओयल रेकुमेंट करती हैं जबकि छोटी कार बनाने वाली कमपनिया मिनरल ओयल इस्तेमाल करने को कहती हैं. साथ ही ओयल हमेशा किसी बढ़िया ब्र और synthetic दोनों तरह के oil का mixture होता है Synthetic engine oil artificial chemicals को मिला कर बनाया जाता है जिसका इस्तिमाल लगजरी कारूं या performance गाड़ियों में ज्यादा होता है ये engine में होने वाले friction को कम करता है क्योंकि ये cold और hot दोनों condition में अच्छे से काम करता है इसमें चिकनाहट दूसरे oil के मुकाबले ज्यादा होती है रबर और plastic के parts को इससे कोई नुकसान नहीं होता और ये जल्द काला या गाड़ा भी नहीं होता है Mineral engine oil को crude oil से बनाया जाता है ये दूसरे oil के मुकाबले सस्ता होता है लेकिन इसके life भी कुछ कम होती है ये जल्दी काला और गाड़ा हो जाता है साथ ही इससे engine में लगे rubber और plastic के parts भी दूसरे oil के मुकाबले जल्दी खराब होते हैं Do you know में आज हम बाचीत करने वाले है Spice Z के बारे में दरसल Spice Z के बारे में बहुत सारे interesting facts है सबसे पहला तो company की जो initial शुरुवात हुई थी वो दरसल Modi Luft के नाम से हुई थी जो कि एक SK Modi Group और Lufthansa की वीज का टायब था बाद में इस company का जो AOC certificate है यहने कि Air Operator Certificate है वो certificate मिला अजे सिंग सहाब को और इस company की शुरुवात की Spice Z के नाम से Spice Z के सारे planes दो होते हैं वो किसी ना किसी spices के नाम पर रखे जाते हैं मिसाल के तोर पे आप coriander, chili, turmeric, red chili, mustard, pepper यह सब Spice Z के aeroplane के नाम है और जब भी आपको इसकी उड़ान में बैठे तो इसके cockpit के नीचे देखेगा यह नाम लिखेगा आपको कहीं न कहीं दिखाई पड़ेंगे एक और interesting fact यह भी है कि Ajay Singh सहाब वो आदमी है जिनका बहुत important contribution था DD Sports के launch में और DTC buses दिल्ली में जो चलती है उसके losses को cut down करने और turn around करने में भी Ajay Singh सहाब का बहुत major contribution रहा है तो कुछ interesting facts, spice jets related आगे कुछ और fact लेकर आप ब्रेक के बाद आपका स्वागत है आप देखने आवाज overdrive और वक्त हो गया है उन सबी सवालों को लेने का जो आप आवाज overdrive के official Facebook page फर्वेशते हैं हामेश्वा की तरह आपकी सभी queries को answer करने के लिए मर्शूर auto expert तूटू धवान हमार साथ मौजूद है तूटू जी स्वागत है आपका जो पहला सवाल हमें मिला है वो मंदर कार्निक ने भेजा है ये एक family car खरिदना चाहते है यानि एक ऐसी कार जिसमें चार एडर्स और एक बच्चा आसानी से आ सकें और budget इन कार्ट लाग रुपए है इन्होंने कुछ चॉइसे अपने लिपिक की है Hyundai की Grand I10 Neos AMT और Renault Triber AMT जानना चाहते हैं दोनों में से best choice कौन सी है मंदार जी ये दोनों गाड़ी है अलग-अलग सेग्मेंट की है I10 Grand जो है वो आपको हैच बैक है और Triber Renault की जो है वो M.U.E. तो मैं आपको गाड़ी कार के बारे में बताता हूँ I10 actually is a very very good vehicle और पिछले 10 साल से ज़्यादा हो गये हैं कि it has been a very popular and a leader in its own segment और इसके अंदर comforts भी जादा हैं इंटीरियर्स आर अलसो वरी comfortable और अब तो जो नहीं आई है उसके अंदर थोड़ी सी space भी आप उनों नहीं जयादा निकालिए 1.2 लिटर एंजिन है 83 BHP निकालता है 18 km का fuel average का दावा है और प्राइस शुरू होती है 5.68 से और जाती है 8.5 जिसके अंदर आपको सारे features मिलेंगे जो आजकल modern गाडियों में आते हैं नेक्स्क्रेशन आया है श्रीकांत दंडाले का ये एक 7-seater गाड़ी खरीदना चाहते हैं जो सेफ भी हो sporty look हो जिसके mileage भी अच्छे हो इनका budget है 15 लाग रुट है तो जानना चाहते हैं इस budget में क्या क्या choices इनके पास है श्रीकांजी 7-seater आपके budget के अंदर तो बिल्कुल सही बैठती है वो किया की क्रेन और इसके अंदर 3 engine options आती हैं और petrol का जो है that is the most successful turbo 1.4 liter का 140 bhp निज नकालता है और for your information ये इस साल की it has been declared as the car of the year also so it is very popular and it is doing very well 10 lakh से शुरू होती जिन 16.72 पर जाती है और fuel average उसकी 16 km है manual transmission और साथ में DCT dual clutch automatic transmission ये भी आपको साथ में भी लेंगे and of course features तो आजकल जित्ती भी गाडिये नहीं आ रही हैं out of competition with each other सभी वैसे features दे रहे हैं जो smart car के साथ आपने कर सकते हैं उसको bluetooth के साथ and you can use it as a normal way after that तो मीद करते हैं आपको अपने सभी सवालों के जब आप मिल गए होंगे अगर आपके पास भी auto से जुड़ावा कोई सवाल है तो आवाज over drive के official facebook page पर जाकर अपने सवाल हमें भेज सकते हैं इसी के साथ is the time to say goodbye, drive safe, नमस्कार Do you know में आज हम बाचीत करेंगे Colgate के बारे में दरसल ये रोज बरोज स्वाल होने वाला Colgate actual में एक multi national product है ये इंडिन कमप्टी नहीं है और इसकी शुरुवात 200 साल पहले William Colgate साब ने की थी दसल Colgate ने toothpaste कारोबार में जो फोरे है ये वो कारोबार की जो शुरुवात है वो William Colgate साब के demise के 16 साल बाद शुरू की थी उससे पहले 10 साल तक Colgate जो था वो perfumes के कारोबार में था और perfumes बेचने और बनाने के कामकाज के अंदर ये काफी aggressively कामकाज करता था इसके अलावा कुछ और interesting facts में Colgate शुरुवाती कारोबार में जो अपना toothpaste है वो कुछ jars के जरीए बेचता था लेकिन वहां से लेके आज तका सफर ऐसा है कि आज Colgate दुनिया भर में 40% market share ओन करता है ये कि दुनिया की आधी अवाधी करीब करीब Colgate के product को इस्तुमाल करती है इसके अलावा कुछ और interesting facts में एक fact ये भी है इक Colgate का कामकास तो करीब 200 देशों में है लेकिन Colgate महज दो देशों में ही listed है जिसमें एक है US और दूसा है भारत तो कुछ ऐसे interesting facts आपके लिए Colgate के लिए साथी साथ कुछ और facts लेकर आगे भी हम आते रहे हैं Do You Know में आज हम बाचीत करने वाले हैं अमारा राजा बैटरीज के बारे में दरसल इस company से रिलेटिज बहुत सारा interesting fact है लेकिन सबसे interesting fact तो इस company के नाम के साथ ही शुरू हुआ था दरसल इस company का जो नाम है अमारा राजा वो actual में जो existing promoter है उनके grand parents के नाम पर लिया गया था जहांपर company के जो जैदेव गाला साहब है उनके grand parents में उनकी माता जी का नाम था अमरावती और साथ साथ राज गोपाल नाइडू इन दोनों को मिला के company के नाम अमारा राजा बना जैनि हरत किसी गाड़ी जो powered by है वो अमरा राजा बैटरी है साथी साथ सिंगापोर की हर दूसरी गाड़ी जो है वो powered by अमरा राजा बैटरी है इसके अलावा कुछ और interesting facts में एक देश का सबसे मजबूत और सबसे बढ़िया टैंक अरजुन टैंक इसकी भी बैटरी अमरा जाजा की तरह की कहानी जिसने रतन टाटा को इंप्रेस किया है महज 16 साल की उम्र में जेनरिक आधार कंपनी की शुरुआत करने वाले अरजुन देश पांडे ने देश के फार्मा सेक्टर की दिशाही बदल दी है 15,000 से शुरू किया ये बिजनिस आज 500 करोड की वैलिवेशन कमांड करत है क्या है इस फास्ट ग्रोइंग फार्मा स्टार्ट अप की सक्सेस का राज ये बता रही है मेरी सेहोगी कलपता पारकर दवाई की दुकानों की तो कमी नहीं है देश में लेकिन गरीब के बुरे वक्त में यहां इंसान या ढूंडना भगवान ढूंडने से कम नहीं होता है एक बुजुर्ग इंसान को अपनी पतनी के लिए दवाईया खरीते वक्त पैसों की कमी के चलते बेबस होते देख 16 साल के अरजुन देश पांडे को जग जोर कर रख गया हार्ट, नियूरोलोजिकल या कैंसल जैसी बड़ी बिमारियों में दवाईयों का खर्श हर महीने 15 से 20 हजार तक हो जाता है तो एक मध्यमवर्ग्य परिवार कैसे अपना इलाज करवाए? क्या सच में दवाईया इतनी महंकी है? अगर है तो क्यों है? ऐसे कितने लोग होंगे जो पैसों की कमी के चलते अपनी जान कवा देते होंगे क्या इस दिक्कत के कुछ समाधान निकल सकता है? क्या इस शेत्र में इनोवेशन लाया जा सकता है? इन सवालों से परिशान अर्जुन को इसका जवाब मिला जेंद्रिक मेडिसिन के रूप में मैंने सोचा कि यह जो प्रावबलम होंद्した वह के लो हो है करोड हो दादर जी säkья है तो मैंने सोचा की यह बढ़ा प्रावलम और जो कि यह जो प्रावलम को बढ़ि बड़ी उपनी इस ने इग्नोर किया हुआ मैंने सोचा कि यह प्रॉब्यम के उपर हमको disruption लाना चाहिए एक innovation लाना चाहिए सो वहां से मैंने सोचा कि तब तब funding नहीं था कुछ नहीं था सो सिर्फ एक मतलब विचार था एक विजन था कि चीज करनी है तो फिर मैंने क्या किया चोटे चोटे मेडिकल स्टोर्स होते हैं हमारे अजू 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 एरिया मैं उनको अग्रिगेट करना शुरूग है बहुत लोग थे सिर्यसली लिया नहीं कि उन्होंने बहुत लोग ने कहा कि आप तो सिर्फ 16 साल के आप हमारी क्या ही मदद कर दोंगे तो सबसे पहले समझते हैं जेंडरिक मेडिसिन क्या होता है और जेंडरिक दवा और ब्राइंडड़ दवा में क्या अंतर है रिसर्ट से बनाई मेडिसिन के पेटन्ट होते है और पेटन्ट के एकस्पाइरी के बाद उस फॉर्मिले से कोई भी मैनुफैक्शरर दवाया बना सकता है जेंडरिक दवा वो दवा है जो बिना किसी पेटन के बनाई और डिस्ट्रिब्यूट की जाती है बड़ी फार्मा कंपनिया ब्रैंडेट दवाया मन चाहिभाव पर बेचते है और वही जेंडरिक मेडिसिन सस्ते में बिक्ती है अर्जुन ने सोच लिया लगभग 80% कम दामों में जेंडरिक मेडिसिन को आम आदमी के पहुँच में लाना है पामसी एग्रिगेटर मॉडल पर अर्जुन ने जेंडरिक आधार फार्मा स्टार्टप की शुरुआत की और महस्तीन सालों में 1500 शेहरों में 2000 से जादा फ्रैंचाइजी स्टोर्स शुरू कर दिये सस्ते और सबसेडरी मिलने वाले जेंडरिक मेडिसिन की आज देश में जरूरत है भारत जेंडरिक दवाओ का दुनिया का दूसरा बड़ा उत्पादक है 80% जेंडरिक दवाओ का उत्पादन करने के बावजूत अधिकतर एक्सपोर्ट होता आया है इसलिए भारत में जेंडरिक दवाओ की उपलब्तता आबादी की जरूरत के मुकाबले काफी कम थी ऐसे में अर्जुन ने ना सिर्फ जेंडरिक मेडिकल स्टोर शुरू किये बलकि इस कारोबार के लिए जरूरी एकोसिस्टम बनाने पर भी फोकस किया आज तकर आप देखेंगे तो छोटा दुकान दर्चु होता का तुडे और अलसो देवे वे वर्किग ओन पेपर फॉर इंवेंटरी मैंगमेंट पर्चेस बिल से लेके पर उनके पास में होता है वो मैंच करते हैं हम लोग ने इनोवेशन ला दिया हम उनको पूरा टेक डिवन बना दिया वी हाव इन हूंस सॉफ्वेर हेल्पिंग देम तो मैनेज दे इन्वेंटरी मैनेज दे बिलिंग्स मैनेज दे सॉफ्वेर मतलब अभी उनका एक्सपार देश के हर आम आदमी तक महँच बनाने के मिशन पर निकले अर्जुन ने जेंडरिक आधार के स्टोर्स में लुक और डिजाइन से ज्यादा दवायों की अवेलेबिलिटी पर ध्यान दिया साथ ही फ्रेंचाइजीज को हर तरह का सपोर्ट देने पर कंपनी ने जोर दिया मैं भी फ्रेंचेसी मोडल ने लेंग तो अज तक आज तक देखा कि अज तक अचिसी कंपनी को दे लेने तो 30 लाग, 25 लाग, 40 लाग देना पड़ते हैं मैं एक तिर नाम के लिए वह उनगार्णी अगरिकेशन देख़्ाइज के अश्यारिक अई जिए लिए जबके हमारा जैंडरी काधर की फ्रेंचाइजिस को इन्वेंटरी की कभी कमी नहीं खलती क्योंकि कम्पनी दवायों की मैनुफाक्टिरिंग अपने ब्रैंक के तहत करवा लेती है तो हमारे पास में फोलन बिगेस्ट पोट्फोलियो जाता है वी कम्त्र दाइपरचरorts कर टकी नहीं वालच्श करते हैं कंप्री ने महस्तीन साल में अपनी पहुंच बड़े शहरों के अलावात त्रिपुरा, जहारकंड, उडिसा, प्रिहार जैसे राज्यों के इंटीर तक बनाई हैं इस तर्रार ग्रोथ के पीछे फाउंडर की महनत जेंडरिक मेडिसिन की जरूरत और उपलबताता का अंदाजा लगाया जा सकता है शुरू होने के बाद जेंडरिक आधार का स्केल और गानिक ग्रोष से ही हुआ है क्योंकि आज का ग्राहक जागरूफ है अगर आप लोगों से बात करेंगे ग्राउंड पर जाती है कि जरूरिक मेडिसिन क्या होते है आज सभी को जरूरिक मेडिसिन पता है मतलब आज जो अवेर्नेस है ठीक है चेंज आएगा एक दिन में यहाता है उसके लिए समय लगता है फर एक इंडूरिक में बदलावाता है वो एक समय के बाद है बट शुरूवात करनी चाहिए हम लोगे वह वह शुरूवात भी है कि मतलब मैं कहूंगा कि हमारा जो स्टूर है कुलावा जैसे अरिया में मुंबई के उतना ही अच्छा चलता है जितना भी आर के चोटे से जाव में चलता है इसके पीछे कारण ऐसा है कुलावे जिए शेयर में वहां पर लोगों को एजूकेशन है और भी आर के चोटे से अच्छे चेक गाडियों से लोग हमारे स्टूर उपे आते इसके पर चारण है कि उनको पता है कि दवाई यह जो है वह मैनिफेक्ट्रिंग जो हुती है वह और कॉम्पोजिशन के नाम से लिनी है ना को भी पर्टिकुलार ब्रांग के नाम से और भी आर जो सो रुपे की अगर उनको बीस होते हैं मिलें उनको जरूवत है आज और वो उनकी ब्लेसिंग्स देते हैं हमको तो मुझे लगते एक चेंज हो रहा है और गरीबों तक किफाइटी दामों में दवाया मुखया कर पा रही है फार्मा सेक्टर में इनोवेशन ला रहे है इस यंग फाउंडर को रतन टाटा जैसे अनुभवी बिजनसमेन और इन्वेस्टर का साथ मिला जब मैंने रतन सर को समझाया कि यह इक इनोवेशन हम लोग जा रहे है इक डिस्रप्शन हम लोग हेल्थ केर मेरे आ रहे है जिससे लाखों करोणों लोगों का मैने का बिल से पैसा बचेंगा तो उन्हों ने मेरी 15 मेंटी मिटिक हमारी चेली की तीन घंटे ते और लास्ट आप में और तेजी से इस्पेंशन चुरूआ और अभी तो में गर्व से कहूंगा मतलब हमारे जब मतलब हमारी कंपनी में जपान के सबसे बड़े वेंचर कापिलिस्ट बियॉंड नेक्स वेंचर ने इन्वेस्ट किया बड़ी आमाउं अरजन के इस वेंचर को राज्य सरकारों का भी बड़िया सपोर्ट मिल रहा है हाल ही में उत्तरपदेश सरकार ने 700 स्टोर्स के लिए कंपनी के साथ M.O.U. साइंग कर चुकी है और आने वाले दो सालों में देश के 400 शहरों में 5000 फ्रेंचाइजी शुरू करने का कंपनी का लक्ष है साथ ही कैंसर मेडिसिन को जेंडरिक कैटेगरी में लाकर कैंसर पीडितों को इलाज में फाइनाशल राहत पहुँचाने पर काम जारी है इतना ही नहीं भारत की जनता के लिए किफायती दवाईया पहुचाने के मिशन के साथ साथ अरजुन जेंडरिक आधार के तल्स पर वेटर्नरी जेंडरिक मेडिकल स्टोर की चेंज शुरू करने की और आगे बढ़ रहे है हेल्केर और फार्मा सेक्टर में बदलाव ला रहे है इस यंग, इनुवेटिव और पैशनेट अंत्रिपिनर को हमारी धेर सारी शुक्ताम नाए कल्किता पारकर नूंबर तो इस स्टोरी को देखकर साफ है कि आंतुप्रेन्य बनने के लिए किसी खास डिगरी की कोई एहमियत नहीं है बस आपको प्रॉब्लम आइडेंटिफाइ करनी है और उसका सलूशन समय पर ढूणना है चलिए इसी के साथ वक्त हो रहा एक ब्रेक का लेकिन इस इंस्पिरेशनल स्टार्ट अप स्टोरी के बाद हम बात करेंगे इंशॉर्ट टेक प्लाटवर्म इंशॉरंस देखो की कंपनी ने एक बड़े पैमाने पर सीरीज एराउंड रेस किया है आगे के प्लाइन्स क्या है जुड़ेंगे हमारे साथ को फाउंडर अंकित अगरवाल Do You Know में आजम बाचीत करने वाले हैं DLF की Delhi Land and Finance ये इस कंपनी का फुल फॉर्म है और ये सबसे पुरानी रियल स्टेट कंपनियों में शुमार है 1946 में इस कंपनी की शुरुवात हुई थी और चौदरी रगवेंदर सिंग साहाब ने इसकी शुरुवात की थी कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट ये भी है कि दिल्ली में जो बहुती प्रॉमिनेंट एरियाज हैं जैसे कि ग्रेटर केलाश, हौस, खास, साउथ टेक्स, शिवाजी पार्क ये कुछ ऐसे एरियाज है जिनको DLF नहीं डेवलप किया था और कुछ और इंटरस्टिंग फैक्ट में कंपणी का आई-प्यो आय था 2007 में और उस समय को सबसे बड़ा आई-प्यो के तौर पे शुमार था जनरल एलेक्टरिक पहली सबसे बड़ी ग्लोबल कंपणी थी जो कि इस कंपणी के लीज ओफिस पेस DLF सिटी में आने वाली थे और उसके बाद धीरे-धीरे कई नाम जैसे ब्रिटिश एरवेज, अमेरिकन एक्सप्रेस, नेसले, आई-बियम यह कुछ ऐसी नाम थे जो कि बाद में आते हुए दिखाई पड़ा तो एक कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट TLF से रिलेटेड आगे भी कुछ और पैक्ट लेकर आते हुए CNBC आवाज है बजट का असली टेस्टिनेशन CNBC आवाज की बजट मेगा कवरिज का यूट्यूब पर दब दबाद बजट के दिन यूट्यूब पर मिले अपने कॉम्पिटीटर से 179 परसें ज्यादा भी बजट के दौनान मिले आपके देशुमार्थ प्यार और विश्वास के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिखते रहिए सीन जिसी हावाज आपके मुनाफिक पार दू यू नो में आज हम बातचीत करने वाले हैं होटल अशोका के बारे में दरसल यह ITDC Managed होटल जिसके बारे में आपने कई बारी चर्चाह सुनिया होगी खास वाप्सिस के वेनिवेश को लेकर या मॉनिटाइजेशन को लेकर लेकर लेकिन कुछ इंटरस्टिंग फैट क साल पहले जब यूनेस्को की इवेंट में पंडे जवालाल नहरु साब गए थे तब उनको लगा था कि इंडिया को भी माक पनाना चाहिए और उसी के ही अगले यूनेस्को मीटिंग से पहले उनोंने सुचा कि भारत को भी बढ़िया फाइव स्टार वह जरूर महां पर ज इसको डेवलब किया गया और अगली यूनेसको की बैठक से पहले इसको रेडी भी कर दिया गया साती साथ ये पहला फाइव स्टार और कंविंशन हॉल था जो की इस इवेंट के लिए तयार किया गया था पहले अशोका होटल और बाद में अशोक होटल के नाम से जाना जा कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट वें ये दिल्ली का लार्जेस्ट पिलर लेस यानि कि बिना खंबो के सबसे बड़ा कंविंशन हॉल वाला कोई अगर होटल है दिल्ली में तो वह अशोका होटल है और एक बड़े स्प्रेड एरियास में ये 11 एकड की जमीन में ये होटल ब देखो को हम सब जानते हैं इनका एक और इंशॉरेंस का बिजनिस है जो है इंशॉरेंस देखो इन्होंने हाल ही में करीब 150 मिलियन डॉलर की सीरीज ए फ़न राउंड जुटाया है इस राउंड में एकविटी और डेट दोनों का ही मिक्स है और शायद किसी भारतिय के सबसा बड़ा दरसल ये राउंड इन्होंने रेस किया इब इसमें करीब करीब गोल्में सैक्स, आसिड मैनेजमेंट कंपनी, टीविएस कापिटल फंड ने एकविटी राउंड में हिस्सा लिया है और कुछ और निवेशक भी साथ में जुड़े हैं अब इस फंडिंग के बाद इस रकम का इस्तमाल कैसे करेंगे, इन्शॉरंस टेक में इस समय किस तरह के मौके हैं, बिजनिस कैसे बढ़ रहा है और यहां से आगे कंपनी के क्या फ्लाइन्स है, इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ आप जुड़ रहे हैं कंपनी के को फाउंडर अंकित अगर पर जादा फोकस है या फिर कुछ इन और ग्यानिक ऑपरचुनिटीज भी आपने आइडेंटिफाई की हैं। पर इंस्वरेंस का पेनिटरेशन बहुत हीं कम है, वहां लोगों को फेस्वरेंस की समझ नहीं, विश्वास नहीं है। हम रेल भारत में जाना चाहते हैं। भारत में 6,010 doğru land पर थीस की तरिशाथ जान विकास होगा और टेक्निलोजी के दरिये आप डिस्ट्रिबूशन को बहुत तेजी से बढ़ा सकते हैं, तो हम टेक्निलोजी पर बहुत इंवेस्ट करेंगे, तीसरा कुछ मर्जर और अक्विजिशन की अपर्चिरिटी है हमारे पास, तो अगले आप कुछ महनों में सुनेंगे बजार में कि हमने कैसे कुछ कम्पनियों को अपने साथ जोड़ा है या उन कम्पनियों को हमने खरीदा है, तो ये तीन पोर एरिया है जिस पे हम फोकस कर रहे हैं इन प पकड मिलेगी? कुछ assets हमने identify कर ली है मैं और कुछ assets को identify कर रहे हैं भी, we are in the process of talking to investment bankers to find out more assets, हमारे ये मानने है कि कोई भी acquisition आप करते हो, तो या तो आपको एक नए geography में आप जा सको, एक नए इलाके में आप जा सको, या आपको कोई ऐसा skill set मिले जो आपको बनाने में स्पेसेज में. हमारे 80% जो commission आता है, या जो premium आता है हमारा, वो beyond tier 2 cities से आता है, तो 80% of our consumer base is beyond tier 2 cities, हमारे पास आज के दिन 80,000 partner है, जिसमें about 85% of our partner, between 80 to 85% of our partners are beyond tier 2 cities, that is from real भारत, हमारे 22% partners है, वो महिलाए हैं, तो हमने सिर्फ और सिर्फ भारत के अंदर हम नहीं गए हैं, बट हमने हमारे प्लाटफॉर्म से जुड़े और हमारे प्लाटफॉर्म के जरीए वो अपनी आमदनी को बढ़ा सके, और actual growth कहां से देखने को मिल रही है, क्या या आपकी वो महिला clients है, जहां से growth देखने को मिल रही है, या फिर जो आपने का tier 2 में जादा pick-up देखने को मिल रही है बढ़ हमारे यह मानना है कि किसी भी organization का focus should not be only profit making, तो जब हम insurance देखो के बारे में बात करते हैं, तो हमको यह लगता है कि हम एक मौका मिला, कि हम कैसे कई लाकों लोगों की जिन्दगी में एक अंतर ला सके, और अगर उस अंतर को अच्छे तरीके से लेके आएंगे, तो हम हमारा business automatically बढ़ेगा, वो उसका by product होगा, तो हम इसको सिर्फ profit या revenue के तरीके से नहीं देखते हैं, इसको इससे भी देखते हैं कैसे लोगों की जिन्दगी में difference create कर सकते हैं, वो तो of course एक बड़ा mission होता है कि आप जादा impact create करना चाहते हैं, जादा लोगों को दरसल insurance वाले bracket में लाना चाहते हैं, लेकिन किस तरह के products आपको सबसे ज़ादा कमाई करके देते हैं या फिर profitability लेकर आते हैं, जहां पर maximum traction है? हमने जब start किया तो हमारा focus motor पे था, क्योंकि वो एक mandatory product है, penetration आसानी से हो जाता है, लोगों को भी आसानी से product बेचना और खरीदना आता है, फिर हमने realize कि जब COVID आया कि health insurance भारत देश में बहुत ही बड़ा problem है, तो हमने health insurance पे focus किया, that business for us is growing about 300% year on year, we've also started life insurance, life insurance मुझे लगता चाहिए और life में खासकर term insurance, तो उस पे हम बहुत strongly focus कर रहे है, lastly, मेरा मानना है कि भारत का जो लगूद योग है, जो हमारे SMEs है, जो हमारे देश का backbone है, इनको insurance नहीं मिल पाता, क्योंकि इनको insurance खरीदना बहुत ही tiresome लगता है, या बहुत ही मुश्किल लगता है, तो इस problem क को भी हम solve कर रहे है, तो SME insurance is a new vertical which we started off and which we are focusing on very very strongly. अचा, insurance as a space, of course, क्योंकि यहाँ पर एक बड़ी पहुँच बनाने की बड़ी opportunity है, इसलिए आप शायद इस business में उतरें, लेकिन profitability का रास्ता कैसा दिख रहा है, क्योंकि आप से बड़ी company और कई listed company अभी भी कभी struggle करती हैं and it's not seen the rosiest picture, मुझे बताईए आपके लिए business कैसा ह और profitability को अचीव करने के लिए आप लोग किस तरह से कमर कस रहे हैं फिर क्या actual positioning रख रहे हैं अपनी All I can say is that profitability पे कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका नजर हटे क्योंकि business has to create an impact in people's life and business has to generate profit. A business's role is to generate profit. We've always focused on profitability. This quarter we should break even and on a next full year financial basis also we will break even. तो हम बहुत ही clear हैं कि हमको एक अच्छा business बनाना है जो कई-कई 100 सालों तक रहे और वो business profitably run हो यह दो चीज़ों पर हमारा core focus है. हम एक insurance company को analyze करते हैं, हम annual premium earned देखते हैं, value of new business देखते हैं, जब आप लोग अपने numbers देख करते हैं, so are you primarily looking at कि आपने कितनी policies बेची, कितने customers को onboard किया, आपके वो metrics क्या है, measurable metrics? हम पांच metrics देखते हैं, क्योंकि हम एक B2B company है, तो हम यह देखते हैं, हमने कितने agent भाई और पहनों को अपने साथ जोड़ा है, हर महने के महने, हम यह देखते हैं, कितने नए consumer से premium किया है, फिर बहुत ही important metric हम देखते हैं, lifetime value of a consumer, एक consumer हमारे साथ कितनी बार आके insurance खरीदा है, lastly, जैसे कोई भी business को आप देखते हो, आप business को देखते हो कि आपका gross margin level पे, कि मतलब जितना आपके पास रुपया आया, आपने कितने रुपया थाज किया, उसके बाद कितना profit बचा है, और फिर उसकार आपने उसमे salary, real estate देने के आप कितना रुपया बचा है, इसको आ इबिटा बूत हो, तो हम cross margin और इबिटा भी हम लेकते हैं, अब मेरा final question अंकेत आप से रहेगा, insurance space में actually